एसे तो पांच विकल्प थे पहले फेरस नॉन फेरस में लेकिन पांच में से एक पर हमने अभी फालतील कुछ दिनों पहले विक्वाली की राए दे थी वह वेदानिया था पहले खरेदारी टाए थी लक्षांग जो हाली में हमने उपर के तरफ देखे थे वही हमारे लक्ष प्राथमिक्ता के आधार पर अनुज भाई तो वो प्रहला होगा टाटा स्टील और दूसरा होगा जीएस्पीर प्रहले हमने चौटिस देस्ट पकड़ा फिर चौटिस हसी पर इसको रिवाइस किया पैंतिस देस्ट पर फिर वियू लिया पैंतिसिक तालिस राजेश जी मेरे साथ इस पूरे डिसक्शन में सबसे अदा साथ रहे राजेश जी जिस एक्सपेक्टेशन में हम इसको चेस कर रहे थे वह आई थिंग अब प्राइस जो है ना यह है उस दिन का प्राइस जिस दिन इसने 30 जनवरी को 20 दिमा तोड़ा था I think post budget सबसे बहुत क्रेक L&T हुआ था अब ये उसी price को strike करता हुआ not exactly a trade लेकिन हम क्योंकि पहले से लेकर चल रहे हैं अब price outlook क्या बन रहा है L&T पर? एक gap हुआ था और ये जो gap भरना है L&T को तो कहां तक जाएगा मेरे जिसाब से gap भरेगा करीबन 3650 के आसपास मैं future price कहां पर refer कर रहा हूँ तो जिस तरह से आज ये breakout दिया है 3700 के उपर इसे clearly buy trade यहाँ पर कोई दिक्कत वाली बात तो मुझे लगती नहीं है कम से कम 100 रुपे का move L&T में और आएगा तो अगर किसी ने position ली है तो जो stop loss आपको रखना है वो दिन के lower के नीचे रखे और इस position को और इस trade को आप continue करे वैसे भी हमने एक swing trading का target दिया है 3700 for the day तेकिन positional वालों के 3650 का target लेके ये position को इस position को आप लिखे जा सकते हो तो यह तो यहाँ पर हो गया L&T 100 रपे का upside और खुला है एक stock और रखे का screen पे guest महमानों की राय लेते हैं प्रकाश सर जड़ा एक बार गुजरात guest का chart देखे data sub screen पर रखे का candle stick chart लगभग 3 महीने का इसका एक swing high था तारीक थी 15 फरवरी का cross नहीं हुआ 585 की डिजिक्टरी उसके बाद swing high 23 फरवरी का यही था और आज उस swing high को third attempt में पार करने की कोशिश करता हुआ मेरे screen पे rolling का यानि futures का बहाव है 584.20 Sir आपका view इस पर क्या है इस वक्त ही क्या ये breakout इस बार convert होगा It's a matter of time actually जो बार बना हुआ है उसके इसाफते आप trade कर रहा है 582 बार के इसाफते इसका जो next logical technical target है वो है 600 का वहाँ ते जाना चाहिए अगर कोई stop लगा है 570 का तो अठाव रुपे का मो है बिलकुल मिलना चाहिए record मिली जाएगा matter of time आज कल पर सो लेकिन 600 टागेट एक achievable normal target है दोनों रखेगा स्कीन पर क्योंकि अब हम इसपे delegated discussion करेंगे ये price अगर आप देखें अनुज दोनों ही index सारे averages के उपर अभी आज bank nifty as of now collapse नहीं हो रहा है हम सुबज EVP के आंखडे को discuss कर रह थे नई series की शुरुवाती as of now ये शुरुवाती 20-25 मिन्टों का action क्या indicate कर रहा है क्या sustain होगा यहां से विरो बिलकुल देखें बहुत चांदार है और मेरे कहल से market का test होगा 9.45 पर जो normally एक first swing time होता है market का लेकिन एक चीज़ जो clear थी आज सुबह एक feeling आ रही थी मुझे कि थोड़ा सा gift nifty इतना सही indication देनी रहा था जो actual में होना चाहिए था और एक मेरा था सुबह वियू कि हम शाए एक one way तेज़ी देखेंगे अच्छा पिछले 3-4 दिन ने मुझे एक चीज़ और convince कर दिये कि बीच बीच में देखें कि मार्केट क्या होता है लेवल देखेंगे वह conviction अब वापस आ रही है एक तरीके से उसमें obviously सिर्फ एक चीज़ होगी थी कि जो series का end था feb का वह उस level पर नहीं हुआ जो मैं expect कर रहा था max कर रहा था कि feb series trending रहेगी और 22-500 पर खत्म होगी वह नहीं हुआ लेकिन ठीक है 22,000 पर हम उसकी समापती हुई लेकिन अब एक चीज़ बहुत क्लियर है अब risk reward आपका 20 dama के हिसाब से positionally closing basis पर जब तक आप वो hold कर रहा है market rally करेगा और एक चीज़ मुझे लग रहा है कि यहां से bank nifty अब हो सकता है आपको outperform करेगा दिखा दे क्यों क्योंकि bank nifty में अभी भी काफी shots है और 30% open interest series to series कम हुआ है bank nifty में तो बाकी का जो shot positioning है वो मुझे लग रहा है कि शायद cover होंगी और हो सकता है कि अब bank nifty लीड कर क्योंकि bank nifty में भी काफी differential है compare to nifty तो थोड़ा मेरा focus अब bank nifty पर ज़्यादा रहेगा compare to nifty जहां bank nifty focus ज़्यादा रहेगा और bank nifty का भलई ही आप कहें कि बहुत आतिश बाजी नहीं कर रहा है अभी तक बट जिस cluster में खुरा है वो itself एक confidence का area है और आप इस दौर की मतलब मैं अगर मीथे 10 दिन को देखूँ यानि 13 फ़र इसलिके अब तक के sessions को तो आज की केंडल सबसे मुश्किल केंडल से fight करती हुए पड़सों की उस केंडल में जब आपने एक ही session में एक दो तीन चार एवरेज तोड़े पांच में को टेस्ट किया निफ्टी बैंक है डे हाई एलंटी इसपक्ट सूपर स्विंग देता वाई एलंटी डे हाई पर अभी मैं राज़े जी से डिसकस करी रहा था और बहुत अच्छा मूब देकर डे हाई की डिरेक्ट्रिम आके डेंटी टेट करता हुआ यह लिज इंडस्ट्री डेर परसंट का मोव यहां पर मानस आपकी रीडिंग आर्थी इंडस्ट्री इंडस्ट्री अगेंस्ट ओल और्ट्स फेब्रड़ी में इसने पूरे कोलैप्स होते वे केमिकल्स में आउट पर्फॉर्म किया था पिछले पांच दिन में रिक्वाइट कूलिंग आउफ हो चुकी है आज सारे अवरिजस के उपर आर्थी की प्लेस्मेंट है आप कैसे रीड कर रहे हैं इसे स्टॉक को पर फिर भी खरीदारी करने के लिए तॉपर स्टॉक सस्टेंड करें तभी आपर एक ट्रेड लेना चाहिए उस केस में आप 660 के स्टॉक से खरीदारी कर सकते हैं इचा एक अओर स्टॉक्स जहां पर अब मोंटम है वहां पर एक अब प्यफसे दोनों बात्रेड पर करेक्शन आई थी अब मोंटम शुरू हुआ है मानस कोई बीव गवन और है हाँ तो तो दिए कि ए रिए प्धी पीफसी में कर देखे है अब यह पर देख तो प्रक्र लेना होगा ब्रुकुछ एक से दो दुनों का तो पीफसी पे होगा इसने फिटीडे मुईंग एवरेज को रिगें किया है तो इस टॉप लॉस आपके 399 के लगा के रखिए यहां पर एक लाउंग साइड लीजे टागेट 425 के आस पास करेंगे अच्छा आज ऐसा लग रहा कि जो मार्केट से मांगो वो मिल सकता है हमने JSW स्टील की बात की थी तब 815 पे था बात ही होगी थी कि 820 तक अगर जाये तब ही कोई वीव बनेगा लेकिन अब देखे बात करते करते 820 के काफी करीब यहां पर तो अच्छा मोमेंटम आज यहां चार्ट का जमतकार के लिए चंदन और मिटका फंडा के लिए गुरांकशा के बास चलेंगे तो शिल्पा जी बताइए आपका सफ्ता ओप्शन ट्रेड अनुजी मेरा सस्ता ओप्शन रहें का आर्ती इंडस्ट्रीज में आर्ती इंडस्ट्रीज जैसे अब देख भी रहें कि पुरा केमिकल बास्केट एक अच्छे मोमेंटम में है तो मुझे लगता है 72730 के लिए इस सीरीज में एकडम अप्ट है तो 700 का कॉल ओप्शन जो रफ तो टार्गेट आपका एक 27 से लेके 31 तक रहेगा ओके आर्ती इंडस्ट्रीज का मार्च का 700 का कॉल लीजिए आप ये इस समय की ट्रेड शिलपा जी की प्रिशान जी आपका एफनो सोपरस्थार अनुजी बेस्ट आन टुड़ेश ओपनिक मुझे एवी कापिटल काफी अ अच्छी स्विंग दे सकता है ओके आधित बिल्कुल विरू काफी अच्छा मुमेंट मार्केट और स्टोक पर देखने को मिल रहे हैं ब्रोडबेस बाइं यहां पर है मैं यहां पर अब जब चाड का चमट का रहा है तो मैं एक नोन एफनो काउंटर देता हूं जो काफी लिक्विड है और एक नया सेटप बना है इंडिया 58165 पर चंदन जी का कॉल गोरांग आपके प्रिक कर रहे हैं आज आपका मिट के फंड़ा तो छोटी मजौली के बीच में आता है यह कंपनी बिरंदर और नाम है निर्मान कारे आने के इंफ्रास्रक्चर से जुड़ी वी कंपनी पाउर मैक प्रोजेक्स लिमिटेड पांच जार एक सो पांच जार दोसों के आसपास मेरे ख्याद से मौदू दस्तर होगा जो नतीज आये थे पाउर मैक प्रोजेक्स के उसको देखते हुए हमारे जो पहले खरीदारी के और लक्षांग थे उसको हमने उपर के तरफ बढ़ाया है पांच जार आठ सो से लेकर के छे अजार तक के लक्षम ने पाउर मैक में निर्धारित किये यह मैं बुनियानी त सेंसेक्स तीहतर हजार एकसो की देहलीर पर आज ध्यान देखें सेंसेक्स की वीकली एक्स्पाइरी है और यहां बढ़ शांदार मोमिंटम है तीहतर हजार एकसो क्रोस होता हुए जह सो पॉंट ऊपर बैंक निफ्टी बात करते करते हैं पांच सो पॉंट उपर 46 600 सभी वाल टाइम हाइक से सिरफ अब 125 पॉंट दूर रह गया है निफ्टी औरों मेटल शेरों का जलवा देखिए अब आप जितने भी स्टॉक्स हमने पिक किये थे सेल, जेस, पियल, जेस, डबलू, स्टील और बाकी के मेटल स्टॉक्स, वेदानता भी ग्रीन में आ गया, यहां पर रहेंगे आपके लिए इस ट्रेड में, पिशान जी ने पिक किया AB Capital, 195 और 200 के टारगेट, 181 का स्टॉप लॉस, चंदन ने कैश काउंटर पिक किया, ओईल इंडिया, आज अच्छा मोमेंटम ओईल और गास स्टॉक्स में है, 556 के स्टॉप लॉस, 610 के आपको नजर आएंगे, लेकिन मोमेंटम काफी शानदार है मार्केट में, और वो जो स्टॉक्स हमने पिक किया था भी कुछ देर पहले PFC और REC, वो दोनों अब डे हाई पर काफी बड़ी करेक्शन होगी ती इसमें पिछले महीने, और आज मार्केट, आज अच्छी मार् जहां पर भी करेक्शन होगी थी, वहां पर ऑविसली करेक्शन आपको थोड़ी सी रेलेटिवली यंग थी, 14 देज की थी, यहां पर भी अच्छे मूज़ार हैं, लेकिन अच्छा मोमेंटम इसमें आपको कुछ इंडिविजिल स्टॉक्स में दिखाई दे रहा है, एकाथ स्टॉक्स जो वीक हैं, उन पर भी नज़र डालेते हैं, एक पर जी एंटर्टेनमेंट लेकर आई है, जिसमें कल सोनी ने ओफिशली एंच्छी में वो विड्रॉल पेटिशन डाल दी, मर्जर के लिए, बहुत लोग कह रहे थे कि शायद दुबारा वो होगा, सब बेकार क रिपोर्ट्स थी, वहाँ पर अब करीब करीब ये स्टॉक एक पसेंट हिस्से में नीचे है, स्टॉक्स अब दे डिसकस कर लेते हैं, फिर रेडी है तो, ओके, आशिश फिर से मारे साथ, आशिश बताईए, आप लोगोंने दिगज डिसकस कर ले होंगे, तो कही सारे ब्र उसका देखिया फाइदा, सारे 11% मजबूती के साथ सुवेंट ट्रेड कर रहा है, बोरुसल रिनिवेबल्स लास्ट चेक कर रहा था, 5-6% कल के अप मूव्स के उपर आज फिर उचाल है, आज बोर्ड मीट है, सिक्यूरिटी जिश इशुएंस, यानि कि एक्विटी के जर इसके लिए था कि MG इंडिया के साथ इनका लेटर ओफ इंटेंट रिसीव हुआ है, ये मदब प्रदेश में तीसरी डीलर्शिप खड़ी करेंगे उजहन में, रियाक्शन देखिये, 8% मजबूत हो गया है, दो स्टॉक्स का स्टैक एक साथ दिखाता हूँ, CG पावर और सा 58% होल्ड करती है, सवाथ 2% यहाँ पे मजबूत ही, और एक कमजोर कड़ी के साथ छोड़े जा रहा हूँ, GPT हेल्थ केर कल भी दिक्कत में था, इसकी कल लिस्टिंग हुई थी, आज फिर 6,6% दबाव के साथ ट्रेड करता हुआ, कल दबाव में इसलिए आया था क्योंकि नमूरा सिंगापोर ने यहाँ पे साड़े 4 लाग शेर्स बेचे थे, और इस अपडेट के बाद और प्रेशर बढ़ता हुआ इस काउंटर पे है, शुक्रिया आशीश, इज़े कहते हैं, सर मुंड आते ही ओले पढ़ना, GPT हेल्थ केर आपकी स्कीन पे 13 रुपे नीचे, पे लेंडमार्क्स लगफ़क तिरे 5 रुपे उपर, बोरो सिल रुनिवर्बल्स लगफ़क साड़े 5 और सुवन करीब 74 रुपे उपर, मार्केट सदे हाई, पैंक निफ्टी अदे हाई, और सारे थ्रेश्वर पॉंट्स के उपर ट्रेड करते हुए इंडाइस, एक दो स् तो अज हम बात करें थे कुछ दे पहले कि कि बैंकिंग अच्छा करेगा और बैंकिंग माइट डू वेल, एक डिफरेंशल को हमें चेस करना चाहिए, अब एक बात और आती है, मालीजे मैं निफ्टी बैंक ट्रेड नी करता, मुझे उन 12 स्टॉक्स में से स्टेंथ को पिक अज है रहा था, अगर आप एवन 2019 का एक्जामपल ले लें, तो अच्छे मूज आए थे वहां पर PSU बैंकों मेरे कहल से, इस महिने में 10-15% के मुझे पॉसिबल हैं, और ये इंडेक्स हाई से करेक्ट भी हो चुका है, तो मेरे कहल से यहां पर जादा स्पेस है, रेलिटि बैंक में, HDFC बैंक वो SIP वाला स्टाक है, और Leap of Faith वाला स्टाक है, ट्रेडिंग करेंगा तो पैसा जाएगा यहां पर, तो इसके लिए मेरे कहाँ से, हाँ, ICICI बैंक एक्सेस यह थोड़े रेलिटिवली स्ट्रॉंग है, तो इन पर फोकस कर सकते हैं, या फिर PSU बैंकों एक चीज हो रही है, और मैं वाकवादात हूँ, ICICI से बैंक में इस वक्त जबरजस्त पूट राइटिंग हो रही है, और मैं इस तत्य को आपके स्कीन पे इसले रख रहा हूँ, क्योंकि on the very first day of series, कि इसी भी series के पहले दिन, पूट राइटिंग के आंकडे, काफी importance रखत अतना स्ट्रॉंग नहीं है, बट आइटिंग प्राइस की प्लेस्में अच्छी है, अब आव और मुइंग अविज और एक रिक्वाइर कूलिंग ओफ 23 और 39 फरवरी के बीच में हो चुकिया है, केनरा बैंक पर आपका विए हो, तो तो करीब करीब 25 रुपय का पो देखन अपस लगाना है, और टागेट सेट करने हैं, अब 595 अजया है, आपके स्कीन पर अच्छा मूव देते हुए, इस पक्ता केनरा बैंक और आइसे से बैंक, और मूव अच्छा है, क्योंकि इंडेक्स मूव बहुत छे दे रहे हैं, तो हमें इस मोमेंटम को प्ले करना ही चा क्योंकि सीरीज का पहला दिन है, प्लेसमेट अच्छी है, पिछले पांच दिन के क्रैक में भी स्टेपने शॉर्टर स्मूव अबरेच को नहीं तोड़ा, 755 का प्राइस, आपको किसी टेट सेट अप की तरफ इशारा करता है, क्या है, जी विरेंदी काफी अच्छा चार् टृकिढारा की सेला तरह उर्म्री नहीं जाने के लिए, एक क्रैदरी की सला रहे इन लविल में बग्याओं क थे अच्छा झाराएग सेवने ठीडरी कि से diversity के में 12-30 गाइस, एक और आघसे गया चाला ँड़ारी का इक करेवां एक साढ़े अटराएग ग्या जासंटी यह 3% अपर यहां पर Tata Steel गावा सर कोई विव बदा है Tata Steel पर? येश्य बिल्कुल Tata Steel मुझे पसनत बिल्कुल इंफेड जो सेट अप बना बना है उसके लगदा है कि अपनु बिले का जरूर और जो तर्टागेट है वो मेरे खाल से रहेंगे करीब 150 के 142 का स्टॉप लगाना जी अमने इसको रेविजिट किया तारं 144 अब दोर प्सकेद बढ़ गया है 150 का तागे अब भी वाकड़ है इसे एक दोर तीन दिन लग सकता है लेकिन जी स्टाटस लिजपा अपने मानज जी वो आरती जी को देखा आपने आप देखिए तो देखिए तो देखिए यदि टर्टीटे अविंग आवरेश के ओपर ट्रेट अने लगा है तो पाई शिक से निए निए तक के टागेट पॉसुबल है तो अभी भी ट्रेड ले सकते हैं आपके 660 के नीचे नहीं अच्छा अनुच, केमिकल क्या सेंस लग रही है, मैं आर्थी सिक्तम जहन में आ गया है, जब हम वो गुरुकूल में रोडोवस की शेट पर डिसक्स कर रहे थे, पिछली बार यही और परफॉर्मर था, अब जिस परकार के UPL ने नंबर दी और UPL में के साथ जो इंडिक्स के से बाहर हुआ, और जिस परकार की नवीन फ्रीन के प्राइस परफॉर्मर्मस है, क्या बदार यहां पर कोई स्टॉंग स्टॉक करने की कोशिश करेंगा, या फिर इस प्रेशी और आर्थी ने हाई पर है, यह आर्थी पर तो आर्थी पर तो खैम मेरा आपको याद होगा क यह बहुत बूटली नीचे आजाता है, तो यह एक दिक्कत है बस यहां पर, और कोई नहीं देखिए एक महिने का चार्ट है, पिछली बार भी 700 पर गया था फिर नीचे आता है, थोड़ा एक तीन महिने का चार्ट लेकर रही है इसका, आर्थी इंडस्रीज का, और यह दे क्या करें यहां पर, मुझे रखता है यह कंटीनिव करना चाहिए, 25-27 तो डेफिनेटली आएगा, जैसे मैंने बोला, आर्थी इंडस्ट्री, 700-720 प्लस, यह सीरीज में डेफिनेटली आपको दिखेगा, और क्या क्या अच्छा कर रहा है, कुछ मैं थोड़ा सा पीछे ल मतलब प्रक्रिया में हमने उसको लोकीट भी किया था, मैं आपके स्कीन पर एक इंस्टेंस रखता हूँ, इस पॉली कहा हुआ, मैं यहाद है हम क्लोजिंग कर रहे थे एक दिन, और आप और मैं थे, वो हमने पुल बैक को पहले पकड़ा था, अब यह प्लेस्मेंट है सार बिल्कुल, क्या लग रहा है? बिल्कुल, देखे, दो दिन की गिरावट हम निकाल चुके हैं और पता नहीं अब जो सबसे में थर्ड वाली थी वो निकाल पाते हैं लेकिन एक चीज़ बहुत क्लिर हो गई है, इसमें जो 200-day moving average का resistance बन गया था, वो अब यहाँ पर support बन ग बन गया था, और वहां से फिर एक अच्छा pullback दिया इसने, market एक leap of faith लेर आया है कि शायद वो जो मामला था वो एक one-off था, यही कह सकते हैं इसके बारे में हम और obviously technically अब जो 200-day moving average का resistance था, वो अब support बन गया यहाँ पर, ट्रेड है यहाँ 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 पर यह मैं मानस से अभी इस लेवल पर कोई trade है किया? 47, 40k stop loss के साथ जैसे जैसे चड़ेगा चुनावी बुखार, बाजार में भी चाहेगा इसका खुमार, योंकि market और election दोनों में है गहरा connection, इस मौके पर चूकियेगा नहीं, करना है सही stock selection, चुनावी रण में कमाई का प्रण, मेरे साथ हर रोज सिर्फ सीन्विसी आवास पर पुरा इचली एफ सी के साथ महजर हो गया और उसके बाद बॉर्णिंग, दस के दमदा ट्रेट्स में आपका स्वागत है, वीरो और में अगले आदे घंटे तक रहेंगे आपके साथ और हमारे साथ मानस जैसवाल और प्रिशान सावन पिसले शो से बने हुए हैं, फ्रेश परस्पेक्टिव के लिए विकास सालों के निर्मिल बांक से और सुधीप शायस बिया सिक्यूर्टी से जुडेंगे, बिग मार्केट वोइसे में आज टाटा म्यूचल फंड के CIO एक्पिटीज र शेस्टों पॉइंट उपर मिट-कप इंडेक्स में अच्छा मोमेंटम और कुछ स्टॉक्स जिनमें अभी एभी फ्रेश ब्रेक आउट्स पकड़े हैं उनमें दो स्टॉक्स टेंडाओट करते हैं पालिकट और आरती इंडों बेल बॉर अब आरती इंडेस पर आरती NT, BPCL, यह कुछ स्टॉक जहां पर शांदार मोमेंटम, लेकिन डाउंसाइड पर वोल्टास लेकर आई एक पार, धाई पसेंट नीचे वोल्टास और Zee Entertainment जिसकी बात की थी हमने, वो भी अब करीब करीब दो पसेंट नीचे आपको ट्रेड करता हुआ दिखाई देगा, वीर गर्मी आगे, गर्मी में गिरा था पिछली बार भी तो अब गिरने की तियारी करता हुआ वोल्टास, Meanwhile, Market Set Day है, अभी अभी निफ्टी करीब करीब 22,86 का हाई लगा क्या है, निफ्टी बैंक में सूपर सुब्स्विक था, निफ्टी बैंक का अचका सुबर सुबे का हाई मुझान यहाँ पर देखने मिल रहा है, तो मुझे लगता हूँ कि लॉरिस लाब यहाँ पर एक अच्छा कैंडिडेट बन रहा है, हमने देखा है कि लाश्ट को इस दिनों में एक साइडवाज मोमिंटम देखने मिल रहा था, आज वापस यह चारसो आट के ऊपर ट्रेड में अभी लास्ट दो-तिन ट्रेडिंग सेशन में हमें देखा है कि 584 और 580 का एहम सपोर्ट यहाँ पर देखने मिल रहा है, तो 584 के स्टॉपलस से यहाँ पर सुदर्शन केमिकल को बाई करना है, उपर में 630 के असपास के टार्गेट यहाँ पर सुदर्शन केमिकल में आ के ट्रेड के रहेंगे? तो मुझे लग रहा है, यहाँ पर 232 के स्टॉपलस से 244 का टार्गेट बहल में आ सकता है, और मेरा दूसरा स्टॉक है ICICI Bank, अब एक मिडिकाप के साथ मुझे लग रहा है, ऐसे मार्किट में एक लार्ज काप का साथ में रहना जरूरी है, और जो यह सब से पिछले कुछ दिनों में ICICI Bank का ट्रेंड रहा है, आउट पर्फॉर्मेंस रहा है, तो मुझे लग रहा है कि ICICI Bank में एक अच्छा स्टॉक्चर बन रहा है, ब्रेक आउट का और 1045 के स्टॉपलस से 1110 के टार्गेट मुझे लग रहा है, आने वाले कुछ 17 में यहाँ पे हम लेख पाएं अब चलते हैं, बाकी दो कॉल्स पे, अब यह एक बार ICICI Bank लेके हैंगे, इक बार ICICI Bank लेके हैंगे, अब डेहाई की टेक्टरी में, जो आपको कह रहा हुता है कि पुट राइटिंग के स्टेट्स इंडिकेट कर रहे हैं, जिस प्रकास से 1000 से 1070 के बीचे पुट राइट पे, अल्मूस्ट ट्रेड कर रहा है, तो यहां पर मैं stop loss रहे हैंगे, जो टारगे होगा, वो 600 से लेके 610 के रेंज में होगा, और next pick होगा FMCG से नेसले, मुझे लग रहा है यहां पर एक breakout आ सकता है, तो 2570 का stop loss लगाएंगे, और 2675 का target लेकर होगा हैंगे, ओके, गुजर नेसले बोला शाहद, नेसले इंडिया, इस समय चबिसो तेरा पर, मानस, आपकी फ्रेश पिक्स, अनुची, सबसे पहले हैंगे तो टाइटन पर खड़ीदारी कर रहे हैंगे, अगर आप देके तो लोर लेवल पे 3600 के अज़ पास स्टॉक ने सपोर्ट लिया था था, इं इस ब्रेक आउट है, चार्स पे तो यहां पर खड़ीदारी करें, इस टॉप लॉप सेवनेट समय के नीचे लगाई है, और टार्गेट 825 के सब्सक्राइब लेकर आईए थोड़ा सा मार्केट में जो थोड़ा सा हायर लेवल पर हलका सा अगर किसी ने दबाव डाला है त सब्सक्राइब तो टीचेस और अब इन्फोसेस देखिए समय देलो पर आकर वापस काम कर रहा है, प्रिशान जी कुछ व्यू बनगा है का इन्फोसेस पर, और अल अपर सड़न इस ने अंडर परफॉर्म करना शुरू कर दिया स्क्रीन पर अनुजी दूसरी बात यह है कि अगर हम इसके चार्ट को देखे, तो यह दोनों तरफ स्विंग कर रहा है काफी बक से, यानि यह दोनों तरफ के स्टॉप लॉस से रिगर कर रहा है, ऐधर लॉंग हो या शौट हो, तो मुझे लग रहा है कि यहाँ पे अगर आप कीजिए, फिलाल सिब एग्जिस्टिंग लॉंग के लिए 1640 अपका स्टॉप लॉस होना चाहिए. क्योंकि अब यह पतल स्ट्राइक कर रहा है वह फर्वरी फर्स्ट वीक के प्राइस क्लस्टर को जिसने काफी टैबुलस दी थी इस स्टॉप को, अभी विव आपका। तो देखे ब्रिक आउट तो अरडी देखने को महीं गया है, मेरे का समझना है कि शार जो पिछला हाई तो इसको इस बार इसको बीच कर सकता है और अगर उसको बीच करेगा तो उसके ओपर कभी कभी सिकम 200-200 पॉइंट का और रैली ओन देखने को मिलेगा, इस ट्रेट को ऑप्शन के थूल लेना बेतर रहेगा, 3900 का कॉल ऑप्शन आम से लिया दा सकता है, 154 पे यह ऑप्शन ट्रेट हो रहा है, अब एक पोदिशन ट्रेट होगा, 99 के स्टॉप लॉस से आप इस ऑप्शन में एक ट्रेट ले सकते हैं, जहां पे टार्गेट 250 के आसपास के होगे एक तो स्टॉक्स और महा करतों में यहां पर जो कि अच्छा कर रहे हैं इसमें और मुव अच्छा है, एक बार आप लेके स्कीन पर रखे का मेट्रोपॉलिस, हाला कि ट्रेड़ेबल नहीं है, बट जिसे कहते हैं, पूरा सेकेंड आफ और फेब, इसने पेन देखा, वर्सस 18.20 के हाई रिट्ट्रेस्मेंट हुआ करिब 200 तक का, 50.18 तक का, और वहां से पु मुव जब गिरते हुए, ओर 10.20, और क्या अच्छा कर रहा है? स्कीन पर, एक स्कीन परूश का ऩी है, लात कि तैग करना में, जो रिट्रेस्मेंट ते टहां से वापस से इक बार एक मिल रहा है, यहां से लगता है, वापस एक सपर देखने मिल रहा है, यहां से लगता है, वापस उपर की तरफ 8200, 8400 की अफसाइट में एक वापस मोमेंटम करते वे देखने मिलेगा 78, 90, 78, 71 नीची की तरफ एक बेस बना चुका है तो उस सपोर से इसमें बाई कर सके उपर में 82, 40 और उसके बाद 84, 100 के असपास की रेंज इसमें आते वे देखने मिल सके अच्छे, एक पर टाटा मोटर्स भी लेकर आईए जड़ा, टाटा मोटर्स का चार्ट आपकी स्क्रीन पर आएगा और फिर एक फ्रेश, आपका कोई व्यू है के टाटा मोटर्स का जिस तरीके से टाटा मोटर्स के टाटन्स बने हैं यहां पर टाटा मोटर्स में एक पिछले और फर्स्ट वीक ऑफ फर्वरी से देखे तो यहां पर 910 और 950 पच्पन के बीच में पिछले दो तीन दिन में ब्रेक आउट दिया है और यहां पर एक फ्रेश अपसाइड मुझे यहां पर नजार आ रहा है क्योंकि मेडियम तो लॉंटम चार्ट तो तेज है और शॉट्टम में भी वापस से यहां पर ब्रेक आउट आया तो मुझे लग रहा है यहां पर जो इसब से 10 और 20 दिन का जो मूविंग एवरेज जहां से सपोर्ट लेगे स्टॉक चल रहा है तो 946-947 के स्टॉक लोस के साथ अगर एक पोजिशनल ट्रेड लिया जाए यहां पर तो 1020-1040 के लेवल्स भी मुझे आने वाले पांच से साथ सत्रों में यहां पर यह स्टॉक में नज़र आ रहे हैं मेन्वाइल निफ्टी रखेगा 22193 डे हाइपर आता हुआ यस डे हाइपर और यह वो पॉइंट है जहां से हम 500 फिसले थे और इनिशली लग भग लग भग बाइस 222 की डेजेक्ट्री से अब हम आलमोस्स को स्ट्राइक करते हुए एक बड़ा स्टॉक रिलाइंस इंडिस और एक बड़ा स्टॉक है इस लिए उल्ले कर रहा हूं इंडेक्स का हैवीवेड भी है प्लस मिनिट चार्ट पे अब अपनी लोग अटिक्ट्री से बहार निकल के आता हुआ प्रशांत आपकी रिडिंग लाइंस पे इस वक्त यहां पे एक squeeze हो रहा है और एक range contraction हो रहा है यहां पे breakout एक्सपेक्ट किया जा सकता है जो तीन दिनों का लो बनाया है वो 2900 का है डॉट एक्जाक्ली राउंड नंबर सपोर्ट लिया है मुझे लग रहा है कि यहां पे stop loss रखिए 2900 पे positionally और यहां से buy किया जा सकता है आप 3050 यह levels comfortably दिखा सकता है यहां पर भी अच्छा momentum इसमें और market को clearly support करता हुआ यह stock अब भी काम करते हैं big market voices में हमारे साथ Tata mutual fund के CIO equities रहूल सिंग जुड़े है Tata EMC के लिए fund manage करने वाले रहूल सिंग के पास 27 साल से जादा का अनुबव है Tata EMC से पहले भी काफी prestigious institutions में काम कर चुके हैं Tata multi-asset opportunities fund Tata multi-cap fund जैसे fund तो खुदी manage करते हैं आईए उनसे समझते हैं कि markets को लेकर इस समय क्या नजरिया बन रहा है और कहां पर वो निवेश की मौके देख रहे हैं Good morning Rahul जी सबसे पहले आपको क्योंकि आप एक mutual fund में equity team को lead करते हैं सबसे पहले मैं आपसे भी view जनना चाहूंगा जो ने कल भी बात की थी यह जो भी Amphi का recent directive आया है mid-caps and small-caps को लेकर उससे आप कितने सहमत हैं क्योंकि एक industry divided लग रही है आप उससे कितने सहमत हैं और आपका क्या व्यों है सेमा mid-caps और small-caps में influence को लेकर देखे हमारी small-cap fund में हमने जुलाई के लगबग लंसम रिस्टिक्ट कर दिया था या स्टॉप कर दिया था हाला कि SIPSTP जा रही है जहां तक smaller mid-cap के fundamentals का सवाल है देखिए economy जो है वो broad-base हो रही है और हमारा जो अगर आप GDP का भी डेटा देखें तो investment cycle revival जिस तरीके से हो रहा है उसमें ज्यादातर करके made and small-caps ही अच्छा करते हैं क्योंकि ये companies जो हैं उन sector की जो companies हैं जो की investment cycle से effect होती है जिनका benefit होता है वो ज्यादा made and small-cap में पाये जाते हैं तो अगर मैं 3-5 साल का view लूँ तो जो हमें देखने को मिल रहा है investment cycle में वो बहुत ही exciting है और जो broad-based thing हमने देखा है market में हो सकता है थोड़ा short-term में थोड़ा ज्यादा हो गया जरुवत से ज्यादा हो गया और थोड़ा सा normalization की जरुवत है और थोड़ा सा शायद large-cap short-term में ज्यादा attractive लग रहे हो या risk reward उनका ज्यादा लग रहा हो लेकिन अगर मैं fundamental की बात करूँ तो जो हमें आज दिख रहा है economy में उसे साब से mid and small-cap में भी काफी opportunities हैं long-term में तो एक हमें balanced approach लेके चलना पड़ेगा और अगर short-term में थोड़ा हमें portfolio re-balance थोड़ा large-cap की तरफ फिर वापस mid and small-cap की तरफ तो वो हमारा एक normal process है वो हम anyway कर रहे हैं valuation के नजरिये से लेकिन जहां तक fundamental का नजरिया है I think इस बार जो हमने broad basing देखी है market में उसका काफी strong economic base भी है और economic logic भी है तो वो logic मुझे लगता है is what we should follow और बाकी सब जो है वो noise है and I think as long as की हम लोग अपना वो economic logic follow कर रहे हैं और valuation का एक discipline रख रहे हैं जो की हमारा as a fund manager responsibility है हमारी तब तक मुझे लगता है की investors को हम अच्छा experience दे पाएंगे तो चली ये चीज़ तो खर आपने हैलाइट कर दी तो इस समय आपकी क्या main themes हैं कहां पर आप इस समय fresh पैसा ज्यादा डिप्लोय करने के मूड में हैं देखिए जैसा मैंने बोला जो sectors अच्छा कर रहे हैं जैसे manufacturing हो गया या real estate, capital goods, industrial cycle जो है वो काफी attractive लग रहा है अभी भी क्योंकि fundamentals वहां पे improve हो रही है और evolve भी हो रही है क्या नई नी चीज़ें भी उसमें सामने आ रही हैं नई opportunities खुल रही है export markets में for Indian companies तो वो एक sector हो गया जो कि हमें potential point of views अगर मैं 5 साल या 10 साल का view देंगे तो हमें बहुत अच्छा लग रहा है infrastructure भी उसी में आपको उसी में आप include कर सकते हैं दूसरी जो sector हमें अच्छी लग रही है वो इस नजरिये से कि valuation उसमें काफी reasonable हो गया है और जो negatives थे हैं वो सबको पता है और जो positives हैं वो उसमें नजर अंदाज हो रहा है जो कि private sector banks में मुझे लग रहा है कि वो opportunity है और कुछ हद तक PSU banks में भी I think थोड़ी opportunity है जो तीसरा segment है जो जिसमें कि हमें एक cyclical revival दिख रहा है कि एक cycle जो है down जा रही थी pricing की वो अब improve हो रही है और वो sector है फार्मा जहां पर हमें लगता है कि हमने already improvement देखा है पिछले एक साल में आपने देखा होगा कि sector अच्छा की है और stocks भी काफी अच्छा की है लेकिन वो मुझे लगता है और दो साल continue हो सकता है तो ये जो है दो तीन pockets का मैं जिक्र करना चाहूंगा आपके question के संदर्ब में तो यहाँ पर constructive काफी positive view है यहाँ पर आपका रहूल जी नमश्चा है वेरेंदर बोलाओं डैली स्टूडियो से अभी आपके reports प्रकाशित हुए और इनके आपको आख़ों से मतलब काफी view जो निकल किया रहे है इसमें आप IT और rule consumption पर अभी तक neutral है IT के इस बार के numbers आपको कैसे लगे और यहाँ पर यह index अभी भी अपने all time high से दूर है IT और rule consumption इस पर आपका view अभी neutral इस पहिस्तिती में क्यों है और आप इसमें कब तक एक अच्छे मूव के expectation रख रहे हैं IT में देखे IT एक global play है और जब इंडिया में इतनी activity हो रही है और domestic economy में इतनी सारी changes हो रही है investment cycle को लेके तो एक naturally एक IT क्योंकि IT global play है आपका कहीं न कहीं वहाँ पर जो है importance कम हो गया है उसे साब से बट IT एक important sector है और मुझे लगता है कि companies हमारी काफी strong है और काफी established है तो हमेशा bounce back करती IT sector हाला कि मैं एक बात बोलना चाहूँगा कि अगर जो हमने COVID के दोरान जो growth rate देखी वो growth rate तो वापस नहीं आने वाली है तो हो सकता है अगले साल इस साल तो खेर काफी weak गया है लेकिन अगले साल हो सकता है 10-12% growth कुछ companies achieve कर पाएं कुछ 15% कर पाएं लेकिन हम उसी range की बात कर रहे हैं तो जब हम उस range की बात कर रहे हैं और valuation जो हम देख रहे हैं तो वो हमें fair value पे लग रही है तो यहां पर ऐसा लगता है कि हम अगर fair value पे कोई stock या कोई sector लेते हैं तो हमें fair returns भी मिलती है हमें returns market से ज़्यादा या market से कम नहीं मिलेगी तो यह IT अभी उस type का sector लग रहा है जहां कि उम्मीद तो है improvement होगी लेकिन valuation को देखते हुए लगता है कि जितनी उमीद है उतनी returns भी वनेगी उमीद से ज़्यादा returns नहीं बनेगी so इस हिसाब से मैं बोलूँगा एक stable sector के की तरह हम उसको treat कर रहे हैं और हम उसको उस सेक्टर के जैसा treat नहीं कर रहे हैं जिसमें कि हमें बहुत ज़्यादा alpha मिल सके हैं और जहां तक रूरल कर दमशन की बाहत अभी भी मुझे लगता है कुछ वक्त लग सकता है तो अभी FMCG पर आपका वीव क्या है sir exactly क्योंकि इस बार कि हमने जो numbers देखे उसमें एक दो company तो अच्छा कर गए but more or less हर company जो है वो जो क्योंकि रूरल के volumes बहुत चे नहीं है वो struggle कर रही थी और आप लोग है यहां पर मिल्कुली कंप्रीटली अवाइड की डिगरी में नहीं देखिए एफमसीजी का जो सिनेरियो जो डवलप हो रहा है अगर global या rural या urban economy में इतनी activity हो रही है construction activity बढ़ रही है infrastructure spending बढ़ रही है तो कहीं न कहीं जाके rural economy को भी इसका फायदा होगा लेकि lag से फायदा होगा खुद बखुद consumption अपने आप से नहीं बढ़ने वाली है क्योंकि penetration भी कुछ products का काफी high हो गया है कुछ competition भी आ गई है जो listed companies हैं उन्हें unlisted companies D2C brand से भी काफी competition हो रहा है तो हर चीज़ का एक मिला जूला impact आ रहा है FMCG companies पे और जब तक ये rural economy और rural consumption overall increase नहीं होती है तब तक इनको शायद जादा फायदा नहीं हो लेकिन मेरा मानना यह है कि थोड़ी lag से रूरल economy में भी recovery आनी चाहिए अब वो lag तीन मेने में हो या छे मेने हो बारा मेने में हो यह हम watch करते रह रहे हैं तो मैं यह नहीं बोलूँगा कि बिल्कुली avoid category में हैं क्योंकि हम लोग उस points के करीब होते जा रहे हैं लेकिन हाँ जहां रिलेटिवली हमें जहां रिटर्स दिख रही हैं वो अभी FMCG में तो उतनी नहीं दिख रही है तो मेन्वाइल और अच्छा मोमेंटम अब इस समय यहां पर काफी इंपैक निफ्टी अब 2200 के करीब और बैंक निफ्टी 46,578 अ रहूल जी मार्केट और इलेक्षिन एकारिशन लिख रहते हैं रहला कि सवपित लिए ख़र नहीं कर लोगा झायर जरी ख़र और आमचने के सब्सक्राइं है क्याकि मर्केट हम कोई इस जीज को लेकर रिस हैं या फिर क्योंकि market काफी है तक pricing कर चुका है continuity को येस मैं यही बोलूंगा कि market मैं आप से सहमत हूं क्योंकि market जो है वो pricing कर चुका है देखे रिस्क तो काफी चीजे है हमेशा risk तो रहती हैं लेकिन आप कितना pricing किया आप कर रहे हो हमें उसका ध्यान रखना पड़ेगा बाकि पॉलिटिकल एक्सपर्ट सी जादा बता पाएंगे कि एलेक्शन के बारे में उनकी क्या राय है जहां तक मार्केट का सवाल है, मार्केट तो कंटिनुटी प्राइसिन कर रही है चलि राओल जी बहुत बश्चुक्रिया बहुत बश्चुक्रिया आज शामिल हुए मैं अभी यह तो यह दिकास है कि आपको है मतलब वंदर्फूल एंडेक्स नाइस वीकेंड क्योंकि आपको कल भी काम करना है तो आपका वीकेंड काफी अच्छा खासा हो और आप शनिवार भी इंजॉय करें मार्केट में बहुत शुक्रिया से बहुत शुक्रिया से बाचीत में शामिल होने के लिए बिरू देखी यह सब होता है आज मार्केट का वियू जो है वो रिस्क आउन है तो इसके लिए मार्केट बैंकों में फोकस्ट है रिलाइनस में फोकस्ट है पीस यूज पर फोकस है तो आई टी नहीं चल रहा है कोई दिक्कत नहीं है यह इमने सुबह डिसक्स किया था कि आज थोड़ा सा IT में आपको हो सकता कि इतना मुव ना दिखे लेकिन बाकी के सारे जो इंडेक्स और स्टॉक्स हैं उसमें अच्छा मूव अच्छा मोमेंटम आपको दिखाई दिया सकता है तो कोई दिक्कत नहीं है लेकिन मार्केट स्ट्रॉंग बहुत है विरू 500 पॉंट साथ सो आठ सो नौ सो पसंट जो ऊपर चल जाते हैं वह उस टाइप का आज लग रहा है क्योंकि मार्केट को अगर गीर ना होता न अब तक गर चुका होता अब तक गर चुका होता मार्केट तो बिलकुल भी गेड़ने को तियार नहीं है विरू हिच की चाहत नहीं है बस आज एक ट्रेंडिंग डे साबित होता हुआ बाइस 694 मार्केट से डे हाई और कुछ स्टॉक्स जिनके हमने स्पोर्टिंग स्काइकर में की कि थी उसमें मैटल सबसे पहले थे और जना बहुत स्ट्रोंग मूब एक अनुज ने स्पोर्टिंग की थी पॉली कैप कि इस एक ऐसा इवन्ट देखा था जो कि आई तें लाइंड अप नहीं था अमिन कई बर का तो ना आर्निक्स आने वाली हैं ठीक है अच्छी बूरी आर्निक्स आती हैं स्टॉक्स रेक्ट करते हैं लेकिन ऐसा इवन्ट था जो कि आल्मोस अगर आब देखें आया सर्पाइस करक अच्छा मूँ देता हुआ इसकी कोई विकास स्ट्राइक पकड़ी है कि आपने मार्च की जिस पर पैसा बन जाए देखो आइसे से बैंक में कह सकते हैं कि 1070 जो इंपोर्टन रजिश्टन फेस होते हैं देखने मिल रहा था उसके उपर नहीं जा पा रहा था तो मुझे लगता है यहां पर एक अच्छा मूँ कंसीडर होगा 1100 के उपर के जो लेवल से वहां तक एक अच्छा मूँ यहां पर देखने मिल सकता है तो मुझे लगता है 1100 के कॉल के लिए भी यहां पर आइसे से को बाई कर सकते हैं जहां पर एक अच्छा मूँ के तरफ यह इसको क्यारी करते हुए लेके जाएगा विकास जी सुदीप आप दोनों का बहुत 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 शुक्रियात थोड़ा सक अच्छा करते हैं निरत जी भी आगए हमाई साथ सुदियो में निरत जी गुड मॉर्निंग और आज जो हम सब्सक्राइब ते एक वन वे तेजी के आज संकेत थे और मार्केट अब उसको रिस्पेक्ट कर रहा है और मैं अब एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि बैंक निफ्टी और यहां से 200-200 पॉंट आड़ कर दें 500 पॉंट ऊपर हम बैंक निफ्टी में और निफ्टी में सवाद 200 पॉंट ऊपर और मुझे हरानी नहीं होगी अगर हम आज ही होल टाइम हाई जड़ दें तो प्राइडे है इस से अच्छा दिन मिले ना नहीं होल टाइम हाई जड़ करें चीटी पर दो परसेंट मिल्दा सर्प्राइज था इकिसी के लिए बी और मैं कहा रहा हूं कि ना कई बार ना छोटी मोटी चीजों को लेकर नेट्पिकिंग कर दें कि नहीं उसमें ये था वो था और है रहे है यह आपके दो नंबर देंश्टी नंबर देखिया आज आज क्यों चल रहे हैं सारे के सारे स्टॉक्स ये सारे के सारे मेटर्स, कैपिटल गोड्स ये सब इसे लिए चल रहे हैं क्यों कि उसमें आप देखिए टैक्स कलेक्शन हमारा 27% इंडरेक्टास क्रोथ बढ़ा है पूरी एकॉनमी फॉर्मलाइज हो रही है ये बात लोग स करने पहले हैं आज भी फॉर्मल नहीं है अब वो जिएस्टी वगरा समाने से फॉर्मलाइज होगी तो नंबर में रिफ्लेक्ट होगा है बहुत कितने लोगों कितनी बात कही थी हिंदू rate of growth ठीक है ना लेकि आप हो सकता है बहुत अच्छे economist रहे हो लेकिन कई बर क्या हो होता है आप जब politician बन जाते है ना तो फिर वो आपका व्यूस चीज़ को color करता है करेक्ट है यह fact है अगें ठीक है well respected name लेकिन कहीं ना कहीं गलती हुई उसको economy को पढ़ने में इसमें इसको मान लिख जिए कोई बड़ी बात दी और मैं तो करना देख एक एक महीने में तीन आपके साथ हो कि आज न्यू हाई हम लोग फिर से देखेंगे इसमें लेकिन मन में आपके सवाल भी दोंगे उन सब के जवाब देंगे हम लोग traders hotline में चले शुरात करते हैं लिगे सब से पहले headlines बादार को अच्छे GDP नंबर का मिला बूस्टर डोस सेंसेक्स करीब 700.2 पर निफ्टी 22,200 के पार बैंक निफ्टी के सभी 12 शेयर्स में तेजी मिट्कैप शेयर्स में भी रॉन लख मिटल शेयर्स में सब से ज़्यादा तेजी सेल 5% से ज़्यादा उचला टाटा स्टील जेज़ बलू स्टील जिंदल स्टील भी 33% उपर आइलेंड गैस आटो और एनरजी शेयर्स में दंदार तेजी HSBC की बुलिश रिपोर्ट के बाद HPCL, BPCL, IOC करीब 33% उपर HSBC ने बोला आगे ग्रोथ के बड़े मौके तीनों की हो सकती है री रेटिंग BPCL का लक्ष बढ़ा कर किया 860 रुपे कोहेंस लाइफ साइंसेस को सुवन फार्मा अपने में करेगी मर्च शेयर 12% उपर कोहेंस के 295 शेयर के बदले सुवन फार्मा का मिलेंगे 11 शेयर फरवरी में महिंदा और महिंदा ने पिछले साल के मुकाबले 40% से ज्यादा बेची SUV कुल विक्री भी 24 परसेंट बड़ी हाना कि ट्रैक्टर विक्री में दिखराया दबाओ इधर बजाज आटो का अच्छा प्रदर्शन साल दर्विताल 24 परसेंट बड़ी विक्री रॉयलेंट फील्ड की विक्री भी रही अनुमान के मताबिक और अनन्त और राधिका की प्री वेडिंग सेरमनी आज से देश विदेश की जानी मानी हस्तियां होंगी शामिल मार्क जकरबर्ग, सिंगर रहाना, शारुक सलमान, रनवीर कपूद, दीपका समित कई बॉलिवुड की हस्तियां जान नगर पहुंचे तो ट्रेडर्स हाटलाइन में आज सोशल मीडिया के दिन है और आपके सवाल सोशल मीडिया से लिए जाएंगे तो आप फट फट हमें भेजना शुरू करिए आज का वाज FNO लिखिये गा आज का वाज कैश लिखिये गा सोचल मीडिया के तवाम जो हमारे हैंडल्स है मेरा आवास का सब पर जाईए अब सवाल लिखिये और मैं कोशिस करूगा कि जादस जादस सवाल शामिल किये जाए श है आज कल पर सुझ जब भी होगा न्यू है तो रोज बनता रहे हैं जब दिए इन दर जोन लेकिन वीक्नेस नहीं यह बात तो पकी है एपसुल्टी वीक्नेस नहीं है डिप्स बाय करना चाहिए इस वक्त का आपका टॉप ट्रेड कैसे पहले कि हम सवाल लेना शुरू को मैं थाइस नहीं जब गड़ार है मुझे मुझे आपट्रेड लग़रा है मुझे है और सब्सक्राइब कर देदा सब्सक्राइब कर देदेऊं तर भीoff लिव वसकते आज हो सकते कलो व सकते मंडे गो सकते टूज़ मदी को यहिविजियर से अपईनियरे मैर कर आफ बड़े शेरों में बड़ी तेजी, बड़े इंडेक्स में बड़ी तेजी, मिटके भी साथ दे रहा है, लेकिन आज उनके मुकाबले थोड़ा कम है, चलिए सवाल लेते हैं, राहूल के सवाल लेते हैं, इन्होंने BSC के सर, 102 शेर खरीदें, 840 के बाव पर लगबग, और L&T Finance Holding, 400 शेर, 100 रुपे बले रखें, दोनों शेर में क्या करें हम, उनसा होता है, L&T Finance, L&T Finance और BSC, BSC का तो नहीं देख पाऊंगा, क्योंकि उसका लिस्टिंग BSC में नहीं होता, L&T Finance मुझे अच्छा लगता है, बेसिकली चार्ट्ट्टर्चर ठीकी है, कंटिनियों इन्होंने सवाल पूचा है, क्यार बियल, खुशी राम बिहारी लाल, राइस एक्स्पोर्टर है, 400 शेर, 358 रुपे के भाव पर, और दो साल का इनका नजरीया है, सर, अनिकेत का सवाल लेते हैं, पर इन्हों लिखा है कि, आई बौट 15 शेर्स मजगान डॉक, एट 180, मजगान डॉक बता रहे हैं, क्या है, 180 बता रहे हैं, तो एकीस सो रुपेगा होगा है, तेन ताइम्स, मुल्टी बैगर, वेरी गुड, कंटिनि बोल्डिक, अब तो अगर मुरी सारकार आ गई, आने वाली है, तो और और पॉर्फेक्ट, चलिए अंजली की सवाल लेते हैं, एस्जेवीन के शेयर साहिन के पास, डियर सो, 137 के प्राइस पी लिये हैं, और इंडियाल कॉर्परेशन के 45 शेयर नों लिये हैं, 88 के भाव पे, दोनों में क्या करना चाहिए, इंडिन आल के तो नाम सुना मेने, अपम सी, SJVN, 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 SJVN भी स्ट्रक्शन निठीक है, साइड़े जोर पर है, क्योंकि थड़े एक्स्टेंड हो चुका, लेकिन अपमू इंटेक्ट, 160 फिर देखेंगे, मैटर अफ टाइम, सटलेज, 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 सटलेज, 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 सटले सब्सक्राइब कर दो कर लेकिन वहां से जब ब्रेकाइब कर लेका कि इसका में स्ट्रक्चिर एसा है कि अप्मू है फिर एक अप्मू है यह करीब लास्ट टैम हुआ था करीब 12 मैने का इसमर थे इसमर्ण थे एक दू मैने में इसका ब्रेकाइब मिलना थे तो अप्मू को अप्मू को यह याद रखिएगा की होलिंग में सुनील वादवा का सवाल यह की पी फी पावर फियनस कॉर्पूरिशन में क्या वियू बनता है चुकि अब यह काफी लंबी चाल चलने के बाद कंसलिडेशन कर रहा है नेक्स 50 में भी आ गया है क्या राय बंतीस पर आज एक फ्रेश अप्मूश शुरू हुआ है लंबी चाल करने के बाद रेस्ट हुआ अब लेना चाहिए इसको 400 का स्टॉप लगाई बस अब सही टागट कितने होने चाहिए नियर टम में 450 होने चाहिए उसको थोड़ा वक्त लागेगा लेकिन यह लॉजिकल टेक्निकल टागट है 450 के आसपा चला जाएगा वहां पर चब चला जाएगा तो स्ट्रक्चर और कि अगर है तो इसको कंटीनियों होल्ड करिये गौरी के सवाल है कि बैंक निफ्टी नोंने च्याले 700 का पुट लिया है मार्चे का 6 मार्च वाला 475 रुपे पर अज बैंक निफ्टी में खोड़ी भी टिंपनी नहीं कर सकता क्या कि मेरे पास डेटा बैंक निफ्टी का नह अजय इसले करें आपके ट्रेड ना गरो अज बैंक निफ्टी का है डेटा नहीं जब डेटा नहीं तो क्या हुआ है लिए अधिए नितु को सवाल तो दूसरे सवाल को दूसरे साथ गश्यक्स के साथ डिया टैस्या का उप्ती सको सताध बैंक के प्राइस पर टार शॉत- 127 के आसपास सेल 124 स्ट्रॉंग सपोर्ट तो जहीं से ब्रेकाइट उसके निचे स्टॉप लागए कहा तक जा सकते 135 उसे एक दो तीन दिन लग सकते यह शौट तर्म का नजरी है लेकिन सेल का स्टॉप अच्छा है मीडियम पर लॉंग टर्म के सबसे मेरी खाल से 150 तर्म अटर आफ टाइंग वहत लगेगा उसे अगला सवाल नहीं है स्मित का और यह एक्छली इनोंग आई टीसी का शेयर खरीद लिया है चार सो दस लॉंग टर्म के लिए नजरी जानना चाहते हैं फंडमेंटली तो इसमें अभी कुछ नहीं हो रहा जो एक बार हो गया था होटल वाला डाइवेस्ट करेंगे डाइवेस्ट मतलब उसकी आलग करके उसको लिस्ट करने की तयारी है उसके बात से स्टॉक में कुछ खास हुआ नहीं तो एक डिफेंसिव प्ले के तौर पर फ क्यांकर पर फिर इक बांस मिलेगा लेना देना होगा जैसे अब जो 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 जरूनी संफिन काफी वक्त लागेगा तो अब ट्रेडिंग करते हैं रहिए इंट्रडे जैसे चार्सों दस है चार्सों का आट लगाई इस्टाप का शौर्ट पर निकल जाए फिर आश्ते दो पांच दिन का चलती रहेगी, इसको यहां पर काफी वक्त गुशा रहेगा, ताइम वाइस करेशन की ज़रुवत, और काफी ज़रुवत है, यह कुछ दो चार छे मैने की ज़रुवत नहीं है, फिर एक बार 500 बार कर लेगा, तब फॉर्डमेंटल रीजन आजाएगा, लेकिन फांच की तरह बोनेक्स लक्माइगा, तो अनो अ हायर टीम बेसें, बडिक अगारण, चार्ट का लिज है, यह इसमें पराँ पचास का आसपा चलेगी, लेकिन श्रुक्शन मुरा नहीं है, यहां पर क्लोगर्ट टुश ब्रीच्नोलोजी इंगें, इसमें मिलेगा, ज उस कि खोल करके मुगेज दबास सूर्य लक्ष्मी कॉटन मिल्स के बारे में जानना चाहते हैं बारह सोचे लरके वन फिफ्टी सिवन पर साथ सूर्य लक्ष्मी कॉटन के चार्ट देखिए जा रहा सुर्य लक्ष्मी में कोशिश करता हूँ सुर्य रोशनी सुर्य लक्ष्मी नमबर उता हूँ बहुत था भी 521200 क्या 52 1200 521200 वे घ्रिद्मिटेक है थीक ही लगता है और करना चाहिए 78 के आसपास टेंड कर रहा है पर करी 65 के आसपास है प्रवक्त दीजिए गा वक्त लगेगा, वोल्यूम्स बहुत कम होते हैं, आज भी सिर्फ एक सो आठ शेर्स के ट्रेड़ हुएं, लेकिन भाइ मोड़ पर, 66 में स्टांग सपोर्ट जोन है, आप पर एजिन 90 इसी फंडेट फिरिक कोशिश कर सकता हुआ जाने के राजेश कुमर वर्मा ने एज जिफसी बैंक की तीन लॉट ले रखी है, मार्च वीचर की, 1432 रुपे के भाव पर, क्या उमीद रखें ये मार्च में, क्या मूमेंट आ सकता है इसमें, इस स्टांग मेरे पोर्टफोलिय स्टांग है, एजिफसी बैंक सबसे मैंने दे लिया इसलोजर, 1400 का स्टाप लाए ये ले आया तो अपों मिलेगा, 1440, 1450 इस जोना अपर थोड़ा रेसलिशन्स है, तो जैसे ही अपों मिलता है, प्रॉटे बोक करते रहेगा, 1450 का ट्रेल कर सकता है, वहां तक ट्रेल कर सकता है, ओके, रिशाब दुवेदी का सवाल है, फिचर जब साइड्र सोता है, तो थीटा डिके होता है, एनिवेग, 206, 205 का स्टॉप कर रहेगा, और अच्छा जिस दिन अपों मिलता है, उस दिन निकल जागे, अब सुख्विंदर के सवाल लेते हैं, सुख्विंदर ने येस बैंक खरीदा है, चार जार शेर हैं तिरपन रु जाए, अब ये एवरेज प्राइस में तोड़ा बता रहे हो जाओंगा, लोग जब एवरेज करते हैं, उसका मतलब है कि कॉस्स कम हो जाती है, बस, एवरेज करने ते कॉस्स कम होती है, ये हंडेट परसे, लेकिन वो सही नहीं होते, सही तब होगा है, जब उस पे आप प्रेंगा, भुट बेकार्ण पर प्रेंगा, जब दोड़ेगा, लेकिन एक बर फिर यहां से निकल जाएक तीस के ऊपर, और हायर टाइम प्रेंप्रेम बेगली बेगली पर उसके ऊपर खेंगा, तो फ्रेश अपूर शुरू होगा, अब यहां पर राउंडी बॉट जब पन का एवरेज करके भी यह बैठे हैं तो कमसंग दो थीन साल से यह बैठे ही है इसमें और भी और बैठना पड़े तीन चाहते हैं, ऐसा बेटर नहीं होगा कि इससे निगली जाएं दूसरा कहीं लेले, एक्शिली होता है, यहां से मुल्टी बैगर होने का चांस है, यह नहीं बोला, मेरा व्यू राइट है, प्राइज दाम है, मैं तो एड करोना, इन्होंने व्यू कहले आपना, और नहीं चार्ट नहीं कि यह बैठे है, और द्हाएं प्राइस को ध्यान में दीखिए, प्राइस खेली है, व्यू नहीं, आपका व्यू गलत हो सकता है, ले तो यहां पर दोग द्यान देड़र तो सही हो जाएंगे अज़ा कोई स्टॉक कम से माठ नो गुना हो गया तो उसको क्या करना चाहिए जैसे अनिकेत का सवाल है टाटा मोटर्स के 50 चाहर 110 पे लिए थे अब पूछ रहे हैं अब क्या करूं मैं अब तो 110 वाला कितना होगा दिखाई भी नहीं है इनको इक स्टॉप लगाना चाहिए उसको टेल करना चाहिए अब इनकी कॉस्त है कि इतनी ह 960 यह कंपनी बंध होनी वाली नहीं है एक हजार तक जाएगा यह अपॉइंटमेंट है उसके बाद आटक सकता है और इनको पैसे की जरूरत नहीं है तो कंटीनी वोल्डिक है यह अगर इनको लगाए कि एक बार मैं निकल जाओंगा तो एक लेबल लग लगा तो हजार एक सब्सक्राइब जाएगा उसमें स्टॉप लगाना ची 900 का और फिर कंटीनी वोल्ड करना है जो कि हजार नहीं तो टेगा और 900 का स्टॉप कंटीनी वोल्डिक है ट्रेल की जिए स्टॉप अंजिली का सवाल है सर जैगल प्रीपेट पे जो अभी हाल के लिस्टिंग है 360 पे नोने खरीदा है और कुन रस्टॉप जैगल जैड एजी जीघ लिएड़ यग अंजेगल हाली में लिस्टिंग हुआं लिस्टिंग रिस्टिंग करी डोन तूहंडर के लिएगल लिकिन मेरे का नियर कांटीनी बिल्लिकुल 3.5.2 के ट्रेल को ट्रेड है इंगुट अब तक 320 स्ट्रॉंग सपोर्ट जोन तक 320 बड़कर आने कंटिनी होड़ी करिए यागल जे ए जी जी एली ओके इस पे यह राय बनती है मरत्युंजा सिंग के पास अदानी के दो तीन शेयर है अदानी पोर्ट भी है अदानी पावर भी है अदानी पोर्ट की बात कर रहे हैं चल ठीक है अच्छा स्टॉक है लॉंग तम ने पढ़िया है तो कंटिनी होड अदानी पोर्ट ओके साथ सुएन फार्मा का चार्ट देखिए उसमें खबर थी आज की एक कंपनी के साथ मर्ज कर रहे हैं उसके बाद से स्टॉक में बड़ी तीजी आज देखने को मिल रही है स्टॉक लगबग 10% इस समय भी उपर है इस पर चल रहा है बेसिकली चार्ट स्ट्रॉक्टर सुएन फार्मा का पॉजिटिव है करेक्शन आया था दो मैने के लिए और आज जो मिल रहा है वो लगता है कि रिवर्सल पार्ट तो अगर यहां पर ही बंद होता है स्टॉक्टिफाइब में तो कंफाम हो जाएगा रि कॉन साथ? कल्यानी स्टील्स कल्यानी स्टील बढ़िया लगता है बहुत भर त्रेचे और लिकिन अपना सब्सक्री लगा एक साल में 200पर संट इन्होंने दो कामगे, एक तो इन्होंने एंसलिटिस कंपनी खरी दी थी और दूसरा, उडिसा में एक नया प्लांट भी लगाने वाले हैं, सॉलिट तेजी, एक और सॉलिट तेजी सर, रिको आटो 17% उपर 120 रुपए, इसका भी दखाएगा चार्ड एक मेने, छे मेने वाला, रिको आटो सर, यहां पर जो ब्रेक आउट मिला है, बहुत बढ़िया मिला है 100 के असपास, 120 के ट्रेट करना है, यह 133 के फिर्स न लॉजि आजा, गावा सराब, आपको आएल इंडिया पसंद है कि ONGC पसंद है, आपको मिलना चाहिए, तो, I think, ONGC मुझे ज़्यादा पसंद है, साधना नाइट्रो केमिकल्स, बानवे रुपय पर लिया है, सीरीष मिष्रा ने, कई सारे शेयर हैं, लेकिन मैं इस पर साधना लेना हूँ, SBFC रिसेंट लिस्टिंग है, साधना नाइट्रो केमिकल्स देखें के चार्ट क्या? जी हाँ, 75 गुप से ट्रेड कर, लेकिन एक हाई देखाते है, 140 के आसपास, अब 75 में, एक 85 पार कर लेगा, अपमोश फिर शूरु होगा, फिरला थोड़ा स्लगिश है, कहां तक स्लगिश लगा कहना मुश्किल है, केम कम डाउं स्लाइट्टी, आइस देखा स्लाइट होग मनिश रट और नुवको विस्टा के बारे में जानना जाते है, वो सीमेंट वाली कंपनी का वासा 2-3 सार पर लिस्ट रही थी, आई-पयो में इनको मिल गया था, तब से होल्ड करे हुए, चबधी शेयर हैं के पास, लॉंट प्रम व्यू क्या होगा, नूवको, आज अज में तोड़ी तक्लिफ है, N-U-V-O, N-U-V-O, I think, है तो, लिस्टिं के बाद लगाता हैं काफी गिरावट देखिया हमें, लेकिन मिझे लगता है 3.30 सेंपर जो ट्रेट कर रहा है, यहां पर समल जाए तो ठीक है, लेकिन कंफर्मिशन मिलेगा, आप मूम मिलेगा जब और तो रिष्की बाई, कंटीनी वोल्टिंगे, स्टॉप लगाने लगा, यह 330 का, कंटीनी वोल्टिंगे, और 330 साथ, 330 साथ पार करने लिए प्रीज, तो अच्छा मोम लेकिन, नुवेको, ओके, नमन देवडा का सवाल है, जिंसा टेक्नोलोजी पे, क्वांटिटी पांटिट पेसे, और दूसरा स्टॉक है, ट्रैक्शन, यह स्टार्ट अप था, जो डेटा इक अठा करता है, डेटा बेचते हैं, ट्रैक्शन, 1780 से शेर्स, 110 रुपे से तालिस पेसे, प्ले साथ पांटिटी वोल्टिंगे, अप्मो अन है, थोड़ा स्ट्रेच है, लिगने साथ जो प्रेट कर रहें, टी आरे, ची एक्स एन, प्रैक्शन मिल गया, मुझे यह से रिसेंट इस्टिंग, यह स्टिंगे, विशाल दिवाकर का जेसे, यह भी रिसेंट लिस्टिंग है, लेगने स्टॉकन अभी हाल फिलार में अच्छा मूब दिखाया है, क्या गरना च्छेंग 254 पर इन्होंने खरीदें 600 शेयर्स कोड़ करना चाहिए 220 का स्टॉप जगाना चाहिए सब्सक्राइब रिसेंट लिस्टिंग है लिस्टिंग के बादे कप्पू मिला है कंटिन्यू कायम है मेरे खाल से होल करना चाहिए 240-250 में बहुत स्ट्रांग सब्सक्राइब कंटिन्यू हो इने जेयर्स अबलू इन्फरा और अदानी पोर्ट में कौन सब्टाइब दोनों पोर्ट कंपनीज है अदानी पोर्ट की प्रेडिगरी थोड़ी अच्छी है मेरे खाल अदानी पोर्ट नेता रहे ओके अको एस्ट् की दें शुडाई बाई मॉर्ट दिस पॉंट और वेट क्या अभी इसी प्राइस पर और खुड़िदानी क्रें गेल में टो करना चाहिए अच्छी परइस नविग करें इस्ट्राइब करना चाहिए गावा सर बहुत सार सावार आज हमने लिए बहुत सार दर्श्कों के मन कि मदद हम लोग नहीं की, बहुत बहुत शुक्रे हमाई साज जुनने के लिए, और आपके मन में एक सवाल ये भी आ रहा होगा, कि अनंत और राधिका की प्री वेडिंग के लिए पूरी दुनिया को छोड़ कर आखे जामनगर को ही क्यों चुना गया, ऐसा क्या है जामनगर झाल को ही कि अनंत भी दूरी वेडिंग के लिए भी दि Say झाल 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 तो आपको पता चल गया हुआ है जाम नगर क्यों चुना गया है प्यूडिफुल सिटी जरूर एक बार देखना चाहिए लेकिन फिलाल छोटा सा एक ब्रेक और ब्रेक के बाद आप देखी खिलाए नमबर वन जैसे जैसे चड़ेगा चुनावी बुखार बाजार में भी चाहेगा इसका खुमार क्योंकि मार्केट और इलेक्शन दोनों में है गहरा कनेक्शन इस मौके पर चुकिएगा नहीं करना है सही स्टॉक सेलेक्शन चुनावी रण में कमाई का प्रण मेरे साथ हर रोज सिर्फ सी आवास पर पुरा HDFC के साथ मर्जर हो गया और उसके बाद 17-18 बिलियन डॉलर मार्केट काप हायर है अगर आप देखें प्राइप पी एस्यू बैंक्स की मल्टिपल हायर है अब इतना भी तो नहीं हो सब्रेना कुछ से मिली हर चीज की कोई लिमिट होनी चाहिए मैनेजमेंट हैस तो डी ओन दे फ्रांट फूट एकांट से आप हमें बताओ जी आपको नेम चाहिए कि आपको ग्रोथ चाहिए देव तो गाइड देवे इस अधर कंपनी गाइड अभी टेक्निकली कि SBI हमारी नंबर वान हो गई है और HDFC बैंक नंबर टू हो गई है और हम सब को होते हैं HDFC आप होल्डिंग बट बिकॉस अप्राइस मूवमेंट SBI नंबर वान हो गई मार्केट के आखरी डिड़ घंटे का सारा एक्शन फेट के मिनट से अगर डबिश आ गए तू एक मार्केट को बहुत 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 ट्रिगर मिलेगा एक अच्छा सपोर्ट मिलेगा क्लोसिं बेल बजने से पहले कीजिए जबरदस्त कमाई पहरते बाजारों में आज थोड़ी सी उठापटा दिखाई दे रहा है लेकिन अज़रे होंगी कि क्या ट्रेड आपने पकड़ना है पिछले दो साल से हमने PSU बैंक काफी बड़ा और वेट रखा है और वो पोजिशन हम अभी भी कंटिन्यू कर रहे है अलाकि specific to HDFC bank एक बात जरूर बता दू कि इनके वालुएशन अभी बिलो टू टाइम हो गया I think 1.8 टाइम्स कुछ चल रहा है अभी है जबकि पिछले 15-20 साल का अप अगर हिस्ट्री निकाल के देखेंगे तो ऐसे वालुएशन अग नहीं रहे है So stock में काफी value है, risk reward बहुत attractive है But tactically हमारे model portfolio में अभी भी हम PSU banks पर बड़ा ओर्वेट बना के रखेंगे साथ में NBFC पर, private banks अभी भी हमारा underweight है Mutual funds के साथ अपनी life को करें प्लाइन और कौन साथ आपके लिए हैं फाइदेमन, समझे हमारे साथ एक तो ये call जो हुआ, मुझे लगता है उसका टाइमिंग सही था क्योंकि जिस तरह से stock में गिरावाट आई थी Management और CEO जो गिशन ने सही समय पर काफी clarifications दिये लेकिन फिर भी हमें लगता है कि ये stock को यहां से बढ़ने में कुछ और वक्त लगे गा, जितनी भी बाते जो जगदीशन ने की है मुझे लगता है कि आने वाले दो या तीन quarter तक investors और market will observe कि ये जो आप बोल रहे हो, हो रहा है कि नहीं हो रहा है इसकी वज़े से मुझे लगता है कि यहां से शायद बड़ा पैसा ना बने एजडिएफसी बैंक में इस समयना एक बहुत आपके पास एक बहुत अच्छी ट्रेड है SBI, मैं एक बाप बनाओ आपको, आप यहां से आप market जहां मर्जी जाए यहां से आप एक SIP रोज SBI में करें अगले तीन महिने तक, अगले तीन महिने तक आप रोज एक शेयर लेना है, दस शेयर लेना है, सो शेयर लेना है, जो आपकी श्रदा हो, जो आपकी capacity हो, उसके हिसाब से आप और नश्कार स्वागत है आप सभी का सीनवी से आवाज पर 1st March, नई सीरीज का पहला सत्र और भारते बाजारों में एक बहुत तगड़ा pullback देखने को मिला है कल, of course, closing से ही कुछ संकेत मिल रहे थे की recovery आएगी, लेकिन आज वी recovery स्क्रीन पर है 200 points की जाज से जादा की बढ़त, इस समें nifty 50 trade करता हुआ, फिर 2200 के पार निकला है ये और साथी साथ अगर आप nifty bank तेखेंगे तो वहाँ पर भी momentum लोटा है 500 points तक की बढ़त यहाँ पर बनती दिखाई दी है, nearly day high के आसपास ही इस समें trade बना है mid caps में भी एक strong pullback, आधा percent उपर, mid cap index इसलिए आपको दिखाई देगा advanced decline ratio दरसल तेजी वाले stocks के favor में आज साफतोर से नजर आ रही है momentum कहां से आया, एक तो of course banks है, लेकिन इसके अलावा अगर आप ध्यान दे आज Reliance Industries की भागिदारी अच्छी है और of course ICIC के साथ-साथ HDFC bank भी participate कर रहा है BPCL में भी एक move आता हुआ तेजी का, in fact BPHP IOC सभी में थोड़ा सा interest है क्योंकि फिर से brokerage reports positive आने लगी है, technology counters कुछ back foot पर और साथी से प्ला तो defensive trades आज थोड़े से back foot पर है, high beta में फिर interest लोट कर आता हुआ दिखाई दिया है यह है आपके लिए ताजा तस्वीर, लेकिन मैं जानकर जो खिलाडी number one में इस पूरे हफ़ते हमारे साथ है उनके returns कल तक क्या रहे, इस तरह की trades आज वो देंगे, इसकी बातचीत कर लेते हैं तो आईए अब थोड़ा सा interesting मुकाबला, रुचित और शिल्पा के बीच, रुचित करीब 4.8% के returns कमा चुके हैं कल तक और शिल्पा ने कमाए हैं करीब 4.1% तक के returns हरीश के लिए हवता थोड़ा सा struggle वाला रहा, 10% की गिरावट वहां देखने को मली पहले तो जिस तरह की opening इस सीरीज की हुई है रुचित जान में जान आई ये तो ये पूरे लास्ट देड मैने में जो हम टाइम वाइस करेक्टिव फेस में इसमें जो भी डिपस आए 40 डेज का ये में सपोर्ट बना है और वो कलब भी ब्रेक में हुआ जो लगब अभी 21,750-800 की रेंज में जब तक वो सपोर्ट इंटेक्ट है तब तक सर्टनी मोमेंट अब वापिस जोड़ा पॉजटिव तर्म हुआ है पर अगें जैसे हम देख रहे के पिछले एक देड मैने में हम चपी हाइस भी बना रहे है तो हायर लेज पर फॉल उप मॉज़ मिसिंग है तो बाइस तीन सो ये लेवर ब्रेक आप रेकाउट भी इंपोर्टन है करने करने के गया तो हम ये बाइस दिन सो इकी सजार आट सो आज ये चार्सो पांचो पॉंट की रेंज अब रिफाइंड होगी है जिसमें चुड़ा तो टाइम वाइस करेक्शन देखने को जरूर मिल रहा है लेकिन शुल बाप ये पुल बैक इस पर आप बेट कर रहे थ थर्स्डे से ही इवेंचुली 22,200 के पार लोटता हुआ अब व्यू क्या है इंडेक्स पे? 22,500 से 22,800 के लेबल्स वैल प्लेस्ट है हरीश आपकी अप्रोच क्या रहेगी कंस्रिंग पुल बैक है अगुदमनी हरी जैसे हमने कल एक्सपेक्ट किया था पुल बैक तो देखने मिला है शांदर सरेके से लेकिन अगर निफ्टी की बात करते तो निफ्टी में 22,000, 220, 230 ल तो उसके उपर क्लोजिंग नहीं देखने है तो मुझे लग रहा है कि एक स्ट्रांग पाइंग देखने मुश्किल है तो हमेवर दो मुमेंटम भी अपसे मुझे लग रहा है कि थोड़ा बहुत बड़ बाद बाय रखें यह ट्रेज रहेंगे चलिए करके सब का पोटफो पोर्टफोलियो एक बार स्क्रीन पर रखेगा, यहां पर इन्हों ने दरसल अभी भी ABFRL के ट्रेड को होल्ड किया हुआ है, गौधरिश प्रॉपर्टीज भी ट्रेड खुला है, आज सुबह में GMR एपोर्ट के ट्रेड से जो सेल साइट का ट्रेड था, महां पर एक्जिट किया, यह बताई आज हरीश नया ट्रेड क्या जोड रहे हैं? आपके लिए तेजी वारा ट्रेड जो आया है NTPC में, बाइकॉल. अब आते हैं रुचित के पोर्टफोलियो पर, तो रुचित का एक ट्रेड एशन पेंट अभी भी पोजिशन में है, और कल एक अच्छी रेकवरी देखने को मिल रही थी इस टॉक में, PVR सेल साइट प्र खरीदारी की सला रेगी यहां पर, तो इडिली विजिन दे मैटल्स भी अगर आप देखेंगे तो स्टील डिलेटिब जो स्टॉक से, उनमें मोमेंटम जादा स्टॉंग जारा रहा है, तो करनली 146 के आसपास यहां पर खरीदारी करें, 141 के नीचे के स्टॉप लसे रखे ठीक है, शिल्पा का पॉर्टफोलियो देखेंगे, तो शिल्पा ने आज सभी जो ट्रेज कारी करके आए थी, वहां पर एग्जिट कर लिया है, तो पर प्रॉफित बुक कर लिया रादर, टारक कॉम, वेदानता और अमबोजा सिमेंट, बताए शिल्पा, आज का नया ट् सेल में, सेल मुझे यहां पर अच्छा लग रहा है, यहां पर मोमेंटम स्टॉंग है, 135, 140 के लिए, तो करेंटी ट्वेट करा है, 128.5 में, तो इसमें पाय कीजिए, 123 का स्टॉपलस रहेगा, पहला टार्गेट रहेगा, 135, देन 140. 135 के टागेट के लिए एक उपरचुनिटी आपको सेल में भी दिख रही है, तो मेटल्स की जो बात तरहसल की जारी थी, रुचित की तरफ से, वो थीम भी आपको शिल्पा के पोर्टफोलियो में दिख रही है, रुचित और शिल्पा वैसे एक-एक ट्रेड और जोड सकते हैं, उस पर आएंगे, लेकिन आज आपकी स्क्रीन पर लेकर आते हैं, टिप्स इंडस्ट्री का शेर, स्टॉक में कई सारी डिवेलोप्मेंट्स आती हुए दिखाई दी हैं, आज की ताजा खबर ये है कि वोनर म्यूजिक के साथ इन्होंने अपना करार एक्स्टेंड किय है, अब टिप्स इंडस्ट्री के गाने ग्लोबल आक्सिस के लिए ये करार बढ़ता हुआ दिखाई दिया है, कंपनी के पास मैं आपको बता दूँ, 23 भाशाओं में 30,000 से गानों का कलेक्शन है, ये इनका बैंक है, इन्होंने हाल ही में एक बाइबैक को भी अप्रूवल दिया है, इस सब पर बात करने के लिए हमाएसाथ कंपनी के M.D. कुमार तौरानी है, तौरानी जी स्वागत है आपका सीनभी से आवाज पर, पहले तो ये वार्नर के साथ जो करार आपने एक्स्टेंड किया है, ये क्या रिन्यूवल के लिए आया था, वो एक्स्टेंड ह तो और भी हमने उनको सर्विसेस दिये हैं बढ़ा के, और ये भी आप बले बिजनस करो, क्योंकि हम उनसे खुछ थे, वो हमसे खुछ थे, हमारा कॉंटेंट बहुत अच्छा बिजनस कर रहा है, आप देखिए, मार्च 21 में हमारी टॉप लइन 90 क्रोड थी, और 23 मार्च मे हमारी जो पहले डील थी, उसके अराउं तस गुना हमने बड़ी डील उनके साथ की है, और एमजी डील, कि हमें वो येर ओन येर पैसे देते रहेंगे, बिग्निंग ओव दे येर में ही पैसे दे देगे हमें, तो वो एक बहुत अच्छा हुआ, मेरे खाल से टिप्स के लि पता पाएंगे, कितना पैसे आएगा इस पर्टिकिलर सौदे के रिन्यूवल से? मैं प्लीज आपसे ये शेर नहीं कर सकता हूँ, थोड़ी कॉंफिदेंशर है, थोड़ी कॉंपटिशन भी है, आपको ये कह सकता हूँ कि जो पहले जो डील थी, उसे ये दसगुना बड़ है, एक चीज आप लोगों ने एक तो बाइबैक पिछले हफते अनाउंस किया है, साथी तो ये बाइबैक के पहले बताईए, जो 625 रुपे पर आएगा, क्या प्रिमाइस था इस पर्टिकलर बाइबैक में और क्या प्रमोटर्स पार्टिपेट करने वाले हैं इस बाइब पर आएगा टी करें तो हमें पास अभी हमारे पाकेट बरे हुए है, तो हमें अभी पासे प्लूथ नहीं कर रहते हैं। और हम पूरा benefit shareholders को देंगे तो promoter participation नहीं होगा ये सिरफ retail और institutions के लिए रहेगा ये बताईए promoters ने आपने जो आप कहा कि 11% offload किया है क्या वजय थी तो रानी साब क्यूंकि normally जो promoters take बेचते हैं उससे थोड़े से antenna खड़ा हो जाता है कि promoter का conviction है या नहीं company में उस पर आप क् हमने जितने भी हमारे इन्वेस्टर्स थे हैं हमारे जो regular calls होते हैं हम उनको समझाते हैं हमें music business में पैसे की जरूरत नहीं है on the contrary हमने लास्ट यर भी 600% एक रुपय के शेयर पे 6 रुपया हमने dividend दिया पैसे की जरूरत नहीं on the contrary we keep on giving money from the company to shareholders तो ये पैसे हमें चाहिए थे ह हमारे जो दूसरी business है film business we need money for that business and film में पैसा आपको अफरन लगता ही लगता है और हमारी टार्गे है कि हम 10 बारा पिचरे बनाए और other company tips films तो वह इसके लिए पैसे लिए और हम उसमें जो पिचरे बनेंगे उन company को भी फायदा होगा प्लस उसका जो music rights होगा at arm's length proper valuation के situation में रहेंगे दोनों company के shareholders को फायदा होगा तो यह पैसा उसके लिए लिए गया है okay point taken coming back to the Warner deal यह कितना आड करेगा revenue में एक चीज़ यह मैं समझना चाहूंगी दूसरा मैं आप से समझना चाहूंगी fi23 से fi24 में हमने देखा जो number of nice songs जो आड हुए थे थोड़े से कम थे fi25 के लिए क्या कोई बड़ा आप launch तयार कर रहे है कोई बड़ा album निकल कर आ रहा है किसी एक particular entertainer का आपके दो-तीन सवाल थे पेला तो जो वो जो वो अनर की डील जो मैं हमेशा कहता हूं last 2-3 year से कि हम year on year 30% top line और last year से मैंने बोला कि 30% even bottom line भी करेंगे तो यह on a deal हमें उस टार्गेट पर बहुत बहुत help करेंगी and हम यह कह सकते हैं कि आगे आगे के सालों में हम वो टार्गेट अचीव करेंगे 30-30% this year जो यह 24 in होगा हमारी bottom line और भी strong हो रही है क्योंकि साल हमारे को 15% नहीं तो हमारा content भी कम आया है तो हमें उसका भी थोड़ा फैदा extra है bottom line में plus वैसे भी हमारी bottom line अच्छी हुई है इस साल क्योंकि business भी अच्छा हुआ है हम गाने की quantity पर जाते ही है वो तो fact है लेकिन हम हमारा जो target है वो भी हमने fix किया हुआ है कि हम top line का 30% हम अपने नए content में invest करेंगे तो that we are keeping in mind इस साल थोड़ा कम हुआ है लेकिन next year 30% होगा and मैं अशूर करता हूं अपने shareholders को कि बहुत अच्छा music आएगा tips के साथ हम बहुत उसके लिए मैनत कर रहे है entire team is working very hard we have a new CEO also Harina Ayer CEO Girish is my son then our CFO Mr. Sushant तो बहुत अच्छी team और भी बहुत सारे लोग हमें join किये हर जगा हमारा पूरा है कि हमारी जो target है जो हमने vision रखा है वो हम अच्छीव करें उसे उपर करें नीचे ना करें तो वो हम God willing अच्छीव करेंगे as a music lover बताईए अब मुझे कौन सा लेटिस्ट अलबम सुनना चाहिए जो शायर टिप्स पर अवैलेबल है मैं आपको बताता हूं अभी हमारे I think Monday onwards हमारी नई crew आप उसका टीजर देखिए तो टीजर बहुत अच्छे टीजर है उसमें म्यूजिक भी बहुत अच्छा आ रह होगे आप प्लीज उस पे जरूर वाच आउट करना इसको बहुत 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 शक्रिया मिस्टरानी हमारे ले समय नेकालने के लिए and good luck FI 25 में मैं उमीद करी हूं कि of course और नया music आप अपने platform पर लेकर आएंगे और launch जरूर करेंगे स्टॉक आपकी स्क्रीन पर लेकर आते हैं Warner के साथ जो पहला करार था उसको extend किया है स्टॉक हाल फिल हाल में एक outperformer रहा है ध्यान रखियेगा 625 रुपए पर buyback आ रहा है promoters participate नहीं करेंगे और promoters की तरफ से अब आगे और शायद stake नहीं बिकेगा जो भी stake हाल में बिका है December और January में largely वो films को finance करने के लिए पैसे चाहिए थे तो यहाँ पर उन्होंने अपना कुछ हिसा बेचा 518 पर कर रहा है वो stock trade लेंगे एक break break बेके बाद of course एक एक trade और रुचित शिल्पा जोडेंगे overalls तिती क्या बन रही है returns की ये भी आपके लिए पेश करेंगे जैसे जैसे चड़ेगा चुनावी बुखार बाजार में भी चाहेगा इसका खुमार क्योंकि market और election दोनों में है गहरा connection इस मौके पर चूकिएगा नहीं करना है सही stock selection चुनावी रण में कमाई का प्रंट मेरे साथ हर रोज सिर्फ सी आवास पर पूरा HDFC के साथ merger हो गया और उसके बाद तो 17-18 बिलियन डॉलर I forget the exact numbers 18 बिलियन डॉलर market cap higher है अगर आप देखें PSU banks की multiples higher है अब इतना भी तो नहीं हो से जाना कुछ से मिली है अर चीज की कोई limit होनी चाहिए management has to be on the front foot, they can't say आप हमें बता हो जी आपको name चाहिए क्या आपको growth चाहिए they have to guide the way these other companies guide अभी technically SBI हमारी number one holding हो गई है और HDFC bank number two हो गई है और हम सब को होते हैं HDFCs are top holding but because of price movement SBI number one हो गई market के आखरी डिएड़ घंटे का सारा action closing bail बजने से पहले कीजिए जबरदस्त कमाई भारते बाजारों में आज थोड़ी सी उठापटा दिखाई दे रहा है लेकिन अज़रे होंगी कि क्या trade आपने पकड़ना है decisive वक्त है कि आप अपने profits to cash में convert कर ले है जाने माने experts के साथ मुझे रगता है ये tip को एक buying opportunity की तरह देखना चाहिए देखिए कमाई काड़ा पिछले दो साल से हमने PSU banks काफी बड़ा और वेट रखा है और वो position हम अभी भी continue कर रहे है अलाकि specific to HDFC bank एक बात जरूर बता दू कि अभी बिलो टू टाइम हो गया I think 1.8 ताइमस कुछ चल रहा है अभी है जबकि पिछले 15-20 साल का अप अगर हिस्टी निकाल के देखेंगे तो ऐसे valuations अभी रहे है so stock में काफी value है risk reward बहुत attractive है but tactically हमारे model portfolio में अभी भी हम PSU banks पर बड़ा ओर्विट बना के रख है साथ में NBFC पर private banks अभी भी हमारा underweight आपके लिए हैं फाइदेमन समझे हमारे साथ बताईए क्या होता है ये एलिसस हमाई दर्श्म होगा ये तीन साल तक lock-in होता है और fund manager ऐसी companies में डाल सकते है जो long-term wealth creation हो सकते है एक तो ये call जो हुआ मुझे लगता है उसका timing सही था क्योंकि जिस तरह से stock में गिरावाट आई थी management और CEO जग्डिशन ने सही समय पर काफी clarifications दिये लेकिन फिर भी हमें लगता है कि ये stock को यहां से बढ़ने में कुछ और वक्त लगे गा जितनी भी बाते जो जग्डिशन ने की है मुझे लगता है कि आने वाले दो या तीन quarter तक investors और market will observe कि ये जो आप बोल रहे हो हो रहा है कि नहीं हो रहा है इसकी मुझे से मुझे लगता है कि यहां से शायद बड़ा बड़ा पैसा ना बने HDFC बैंक में इस समयना एक बहुत बहुत आपके पास एक बहुत अच्छी ट्रेड है SBI मैं एक बाप बनाओ आपको अब यहां से आप market जहां मरजी जाए यहां से आप एक SIP रोज SBI में करें अगले तीन महिने तक अगले तीन महिने तक आप रोज मतलब एक share लेना है, दश share लेना है, सो share लेना है जो आपकी शरद्धा हो जो आपकी capacity हो उसके हिसाब से आप और dip में ज़्यादा buy करें obviously यह करें SBI पर अगले तीन महिने तक और उसके बाद भूल जाएं इसको अगले तीन साल के लिए और तीन साल के बाद अपना portfolio देखिए उसके बाद मैं आपको बता रहा हूँ मैं जो price patterns observe कर रहा हूँ और जो मैं economy को इस समय देख रहा हूँ और जो SBI के numbers रहे हैं और जो white paper भी आया था government के तरफ से मैं उन सब को जो देख रहा हूँ मुझे exactly वही time याद आ रहा जो 2003 से 2007 का phase था जिसमें SBI ने massive out performance दिखाई थी मुझे हैरानी नहीं होगी अगर अगले तीन साल में SBI का stock 2000 तक पहुँच जाए तो अब देखें ये चीज़े क्या होती है कि कहने को यहां बड़ी लगती है लेकिन कोई हरानी की बात है नहीं हम करीब तीन महीने पहले बात करते हैं तीन अच्छे महीने पहले SBI की SBI का stock जब बारा महीने तक चला नहीं था और बारा महीने में earnings उसकी 60% बढ़ गई थी 60% तो अपने आप stock आपका cheap हो गया था उसकी वज़े से अब उसमें से 30% के करीब move आ चुका है तीन महीने में पिछले तीन महीने में वो 30% का move आ चुका है मेरी खाल से अभी भी यहां काफी catch up होना है और अब finally लोगों को realize हो रहा है कि नई PSU है तो क्या हुआ बड़ा बैंक है तू बिक तो इग्नोर है और इसके लिए ये मेरी कहाल से आज समय बिक स्टॉक में भी था हमारे और मैं इसको consistently in fact आगे आने वाले कई हफतों में ये आपको मेरी बिक स्टॉक्स ये स्पोटलाइट के लिएस में देखेगा बाजार खुलने से पहले जानिये बीस चुरिंदा स्टॉक्स बैंक और आइटी इन सब पर खास ध्यान रखना चाहिए जो हर रोज आपको बनाएंगे माला माल पावर स्टॉक्स अच्छा पावर प्रदर्शन दिखाई रहे तीनों स्टॉक्स को अच्छी गबरों के चलते ग्रीब रखा है देखिए सीधा सौदा सिर्फ CNBC आवास पर वैल्यूएशन कोई सस्ते नहीं रहे परफॉर्मनस काफी स्टॉंग आया है स्माल केप और मिटकेप में तो बेटरी स्टॉंग आ गया लाज केप में भी परफॉर्मनस टॉंग है तो यहां से मार्केट को एक कंसॉलिडेशन का दर्कार है थोड़ा टाइम और प्राइस करेक्शन का दर्कार है दूसरा है जो सेक्टर्स अच्छे करेंगे जहां पर वैल्यूएशन थोड़े एक्सेस हो गए जैसे हो सकता है डिफेंस है हो सकता है थोड़े रेल्वे स्टॉक्स है वो सब में लॉंग टर्म प्रॉस्पेक्स अच्छे हैं आप देखरें के लाड़ी नंबर वन लेकर रहात है वोड़े फोन का स्टॉक आपकी स्क्रीन पर करीब 4 पसंट से जादा की तेजी स्टॉक में देखने को मिली है हम सब जानते हैं कि कंपनी ने हाली में शेहोल्ड अप्रूवल ले लिया है बोड अप्रूवल ले लिया है उस फंड रेस के लिए कुल मिलाकर 45,000 करोड कंपनी रेस करना चाहती जिसमें से 20,000 करोड लाजली एक्विटी के जरिये रेस किया जाएगा अब इसी पर moneycontrol.com पर एक रिपोर्ट आई है जो देबोर्शी चाकी ने दरसल रिपोर्ट लिखी है इनके national corporate editor और शायद यहाँ पर anchor investors की तरफ से interest आ गया है और कुछ sizable amount tie-up भी होता दिखाई दे रहा है देबोर्शी क्या details हैं आपके हाथ तो यह उन्होंने अपने lenders को बताया है इसके साथ में जो हमें समझ में आ रहा है कि इनके जो promoters हैं यह भी साथ में contribute करेंगे अधितिया बिला ग्रूप obviously वो contribute करेंगे साथ में मेरे क्याल से moda phone group PLC भी शायद इसके साथ में contribute करेंगे तो यह उन्होंने अपने lenders को बताया है इससे यह काफी positive development है अगर company के perspective से आप देखें तो कौन है यह anchor investors हमें अभी तक इसका नहीं हमें पता चलाया है इनकी identity नहीं पता चली है but company ने बताया है कि यह सारे जो investors हैं यह already tied up है और जैसे ही सारे approvals आ जाएंगे process जैसे शुरू होगा यह इस company में invest करेंगे अधे बोशी सब्डेट के लिए वाकरी में एक बड़ी खबर और एक बड़ा relief कि देखिए बातचीत तो शुरू हो गई है यह sharehold approval के लिए वो fundraise वाली इस्तिती आएगी रेकिन अभी से company कुछ anchor निवेशकों से बातचीत कर रही है और commitment आ रहा है लगबग 1 billion dollar का यानि कि उस 20,000 करोड में से 8,200 करोड तक का commitment आतावा दिखाई देगा अलग से बात यह भी चल रही है कि promoters भी participate करेंगे शायद Vodafone PLC भी participate कर सकता है इस particular fundraise में इसलिए स्टॉप में अच्छी खासी तेजी 4% ऊपर वो ट्रेड करता हुआ दिख रहा है तो यह आपकी स्क्रीन पर आया है ट्रेड चले रुचित और शिल्पा ने मेरे ख्याल में इस बीच और ट्रेज आइडेंटिफाई कर लिए है रुचित क्या जोड़ेंगे इंडर्स टावर्स में खरीदारी की सला रही तो हाय टॉप हाय बोटम सक्चर कुछ अफ्टों से बन रहा है ट्रेंड जली भी कापी स्टॉप नजर आ रहा है तो यहां पर 248 के स्टॉप लॉस से बाइंग करे तो यहां पर मुझा लगता है 900 के स्टॉप लॉस से आप यहां पर टागेट नाइंटी इसके ओपर थाउजंड के भी उपर आपको लेवल साते हो लिए तो यह फिलहाल पर मिल थाउजंड की तरफ बढ़ेगा फिलहाल आपका टागेट 970 का है और स्टॉप लॉस आपका 900 का रहेगा यह फिलहाल आपके लिए एक अपडेट आ रहा है चले आपके लिए वो सारी ट्रेंड स्क्रीन पर लेकर आते हैं हरीश ने NTPC जोड़ा 362 का टागेट 330 का स्टॉप लॉस यह कैरी कर रहे हैं गौदरिज और AB फैशन गौदरिज 25-22 के लिए AB फैशन करीब 250 के टागेट के लिए रिटर्न सबसे जादा कौन सा स्टॉप बना कर दे रहा है इसमें आपको दिखेगा गौदरिज करीब अब अगला पोटफोलियो आपके लिए आ गया है रुचित का एशन पेंट कैरी किया 2880 का टागेट टाथा स्टील जोड़ा 155 टागेट 141 स्टॉप लॉस फिर इंडिस टावर 269 टागेट और 248 का इनका स्टॉप लॉस है एशन पेंट 1% का योगदान देता हुआ टाथा अब लेकर आईएगा आप शिल्पा का पोर्टफोलियो तो सेल अभी अभी जोड़ा 135 का टागेट 123 स्टॉप लॉस और पिरमिल एंटर्प्राइज भी नया ट्रेड है 970 I think था 970 990 का टागेट 900 के आसपा स्टॉप लॉस पिरमिल अधा पसे जादा का योगदान सेल 0.31 प सेंट के रिटर्न्स और साड़े 5% तक के रिटर्न्स रुचित के हरीश माइनस 10% के रिटर्न्स पर हैं ये है आपके लिए ताजा तस्वीर खिलाडी नमबर वन की कोई भी अपडेट आएगा तो उसकी जानकारी हम आपके साथ शेर करेंगे हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स पर और अफकोस एक बजे एक रीकाप ही लेकर आएंगे मिटकाप मंत्र में ब्रेक के बाद फोकस कमार्टी मार्केट के अक्शन पर जैसे जैसे चड़ेगा चुनावी बुखार बाजार में भी चाहेगा इसका खुमार क्योंकि मार्केट और इलेक्शन दोनों में है गहरा कनेक्शन इस मौके पर चूकिएगा नहीं करना है सही स्टॉक सेलेक्शन चुनावी रण में कमाई का प्रंट मेरे साथ हर रोज सिर पूरा HDFC के साथ मर्जर हो गया और उसके बाद तो इस 17-18 बिलियन डॉलर मार्केट काप हायर है अगर आप देखें प्राइप पी एस्यू बैंक्स की मल्टिपल हायर है अब इतना भी तो नहीं हो से रहना कुछ से मिली अर चीज की कोई लिमिट हो नहीं है मैनेजमेंट हैस्टो डी ओन दे फ्रांट फूट एकांट से आप हमें बता हो जी आपको नेम चाहिए क्या आपको ग्रोथ चाहिए देव तो गाइड दवे इस अधर कंपनी गाइड अभी टेक्निकली कि SBI हमारी नंबर वान हो गई है और HDFC बैंक नंबर टू हो गई है और हम सब को होते है HDFC आप होल्डेंग बट बिकॉस अप्राइस मूवमेंट SBI नंबर वान हो गई मार्केट के आखरी डिड़ घंटे का सारा एक्शन क्लोजिंग बेल बजने से पहले कीजिए जबरदस्त कमाई भारते बाजारों में आज थोड़ी सी उठापटा दिखाई दे रहा है लेकिन अज़रे होंगी कि क्या ट्रेड आपने पकड़ना है जाने बाने एक्सपर्ट के साथ देखिए कमाई का डा पिछले दो साल से हमने PSU बैंक काफी बड़ा और वेट रखा है और वो पोजिशन हम अभी भी कंटिन्यू कर रहे हैं अलाकि स्पेसिफिक टू HDFC बैंक एक बात जरूर बता दू कि इनके वैलुएशन अभी बिलो टू टाइम हो गया पाइस टूब I think 1.8 टाइमस कुछ चल रहा है अभी है जबकि पिछले 15-20 साल का आप अगर हिस्ट्री निकाल के देखेंगे तो ऐसे वैलुएशन अभी रहे हैं तो स्टॉक में काफी वैल्यू है प्रस्क रिवाट बहुत अट्रैक्टिव है बट टैक्टिकली हमारे मॉडल पॉट्फोलियो में अभी भी हम PSU बैंक्स पर बड़ा ओर्विट बना के रखेंगे साथ में NBFC पर प्राइविट बैंक्स अभी भी हमारा अंडर्वेट है सब्सक्राइब के साथ अपनी लाइफ को करें प्लाइब की अच्छी रहेगी और इंता आरोई आरोटी प्रफाल भी आगता है और कौन से फंद्स आपके लिए हैं फाइदेमन समझे हमारे साथ एक तो ये कॉल जो हुआ मुझे लगता है उसका टाइमिंग सही था क्योंकि जिस तरह से स्टॉक में गिरावाट आई थी मैनेजमेंट और सीओ जगडिशन ने सही समय पर काफी क्लारिफिकेशन दिये लेकिन फिर भी हमें लगता है कि ये स्टॉक को यहां से बढ़ने में कुछ और वक्त लगेगा जितनी भी बाते जो जगडिशन ने की है मुझे लगता है कि आने वाले दो या तीन बड़ा बड़ा पैसा ना बने एच्डिएफी बैंक में इस समय नहीं एक बहुत बहुत आपके पास एक बहुत अच्छी ट्रेड है SBI मैं एक बाप बनाओ आपको अब यहां से आप मार्केट जहां मर्जी जाए यहां से आप एक SIP रोज SBI में करें अगले तीन महीने तक आप रोज एक शेयर लेना है दशेयर लेना है सो शेयर लेना है और तीन साल के बाद अपना पॉर्टफोलियो देखिए उसके बाद मैं आपको बता रहा हूँ मैं जो प्राइस पैटर्न्स अब्जर्व कर रहा हूँ और जो मैं एकॉनमी को इस समय देख रहा हूँ और जो एक SBI के नंबर्स रहे हैं और जो वाइट पेपर भी आया था गवर्मेंट की तरफ से मैं उन सब को जो देख रहा हूँ मुझे एक्जाक्ली वही टाइम याद आ रहा जो 2003 से 2007 का फेस था जिसमें SBI ने मैसिव आउट परफॉर्मेंस दिखाई थी मुझे हैरानी नहीं होगी अगर अगले तीन साल में SBI का स्टॉक दो हजार तक पहुँच जाए तो अब देखें ये चीज़े क्या होती है कि कहने को यहाँ बड़ी लगती है लेकिन कोई हरानी की बात है नहीं हम करीब तीन महीने पहले बात करते हैं तीन एच्छे महीने पहले SBI की कि SBI का स्टॉक जब बारा महीने तक चला नहीं था और बारा महीने में अर्निंग्स उसकी साठ पसंट बढ़ गई थी कि मैं बड़ा साठ पसंट तो अपने आप स्टॉक आपका चीप हो गया था उसकी वज़े से यह मेरी कहल से आज शवर बिग स्टॉक में भी था हमारे और मैं इसको कंसिस्टेंटली आगे आने वाले कई हफ्तों में यह आपको मेरी बिग स्टॉक से स्पोटलाइट के लिस में देखेगा बाजार खुलने से पहले जानिये बीस तुरिंदा स्टॉक्स बैंक और आई-टी उन सब पर खास ध्यान रखना चाहिए जो हर रोज आपको बनाएंगे माला-माल पावर स्टॉक्स अच्छा पावर प्रदेशन दिखाई रहे तीनों स्टॉक्स को अच्छी गबरों के चलते गरीब रखा है देखिए सीधा साउदा सिर्फ CNBC आवास पर वैल्यूएशन कोई सस्ते नहीं रहे परफॉर्मन्स काफी स्टॉंग आया है स्माल कैप और मिट कैप में तो बेतरी स्टॉंग आगया लाज कैप में भी परफॉर्मन्स स्टॉंग है तो यहां से मार्केट को एक कंसॉलिडेशन का दर्कार है थोड़ा टाइम और प्राइस करेक्शन का दर्कार है जो कि अगले लेक और राली के लिए वो उपर चासे दूसा है जो सेक्टर्स अच्छे करेंगे जहां पर वैल्यूएशन थोड़े एक्सेस होगे जैसे हो सकता है डिफेंस है हो सकता है थोड़े रिल्वे स्टॉक्स है वो सब में लॉंग टर्म प्रास्पेक्स अच्छे हैं जब जैसे आप बच्चों के साथ बैठना शुरू करते चाहे वो प्री स्कूल में क्यों ना हो आज बहुत साले ऐसे दिए गेम्स अविलेबल है वुदिन ब्लॉक्स अविलेबल है बोर्ट गेम्स अविलेबल है जिनके थूँ आप बच्चों में फिनांस रिलेटेड बाते दिमांग भी डाल सकते हैं जैसे की यूँन जिम्पल जो जार्गन से फिनांशिल वर्ट नमस्कार मैं हूँ दिपाली राना आप देख रहे हैं गोल्ड स्पॉट और बात करेंगे सोने की जहां पर चमक का भढ़ती हुए दिखाई दे रही है एक मेने के उपरी सरुपर कर रहा है कारूबार क्या है ने ट्रिगर्स क्या बन रहे है नई रेंच मौका है या फिर नहीं सब पर करेंगे फोकस बात करेंगे food grains की क्योंकि सरकार के नए estimates के मताबिक इस साल food grain का जो production है वो 6% कम रह सकता है क्या है नए numbers क्या अंदाजा है क्या कह रहे हैं आफ्रे इसका भी करेंगे analysis और बात करेंगे spices की जहां पर हल्दी का रंग specially लाल होता हुआ देखाई दे रहे हैं क्योंकि एक आउट performance हल्दी में लगातार हम देख रहे हैं हमारे साथ हैं इंडियन बुलियन एंजिवलाज असोसियेशन के सेक्रेटी सुरेंदर मैता कुवर्जी गूर्प के डिरेक्टर अवीदुरा Emirates NBD के डाक्टर दोक्र दमेश भाटे भी हमारे साथ बने हुए हैं और ब्रेक के बाद हमारे साथ आगे मौचुत रहेंगे इंडियन चेंबर और फूड और अगरिकल्चर के चेर्में डॉक्र एमजे खान आप सभी का स्वागत है शो में शुरुआत कर लेते हैं सोने के साथ जहां पर इंटरनाशनल मार्केट्स में भी भाव एक महिने के उपरी सरुपा ट्रेड करते हुए दिखाई दे रहे हैं दो हजार पचास जॉलर के आसपास प्राइस है यूएस का इंफलेशन डेटा जो रिसेंटली आया वो इन लाइन विद एक्सपेक्टेशन रहा साथ ही जो परसनल कंजम्शन एक्सपेंडीचर का इंडेक्स है वो भी 0.3% बढ़कर जैनवरी में आया है तो ये कुछ तमाम ट्रिगर्स जिसकी वजह से प्राइसे में हमने थोड़े से इंचप होते हुए देखे हैं हाला कि अभी भी जो नज़रे ठीकी हुई है वो फेडरल रिजर्व ओफिशल्स पर ठीकी हुई है कुछ और क्यूज उनसे मिले इंट्रेस्ट कट को लेकर लेकर लेकिन रीसेंट डेवलोपमेंट्स वर्नामेंटल्स कैसे दिखाई देरे इस पर करते हैं बाची सुदेंद मैता मासद बने हुए हैं नमस्कार सुआगे थे आपका तो पहले तो बताइए कैसे देखने आप फिलाल गोल्ड को रेंजबांट ट्रेडिंग हमने कंसिस्टेंटली देखी है ल लेकिन यदि आप देखें तो गोल्ड ने एक 2052 डॉलर तक स्पाट मार्केट में उपरी स्टर को छुआ लेकिन उसके बाद में आज सुगह से अगर आप देखें तो यह उसको स्रस्टेन नहीं कर पा रहा है यदि आप कल की स्थिति देखें तो डॉलर इंडेक्स में कल को ही गिरावट नहीं आई गिरावट आई लेकिन वह भी आल्मॉस्ट आल्मॉस्ट आज रिकवर हो चुकी है तो मुझे लगता है कि गोल्ड को यदि यहां से बड़ा ट्रिगर चाहिए या जो उमीद फैड कट के इंट्रेस्टेट से चाहिए वह अभी भी मिल नहीं रही है 2062 डॉलर के उपर ही यदि गोल्ड स्पॉट मार्केट में क्रॉस करता है उसके उपर जाता है तो ही यहां पर बड़ी तेजी बनेगी गोल्ड में वरना वापस हम गोल्ड को लगपक 24-48 घंटे के अंदर जहां से शुरू हुआ था 2033 डॉलर 30 डॉलर के आसपास हम वापस देख सकते हैं तो मुझे लगता है कि अभी भी जैसे आपने भी आती फेट के जो क्लूज है वो क्या इंट्रेस्ट को जून में घटाने के लिए काफी है इस पर एक डिवेट अभी भी बना हुआ है और जब तक यह एक असमंजस किस्तिती बनी हुई है तब तक गोल्ड के की तरफ वर्स के सेनारियों में कहां तक आप गोल्ड जाता हुआ दिख रहे हैं उपर की तरफ कॉन से लेवल इंपोर्टन रहेंगे नहीं तेजी के परस्पेक्टिव से उपर की तरफ जैसे मैंने का 2062 डॉलर से बहुत बड़ा रेजिस्टेंस लेवल है इसके उपर जात तक कि क्लियर क्ल्यूज नहीं आ जाते की इंटरस्टेंट करताने वाला है साथ की साथ हमें कुछ नंबर सीटीएफ के भी देखने पड़ेंगे इटीएफ में पिछले तीन-चार महिनों से लगातार इटीएफ में से विड्रॉल हो रहे हैं तो कहीं गोल्ड में बहुत दिन में देखे हैं कि कुछ एराक एरान देसी कंट्रियों ने कुछ अपने रिजर्व में गोल्ड को लेकर इजाफा किया है लेकिन एटीएफ की बाइंग और दूसरे बड़ी कंट्री की सेंटरल बाइंग के बाइंग गोल्ड के प्राइसेज को बढ़ाने के लिए बहु आप तो यह भी अंदाजा लगाया जा रहा है कि शायद लेटर इस एयर हो तो अगर हम थोड़ा सा ब्रॉडर परस्पेक्टिव ले पहले अंदाजा यह था कि शाद चेकंड हाफ गोल्ड प्राइसे के मुवमेंट के सबसे बहतर रह सकता है फर्स हाफ इस तरीके से रिंज कर दिया कि हम तीन बार रेट कट करेंगे उसके बाद वह मार्च का रेट करके उन्होंने में किया में से जून किया और अभी यह कोई तैनी आपने बिल्पल सही का कि यदि यह यदि शिफ्ट होता है रेट कर और तो और भी ज्यादा जो है गोल्ड के उपर दबाव बना र प्रिफ्टी डालर की जो हल्चल होती है वो एक बहुती नॉर्मल हल्चल है डालर इंडेक्स के अंदर तो मुझे लगता है कि यदि यह जून से और भी आजे शिफ्ट होता है तो गोल्ड प्राइसेस में गिरावट आने की संभावना है लेकिन मुझे इंस्टिल अप्ट हुआ हे लेकी इसे पहले दांवाव की नुट के लिए तो जो जूलाइय के बासे बहतर पुरेड रह सकता है गोल के लिए लेकिन उससे पहले प्राइस में हल्के हो सकते हैं शूक्राइ मिंशूर मेता अपने देने के लिए धर्मेश भाटिया रवीदियोरभी हमाँ साथ बने हुए है धर्मेश विकली पहले तो आपकी ट्रेटिंग स्ट्राटरजीज क्या रहा है गोल सिल्वर दोनों पर इंग लेवल से अगर अगर आप गोल्ड की बात करें तो मैं गोल्ड में काफी ओवर्वार पूजि और डाउंसाइड एक्सेट करें के 62-300, 62-250 के लेवल फिर से आपको देखने मिल सकते हैं अंतराश्टर मार्केट में भी स्कीमित जायरा है 2020-2050 के दायरे में रहा है काफी सुष ट्रेड है फंडमेंटली इंट्रेसेट के कारण मार्केट में तेजी रिखने मिल रही है बट बहराल अगर आप देखे तो ETF बाइंग स्पॉट बाइंग मार्केट भी इतनी हो ने रही है इतनी उसलिस तरो पर तो मैं सला दूँगा इंट्राडे और स्पेकुलेटर्स यहां पर ब्र ओके तो यहां पर स्ट्राटेजी आपको बताए गई है फिलाल प्राइसे 62,537 पर ट्रेड करते हुए एनरजी पैक पर पर ग्राय लेंगे लेंगे उससे पहले क्विकली एक एक इक्विटी मार्केट से अबडेट आपको बता देते हैं निफ्टी ओल्टाम हाइस के और एक्स्टेंट होते हुए दिखाए दी है लेकिन बात करेंगे अब कच्छे तेल की और धरमेश एक रहा है आपकी क्रूड ऑईल पर भी यहां पर हमने जो बेस है कच्छे तेल का वह उपर की तरफ शिफ्ट होते हुए देखा है और अब कंसिस्टेंटली 81, 82, 83 डॉलर् पर की तरफ 85 डॉलर्स की रेंज में ट्रेड होते हुए देखा है तो रेंज थोड़ी ऊपर की तरफ शिफ्ट जरूर हुई है लेकिन फिराल जो फंडमेंटल से वह आप कैसे रीट कर रहे हैं और ट्रेडिंग स्ट्राइजीज क्या है अंधिक कच्छे दिल की बात के अध कर सकते हैं तो मैं रेकमेंट करूंगा यहां पर बिक्वाली करके चल सकते हैं यहां पर बेच के चलिए डाउंसाइग 6300-6200 के स्टर देखने मिल सकते 6600 का स्टॉप लाउस रहेगा कि चलिए रही ट्रेडिंग स्ट्राइजीज आपके लिए कच्छे तेल पर उक्रेसी के साथ एक ब्रेक के लिए ब्रेक बात करेंगे रवीद्युरा धरमिश भाटी हमारे साथ मौजूद है लेकिन साथ ही बात करेंगे इन्डियन चेमबर ओफ फूर और अग्रिकल्चर के जेर्मन दॉक्र एम जे कांथ से तल्दा पसाथ एक शुड़ सब्रेक के बाद मौग्या स्टीन प्रेसंट्स मजबूत स्टॉक्स अथ देए जैसे जैसे चड़ेगा चुनावी बुखार बाजार में भी चाहेगा इसका खुमार क्योंकि मार्केट और इलेक्शन दोनों में है गहरा कनेक्शन इस मौके पर चूकिएगा नहीं करना है सही स्टॉक सेलेक्शन चुनावी रण में कमाई का प्रंट मेरे साथ हर रोज सिर्फ सीन विसी आवास पर पूरा HDFC के साथ मर्जर हो गया और उसके बाद तो 17-18 बिलियन डॉलर मार्केट काप हायर है अगर आप देखिए प्राइप पी एस्यू बैंक्स की मल्टिपल हायर है अब इतना भी तो नहीं हो सिर्फ रहना कुछ से मिली हर चीज की कोई लिमिट होनी चाहिए मैनेजमेंट हैस तू दी ओन दे फ्रांट फूट देकांट से आप हमें बताओ जी आपको नेम चाहिए क्या आपको ग्रोथ चाहिए देव तो गाइड देवे इस अधर कंपनी गाइड अभी टेक्निकली कि SBI हमारी नंबर वान हो गई है और HDFC बैंक नंबर टू हो गई है और हम सब को होते हैं HDFC आप होल्डिंग बट बिकॉस अप्राइस मूवमेंट SBI नंबर वान हो गई मार्केट के आखरी डिड़ घंटे का सारा एक्शन फैट के मिनट सागर डबिश आ गए तो एक मार्केट को बहुत बढ़ा ट्रिगर मिलेगा एक अच्छा सपोर्ट मिलेगा क्लोसिं बेल बजने से पहले कीजिए जबरदस्त कमाई पहरते बाजारों में आज फोड़ी सी उठापटा दिखाई दे रहा है लेकिन अज़रे होंगी कि क्या ट्रेड आपने पकड़ना है पिछले दो साल से हमने PSU बैंक काफी बड़ा और वेट रखा है और वो पोजिशन हम अभी भी कंटिन्यू कर रहे है अलाकि specific to HDFC bank एक बात जरूर बता दू कि इनके वालुएशन अभी बिलो टू टाइम हो गया I think 1.8 टाइमस कुछ चल रहा है अभी है जबकि पिछले 15-20 साल का अप अगर हिस्ट्री निकाल के देखेंगे तो ऐसे वालुएशन अग नहीं रहे है So stock में काफी value है, risk reward बहुत attractive है But tactically हमारे model portfolio में अभी भी हम PSU banks पर बड़ा ओर्वेट बना के रखेंगे साथ में NBFC पर, private banks अभी भी हमारा underweight है Mutual funds के साथ अपनी life को करें प्लाएं और कौन साथ आपके लिए हैं फाइदेमन समझे हमारे साथ एक तो ये call जो हुआ, मुझे लगता है उसका टाइमिंग सही था क्योंकि जिस तरह से stock में गिरावाट आई थी Management और CEO जो गिशन ने सही समय पर काफी clarifications दिये लेकिन फिर भी हमें लगता है कि ये stock को यहां से बढ़ने में कुछ और वक्त लगे गा, जितनी भी बाते जो जगदीशन ने की है मुझे लगता है कि आने वाले दो या तीन quarter तक investors और market will observe कि ये जो आप बोल रहे हो, हो रहा है कि नहीं हो रहा है इसकी वज़े से मुझे लगता है कि यहां से शायद बड़ा पैसा ना बने एजडिएफसी बैंक में इस समयना एक बहुत आपके पास एक बहुत अच्छी ट्रेड है SBI, मैं एक बाप बता हूँ आपको, आप यहां से आप market जहां मरजी जाए यहां से आप एक SIP रोज SBI में करें अगले तीन महिने तक, अगले तीन महिने तक आप रोज मतलब एक share लेना है, दश share लेना है, सो share लेना है, जो आपकी श्रद्धा हो, जो आपकी capacity हो, उसके हिसाब से आप और dip में ज़्यादा buy करें, obviously यह करें SBI पर अगले तीन महिने तक, और उसके बाद भूल जाएं इसको अगले तीन साल के लिए, और तीन साल के बाद अपना portfolio देखिए उसके बाद, मैं आपको बता रहा हूँ, मैं जो price patterns observe कर रहा हूँ ना, जो मैं economy को इस समय देख रहा हूँ, जो SBI के numbers रहे हैं, जो वो white paper भी आया था government के तरफ से, मैं उन सब को जो देख रहा हूँ ना, मुझे exactly वही time याद आ रहा, जो 2003 से 2007 का phase था, जिसमें SBI ने massive out performance दिखाई थी, मुझे हैरानी नहीं होगी अगर अगले तीन साल में SBI का stock 2000 तक पहुँच जाए तो, अब देखिए ये चीज़े क्या होती है, कि कहने को यहां बड़ी लगती है, लेकिन कोई हरानी की बात है नहीं, हम करीब तीन महीने पहले बात करते हैं, तीन अच्छे महीने पहले, SBI की, कि SBI का stock जब बारा महीने तक चला नहीं था, और बारा महीने में earnings उसकी 60% बढ़ गई थी, कि मैं बहुत, 60% तो अपने आप stock आपका cheap हो गया था उसकी वज़े से, अब उसमें से 30% के करीब move आ चुका है, तीन महीने में, पिछले तीन महीने में वो 30% का move आ चुका है, मेरी ख्याल से अभी भी यहां काफी catch up होना है, और अब finally लोगों को realize हो रहा है कि, नहीं, PSU है तो क्या हुआ, बड़ा bank है, too big to ignore है, और इसके लिए, ये मेरी ख्याल से आज चुक में भी था हमारे, और मैं इसको consistently, in fact, आगे आने वाले कई हफ्तों में Markets पर नज़रा लेंगे और Nifty all-time high से सिफ 15-17 अंक दूर है, लेकिन 106 already all-time highs लगा चुका है, bank Nifty पौने 2% उपर है और ज़ुरदार participation, metals, energy और Nifty bank की तरफ से markets में आते हुए दिखाए देरा, अनुझ भी मारा सथ मौजूद है, अनुझ, in fact, mid caps में ज़े profit taking आती है, तो एक Nervousness retail investors के मन में आती है, लेकिन उस Nervousness को Nifty या Sensex तो oblige करते हुए दिखाए नहीं दे रहे हैं, कैसे देखें इस तरीके के momentum को जब आगे election हूँ, already markets record highs पर trade कर रहे हूँ, बिल्कुल अनुझ आज मैं सुबह जो चर्चा भी कर रहा था कि एक आज ही शायद all-time high आपको द consolidation होता रहेगा, लेकिन उससे डरना नहीं है basically, ये market अब तियार है, वो 23456 का जो हमारा एक Nifty का एक view है, कि मार्च की मार्च में शायद आपको देखने को मिलेगा, आज की तेजी का कारण समझे, आज की तेजी का कारण है बहुत simple, जो GDP की आज शांदार आकडे आये थे, उ और एक 8% की economy की growth, उसमें आप जूर देजे 5% inflation, उसमें जूर देजे आप dividend yield, तो earnings growth और सब को जूर देजे 15-16% की compounding बनती है market की, और ये market इसी चीज़ को आगे assume कर रहा है, और एक चीज़ आपने सही बोली, कि mid cap में थोड़ी nervousness रही है, लेकिन large cap एक्दम stable रहे हैं, और एक market ने और चीज़ की, दो दिन में, sorry, दो हफते में, दो बार market ने 20-day exponential moving average को test किया, इंटर दे में break किया, लेकिन closing में break नहीं किया, तो बहुत weak hands को market ने एक तरीके से बाहर निकाला, और उसके बाद ये all-time high आया sensex बर, और जल्दी आप nifty पर भी all-time high देखेंगे, तो एक बहुत ही common question, जो हर किसी viewer के मन में समय होगा, और investor के मन में, कि अब करें क्या market में, profits लें, profits को hold करें, या पर एक relook करने का time है, अपनी investments को, कहां अपनी investment की हुई है, क्योंकि confusion ये है, कि valuations के हिसाप से stocks को देखें, और उनकी price performance के हिसाप से stocks को देखें, लेकि मेरा मानन तो यह दिपाले कि nifty ETFs या bank nifty ETF या अगर index की ETFs है, तो उनको आपको छेड़ना भी नहीं है, बिल्कुल भी, उनमें तो आपको हमेशा बने रहना, यह तो मतलब अगले 20 साल की market है, यह तो अगले 20 साल की bull market है, तो उसमें तो बिल्कुल आपको, हमारा एक concept है, dip and sip, कि अप यह दिखा रहा होता है कि शायद कुछ broader market में profit taking हारी है, यह से mid cap में आई थी पिछले हफते, एक पिछले हफते एक view लिया था कि mid cap में, कुछ mid cap में selectively आप चाहें तो profit booking कर सकते हैं, वो अलग चीज है, लेकिन large cap में तो मुझे लग रहा है अभी भी यहां काफी space है, और ए बैंक Nifty ने एक अच्छा move दिखाया, और election का साल है यह और इसी महीने election announce हो जाएंगे, normally, normally banks outperform करते हैं, election month की announcement से पहले, तो इसके लिए, यह जैसे आट सो पॉंट उपर है, मुझे लग रहा है, वो 400-500 पॉंट intraday में possible है, बैंक Nifty में, और एक चीज मार्केट तयार है, न support लिया और वापस उपर आ गया, अब 2400-2500 मेरे खाल से अगला resistance बनेगा Nifty पर, अच्छा अनुच क्विकली एक चीज और, आपने consistently जब भी बातचीत हुई है, market जब all time highs पर आये हैं, तो यह conversation हमेशा हुआ है, कि अब शायद large caps पर ध्यान देना है, mid caps के comparison में, mid caps में collaborate करने की ज़ुरत है, तो again उसी theme के साथ stick करना चाहिए, दूसरी चीज यह मान के चलें कि अभी प्री election rally है, जो sustain करेगी markets में, बिल्कुल, तो दिखे, दोनों सवालों का जवाब दे देता हूं, पहले दूसरे सवाल का जवाब दे देता हूं, 100% यह प्री election rally है, और यह rally के शुडवात हुई थी जब state assembly election के outcome आये थे, हमने उस दिन से बात की थी, कि यहां से अब एक बड़ा move आपको market में दिखेगा, और 23-24,000 तक के view मैंने लिया था, कि पहला vote पढ़ने से पहले आपको वो दिख जाएगा, क्योंकि market अब fully pricing कर चुका है, मोधी 3.0, कोई आशंक है, लेकिन 23-500 तो ही हाँ पर, अब आपने बात की large cap और mid cap और मेरा comfort large cap में ज्यादा इसलिए है क्योंकि large cap में वाल्यूवेशन comfort काफी है compared to mid caps, जैसे हम कल भी डिसकस कर रहे थे निले शा के साथ कि mid cap, small cap, micro cap के valuations काफी हाई हो गए है, comparatively large cap में वाल्यूवेशन comfort ज्यादा ह यह नहीं है कि आपको lock, stock and barrel सारे mid-cap बेच देने, mid-caps में भी बीच-बीच में profit booking आती है, उसका mid-cap भी चलते हैं, तो ऐसा नहीं है कि मैं यह कॉल ले रहा हूँ कि नहीं, आप अपना mid-cap portfolio जिरो कर देजिए, mid-caps में भी जैसमें ने का था कि 3-4 category है, एक category है, जो अच्छे stocks, अभी भी valuation comfort में हैं, उनमें बने रही है, कोई दिकत नहीं है, प्रॉफिट कहां बुक करना, जहां अच्छे stocks या तो बहुत ज़्यादा महंगे हो गए हैं, या खराब stocks जो बहुत ज़्यादा चल गए हैं, उन दो cases में profit बुक करिए, लेकिन across the board profit बुक करने का उस से में भी call नहीं था, और थोड़ा समय एक बार देख रहा था कि क्या nifty ने लगाया कि नहीं all time high, I think 22.297 के करीब का all time high है, 22.296.85 तक गए हम, 22.297.5 है वो all time high दिपाली, मेरे कहाल से लगना चाहिए, और बड़ी बात यह है कि all time high तो ख़र लगेगा, लेकिन एक चीज़ और समझ लीजे, हम अपने lifetime में काफी lifetime highs देखेंगे, हम मेरे कहाल से उस blessed generation में हैं, जिसमें market इस समय एक इतिहास की सबसे बड़ी bull market में से जा रहा है, और हम सबको उसमें पार्टिस्मेट करना चाहिए, इन्वेस्मेंट्स के थुरू, और कुछ नहीं तो mutual funds, ETF, इनके थुरू, क्योंकि यह एक wealth generation का एक once in a lifetime opportunity है, और देखें किस तरीके के moves आ रहे हैं, कुछ और stocks देखिए, एक बार KOTEC महिंदरा बैंक देखिए, एक बार HDFC बैंक देखिए, यह सब के सब इसमें शांदार मोमेंटा मारा है, जड़ने के mood में है, और एक और चीज में अड़ करना चाहरा था, इसमें, बैंक निफ्टी की जिसमें बात की थी, कि बैंक निफ्टी शायद अगली rally को lead करें, वैसे भी बैंक निफ्टी में अभी भी distance है निपाली compared to previous all time high, लेकिन थोड़ा सा एक एक आज टॉक का और पुछ चाहिए डिपाली all time high, निफ्टी में भी लगाने के लिए, बिलकुल, तो बैंक निफ्टी पर का participation ज़रूरी भी है, और वो pull फिलहाल तो आते वे दिखाई दे भी रहा है, further देखना होगा, लेकिन अनुज एक चीज़ और है, बहुत सारी themes हैं, जिन्होंने role play किया है इस तेजी में, उसमें autos भी रहे हैं, अब निफ्टी ने भी all time high लगा दिया, और अब हम उसके ऊपर टिक रहे हैं, बाइस तीन सो के ऊपर जाने के तैयारी हो रही है, आज सुबह फीलिंग आ रही थी है, बात कर रहे थे, मैं और नीरज जी कि आज all time high लगेगा market में, जी हैं, आप सवाल पूछ रहे थी, autos, मेरे खाल से सारी domestic themes देपाली, not just autos, सारी domestic themes अच्छा करेंगी, वैसे ही ये महिना भी domestic themes का है, मार्च का महिना है, election से जज़ पहले का महिना है, तो उसमें नॉर्मली ये सब themes आउट परफर्म करती हैं, लेकिन बहुत ही शान्दार, historic, record day market के लिए, और मैं एक चीज़ कह रहा था, मैं थोड़ा सा अपने आपको इस चीज़ के लिए एक lucky मानता हूं, कि हमेशा जब भी all time high होता है, मैं मतलब छुट्टी पर नहीं होता हूं, मैं होता हूं office में, तो ये पिछले 10-15 साथ से जो मेरा एक रहा है, तो ये भी मुझे कई बार, मतलब अपने आपको मैं lucky फिल करता हूं, तो आज all time high नियो market के लिए फिर से एक बार. अनुश वो लेवल्स आपस से रिपीट कर दीजिए, जो आपने consistently maintain किये हैं, despite nervousness है, markets में थोड़ी बद profit taking आई है, तो निफ्टी पर कौन से लेवल्स है वो? वो 23456 है दिपाली, वो लेवल, और इसमें कहीं लोग कहते हैं कि ये कोई formula थोड़ना होता है, ये, obviously, ये सब हम सभी जानते हैं कि लेकिन क्या होता है कि अब आप 23500 कहें या उसको 23600 कहें तो थोड़ा सा इंट्रेस्टिंग थीम बैच जाती है 23456, इसके लिए हमने वो लेवल लिया था, और वो लेवल अमने लिया था जब निफ्टी 21,000 पर था, तब हमने बात की थी इस लेवल की 23456 की, और मैं उस पर अभी भी कायम हूँ, और बीच-बीच में, obviously, जैसे लास्ट वीक हुआ था ना, ऐसे भी टाइम आएगा जिसमें बीच-बीच मार्केट आपको बाहर निकालेगा, एक आद बार 20 देमा को वापस टेस करेगा, फिर लगेगा कि नहीं मार नहीं है, एक रिटेल इन्वेस्टर के लिए इस समय, जहां आपको एतने बड़ी तेजी दिख रही है, अगले 10-15 साल में, 23456 तो एक माइल स्टोन है, फाइनल जर्नी नहीं है, फाइनल जर्नी तो निफ्टी में तीन या चार लाग की है, चलिए, एक काम करते हैं, देवि अब चार मिनट बाकी है, आफ्टर नून में तो गुड मॉनिंगी भोलूगा, लेकिन बहुषांदर मॉर्निंग मार्केट के लिए, अल्ल ताम हाई, अब आपका क्या बन रहा है? अनुज, बॉर्निंग, हरोज खुशी होती है एक बार, कि जबी-जबी मार्केट में हाई बनाता है, तो अब उचको सालिबेट कर देते हैं, वेल, आइगेस आचका जो पाकी सी परिशन है, मार्केट केंडर, वो सब हैविवेट स्टॉपता है, और आपकी राइट फुली मार्य अपनिडे, जसे आचके मार्य है थारारे एक बार, कि उचको सालिबेट कर देएttर, मेर्केट मिर्ला कोणे यौन इन। और इन टहरा प्लेटने लिए णती हैं एप सब्सक्राइब साप्ड जाओत मिया प्रीज चाहिए, कि इत्वर के जो फंड है पूल फंड है, फूल है एट्या पूल के एक उसक आप fourर प्सटीज के लिए एक कर्के लिएफार प्रीजा प्लेटने के लिए सब्सक्राइब से प ज़िए पर पॉजिटिव रहूंगा दो-सीन चीज के लिए एक तो फंडमेंटल रख एकोनोमी रिमेंस एकोनोमी रिमेंस एकोनोमी रिमेंस एकोनोमी रिमेंस एकोनोमी का जो ग्रोथ हाया है डिडिप का दो इक शर्काइज मैंनी, I feel that I think on a steady level, I think it could be 7-7.5% के बिच में GDP growth stable रहेगा, इसा मेना मानना है. So all in all put together, I think we can look ahead with a good time from the point of view of some of the better qualities of participating in this rally. So enjoy करते हैं, I think definitely enjoy करना चाहिए. कल तब हैजिंग प्रेशर था, मर्केट एक्स्पाइडी के अंदर, I think so that expiry days का प्रेशर भी निकोल चुका है. So one can look forward to the entire month of March with a positive expectation. बिल्कुल, बात-बहु शुक्रिया, Devin जी, इस अपने क्विक टेक के लिए, बिल्कुल जैसा दिपाली, Devin भाई भी क्या रहे हैं, बिल्कुल, तो पहली बार निफ्टी अब 22-300 के पार कारूबार करते हुए, नए रिकॉर्ड हाइस बनते हुए, देखें है, S&S अलड़ी रिकॉर्ड हाइस लगा चुका था, और अब जैसे अनुज ने भी मेंशन किया, कि अब नजरे रहेंगी निफ्टी बैंक पर, के साथ रहा ही है, लेकि निफ्टी बैंक के लावा, मेटल्स का भी पार्टिसिपेशन रहा है, मेटल इंडिक्स भी अगर आप देखेंगे, तो पहुने 3% उपर फिलाल कारूबार करते हुए, दिखाई दे रहा है, तो बाजार नए रिकॉर्ड हाइस पर आज के सेशन में कारूबार करते हुए, और इन फैक्ट एक अच्छा मोमेंटम मार्केट ने बिल्डप होते हुए, रुकने ऐसी के साथ एक ब्रेक के लिए, ठैंक यू एनो, चुमें आने के लिए और क्विकली अपने वीउस हम आप करने के लिए, मार्केट पर एक ब्रेक, ब्रेक उस पर बाजार में भी चायेगा इसका खुमार, क्योंकि मार्केट और इलेक्शन दोनों में है गहरा कनेक्शन, इस मौके पर चूकिएगा नहीं, करना है सही स्टॉक सेलेक्शन, चुनावी रण में कमाई का प्रंट, मेरे साथ हर रोज सिर्फ सीन्विसी आवास पर, पूरा HDFC के साथ मर्जर हो गया और उसके बाद तो 17-18 बिलियन डॉलर, I forget the exact numbers, 18 बिलियन डॉलर मार्केट काप हायर है, अगर आप देखिए, PSU बैंक्स की मल्टिपल हायर है, अब इतना भी तो नहीं हो सेब्रेना कुछ से मिल, हर चीज की कोई लिमिट होनी चाहिए, management has to be on the front foot, they can't say, आप हमें बता हो जी, आपको name चाहिए, क्या आपको growth चाहिए, they have to guide the way these other companies guide, अभी technically SBI हमारी number one holding हो गई है, और HDFC bank number two हो गई है, और हम सब को होते है, HDFCs are top holding, but because of price movement, SBI number one हो गई. के मिनट सागर डबिश आगे, तो एक market को बहुत बरा trigger मिलेगा, एक अच्छा support मिलेगा. Closing bail बजने से पहले कीजिए, जबरदस्त कमाई. भारते बाजारों में आज पोड़ी सी उठापटग दिखाई दे रहा है, लेकिन अज़रे होंगी कि क्या trade आपने पकड़ना है. Decisive वक्त है कि आप अपने profits to cash में convert कर रहे हैं. जाने बाने experts के साथ. मुझे रगता है ये tip को एक buying opportunity की तरह देखना चाहिए. देखिए कमाई काड़ा. प्रिस्क रिवार्ड बहुत अट्रेक्टिव हैं. बट टैक्टिकली हमारे model portfolio में अभी भी हम PSU banks पे बड़ा ओर्विट बना के रखे हैं. साथ में NBFC पे. Private banks अभी हमारा underweight है. स्वादा अब आपता फायदेबंद funds में. mutual funds के साथ अपनी life को करें प्लाइ. इस बढ़ाएक ऑच्छी रहेगी और इंता ROC profile भी आगता है. यह सी कैटेगरी है जिसमें large cap, mid cap, small cap में हरे के और अच्जमीटिय में अच्छी है. एक तो ये कॉल जो हुआ, मुझे लगता है उसका टाइमिंग सही था, क्योंकि जिस तरह से स्टॉक में गिरावाट आही थी, मैनेजमेंट और सी यो जग्दीशन ने सही समय पर काफी क्लारिफिकेशन दिये, लेकिन फिर भी हमें लगता है कि ये स्टॉक को यहां से बढ़ने में कुछ और वक्त लगेगा, जितनी भी बाते जो जग्दीशन ने की है, मुझे रबता है कि आने वाले दो या तीन प्वाटर तक इन्वेस्टर्स और मार्केट विल अब्जर्व कि ये जो आप बोल रहे हो, हो रहा है कि नहीं हो रहा है। इसकी वज़े से मुझे रबता है कि यहां से शायद बड़ा पैसा ना बने है एज़्डी एफसी बैंक में। इस समय ना एक बहुत आपके पास एक बहुत अच्छी ट्रेड है, SBI. मैं एक बाप बनाओ आपको अब यहां से आप, मार्केट जहां मर्जी जाए, यहां से आप एक SIP रोज SBI में करें, अगले तीन महिने तक, अगले तीन महिने तक आप रोज, मतलब एक शेर लेना है, 10 शेर लेना है, 100 शेर लेना है, जो आपकी श्रद्धा हो, जो आपकी केपैसिटी हो, उसके हिसाब से आप, और डिप में ज़्यादा बाइक करें, यह करें SBI पर, अगले तीन महिने तक, और उसके बाद भूल जाएं इसको, अगले तीन साल के लिए, और तीन साल के बाद पॉर्टफोलियो देखिए उसके बाद, मैं आपको बता रहा हूँ, मैं जो प्राइस पैटर्न्स अब्जर्व कर रहा हूँ ना, जो मैं एकॉनमी को इस समय देख रहा हूँ, जो एक SBI के नंबर्स रहे हैं, जो वो वाइट पेपर भी आया था, गवर्मेंट के तरफ से, मैं उन सब को जो देख रहा हूँ ना, मुझे एक्जाक्ली वही टाइम याद आ रहा, जो 2003 से 2007 का फेस था, जिसमें SBI ने मैसिव आउट परफॉर्मेंस दिखाई थी, मुझे हैरानी नहीं होगी अगर अगले तीन साल में SBI का स्टॉक 2000 तक पहुँच जाए तो, अब चला नहीं था, और 12 महिने में अर्निंग्स उसकी 60% बढ़ गई थी, 60% तो अपने आप स्टॉक आपका चीप हो गया था, उसकी वज़े से, अब उसमें से 30% नमश्कार, फ्यूचर रिश्पेश पे हम सभी का स्वागत है, मैं हूँ सुमेत और इस हफते का 82nd लास्ट सेशन और आखरी फुल सेशन कह लिए फ्राइडे का दिन, जबकि अपने नए रिकॉर्ड सरों पर निफ्टी अभी काम काच करता हुआ, अब नए रिकॉर्ड सरों पर निफ्टी सेंसेक्स काम काच करते हुआ आपको दिखाई पड़ेंगे, एक बढ़िया तेजी बादारों के अंदर बनी हुई है, और निफ्टी बैंक करीब-करीब 1.5% उपर है, तो आज की ड्राइविंग सीट पर निफ्टी बैंक करीब 700- इस नई सीरीज में काम काच होता हुआ दिखाई पड़ रहा है, ब्राडर मारकेट्स में, मिड कैप, स्माल कैप उतना स्ट्रॉंग नहीं, जितना स्ट्रॉंग फ्रेंट लाइन इंडेक्स है, लेकिन वहाँ पर भी खरदारी देखने को मिल रही है, करीब-करीब आधा पर दिखाई पड़ रही है, लेकिन अदर्वाइस मारकेट के अंदर जो स्ट्रेंथ है, वो जरूर बरकरार दिखाई पड़ रही है, आज कॉंट्रिबूशन में, बैंक्स में, आईसे से बैंक आ गया, पचास नगोगा कॉंट्रिबूशन, रिलाइंस, चौते संगोगा कॉं हम सीदे बाचीत करते हैं, और उनकी रहा रेंडीती लेते हैं, इंडेक्स को लेकर भी, शिवांगी मैं नमस्कार, स्वागा दवाकर कम में, पहले तो मारकेट्स का निया ओल टाइम हाई हिट हुआ, कॉंक्राचुलेशन उसके लिए भी, और अब इस सेजी के बाद, क्या देखर आप सीरीज, क्या करना जी इंडेक्स में? काफी अच्छा पुलबाक मूफ देखने को मिला है, especially in the last hour, जो के एक इंडेकेशन था कि आज जो है वो अच्छा काफी पॉजिटिव रहने वाला है, और अगर हम सीरीज की बात करें, तो यहां पर हमने देखा है कि अच्छी रोलोवर हुई है, in line with the quarterly averages, करीबन 80% का रोलो है, इंडिया विक्ष्चो है, वो कूल ओफ होते वे दिखरा है, विच इस पॉजिटिव, बैंक निफ्टी में हमने थोड़े बहुत शॉट कवरिंग देखे है, 30% open interest reduction हुआ है शॉट साइड में, जो की एक अच्छा fresh leg of rally के लिए प्रिपेर कर रहा है, बैंकिंग इंडेक हम जरूर है, पर overall short covering move जो है, वो lead करेगा, banking index को आगे perform करने के लिए, trading perspective से अगर हम बात करें तो हम, you know, next level 22,450 तक के लिए expect कर रहे हैं index में, और 22,222 एक crucial level रहेगा, उसके उपर hold करने से strength जो है, वो बलकरार रहेगी, 22,050 के एक support को हम ध्यान रखे, for any small declines, और buying करते रहे दूसरी और अगर हम bank nifty की levels की बात कर रहे हैं तो heavy weights काफी अची तरह से इस index को, you know, aid कर रहे हैं और अपने lower highs, lower lows formation को negation भी किया है, index ने 50 exponential moving average के अब ऊपर काफी अची तरह से strongly ख़़ा है index, तो यहाँ पर हम expect कर रहे है 47,250 और 47,500 तक के levels बंते हुए दिखेंगे, 46,500 के ए loss और long side पर आप nifty, nifty bank दोनों पर ही अपनी positions को रख सकते हैं, यह आपको शिवांगी मैम राय दे रही हैं, शिवांगी मैम और individual stocks कहाँ पर आप long हो, कोई short? जी पिलकुल individual stocks की अगर हम बात करें यहाँ पर, तो हमने एक काफी अच्छा run-up देखा है auto space में, तो यहाँ पर मैं देख रही हूँ टाटा मोटर्स पर, जिस तरह से longs built up हुए है stock में, एक काफी अच्छा price setup भी बनते वे दिख रहा है, इन फाक्ट, auto और auto facilities दोनों ही space का यहाँ पर मेरी नजर रहेगी, इसमें खरदारी के मौके ढूंडे, जो जिस तरह से हम देख रहे हैं, इसमें call writers की inviting भी हुई थी पिछले series में, जो levels बनते वे दिख रहे हैं, next है, वो है 1010 के targets के लिए, और 955 के एक support के साथ इसमें खरदारी करे, दूसरा pick जो मेरा रहेग वो है Siemens, इस पूरे ही सेक्टर में एक अच्छा tailwind मिलते वे दिखा है, option data काफी एक अच्छा indication दे रहा है पूरे series के लिए, और हम इस stock में देखे हैं कि पिछले पांच महीनों से continuously stock higher highs बनाते वे नजर आते वे दिख रहे हैं, तो यहाँ पे खरदारी के मौके ढूंडे, जो targets है next वो बनते हुए दिख रहे है 48, 60K और 45, 80K एक support को ध्यान रखे हैं, टाटा मोटर्स, शिवांगी मैं बहुत समय से इसकी पैरवी कर रही हैं और लगातार share अपने नया all time high बना रहा है, मेरे ख्यालत है शिवांगी मैं पहले बार ये शायद 500, 500 था जब आपने बा हमने दिखा है कि कोविड के पोस कोविड भी ये stock जो है काफी अच्छा perform किया है और इसमें एक आप बहुत ही surprisingly अच्छी बार देखोगे, पिछले चार सालों से continuously stock जो है एक out performer रहा है पूरे space में, तो बिलकुल portfolio stock भी है और ट्रेडिंग के लिए भी utilize करें तो टाटा मोटर्स और सीमेंस दो नाम जिसके ओपर आप बैट कर सकते हैं टाटा मोटर्स अपने all time high के नए targets के लिए और सीमेंस भी करीब और 400 रोपे के targets के लिए 4580 का एक stop loss maintain रखेगा तो ये तो हो गई जो दो call शिवांगी में के तरस से हैं अब ट्रेडर्स और निवे है आपके लिए अपना पहले हिसाब कितना बरावर ठीक कर रहा है जी हाँ आज Friday लेकिन हफते का आखरी ट्रेडिंग सेशन नहीं है कल भारती बजार कुले हुएं दोनों web exchanges BSC और NSC कल दर असल एक special live trading session conduct करने जा रहे हैं टेस्ट करेंगे बेसिक आइडिया यह है कि तैयारी जाँच ली जाए किसी भी unexpected disaster अगर आ रहा है तो हम कितने तैयार है अब होगा क्या कल दो भागों में session तोड़ा जाएगा पहला होगा primary site से सुबह सवा 9 बजे से लेकर 10 बजे तक उसके बाद break और फिर उसके बाद जब second session resume होगा वो साड़े 11 से साड़े 12 बजे तक होगा और यह session होगा disaster recovery site से भाई live session पर मैं इसलिए डाल रहा हूँ कल जेतने भी trades होंगे उनका settlement obligation बनेगा और भी कुछ important चीज़े हैं कल के session के ध्यान रखिएगा सारे shares including जो derivatives में हैं सबका price band 5% पे रखा जाएगा cap कर दिया जाएगा जिनके 5% से कम के हैं वो तो कमी रहेंगे 5% उपर वाले सब 5% पे आ जाएगे even futures contract में भी daily operating range 5% की रखी गई है एक चीज और दो भागों में तोड़ा गया है तो जो भी पहले segment पहले session के pending orders होंगे वो flush out कर दिये जाएंगे second session की शुरुआत से पहले अच्छा कल Saturday है तो settlement holiday है तो जो भी trade शनिवार को करेंगे आप लोग वो mangalwar को settle होंगे और एक चीज और आज के F&O segments के सारे credits या आज के आपके intraday profits वो कल available नहीं होंगे ये सब कुछ important चीज़ें ध्यान रखिएगा fingers crossed ये disaster recovery site वाला test बड़ी ऐसे निकल जाए तो कल ये ये पहले वाला pending test था जो पहले होना था लेकिन उस दिन फिर full on trading हो गई थी जिसकी वैसे test pending रह गया था तो अब वो दो मार्च को इस test में बचा लिया था उस दिन आधी तयारी थी आधी करनी पड़ी पूरी करनी पड़ जाती तो परिशानी हो जाती रात में तो अब कल है special trading session तो आपको timing आशिश ने बता दिये हैं आपको उस समय पर मौझूद रहना है बजार की opening closing के देखने के लिए पहले शुक्री आशिश आपसे अब कल दर्शकों की मुलाकात होगी एक break का वक्त है break के बाहर लोटते है शिवांगी मैं सिक सस्ता option identify कर रहाते है छटे से break के उस तरफ मोंग्या स्टील प्रसांट्स मजबूत स्टॉक्स अथ देए जैसे जैसे चड़ेगा चुनावी बुखार बाजार में भी चाहेगा इसका कुमार जो की मार्केट और election दोनों में है गहरा connection इस मौके पर चुकिएगा नहीं करना है सही stock selection चुनावी रण में कमाई का प्रंट मेरे साथ हर रोज सिर्फ सी अवास पर पूरा HDFC के साथ merger हो गया और उसके बाद तो 17-18 बिलियन डॉलर I forget the exact numbers some 18 बिलियन डॉलर मार्केट काप हायर है अगर आप देखें प्राइप पी एस्यू बैंक्स की मल्टिपल हायर है अब इतना भी तो नहीं हो सिर्फ रहना कुछ से मिल अर्चीज की कोई लिमिट हो नहीं चाहिए management has to be on the front foot, they can't say आप हमें बताओ जी आपको name चाहिए क्या आपको growth चाहिए they have to guide the way these other companies guide अभी technically SBI हमारी number one holding हो गई है और HDFC bank number two हो गई है although हम सब को होते है HDFCs are top holding but because of price movement SBI number one हो गई market के आखरी डिएड़ घंटे का सारा action closing bail बजने से पहले कीजिए जबरदस्त कमाई फारते बाजारों में आज थोड़ी सी उठापटा दिखाई दे रहा है लेकिन अज़रे होंगी कि क्या trade आपने पकड़ना है decisive वक्त है कि आप अपने profits सो cash में convert कर ले है जाने माने experts के साथ मुझे रगता है ये tip को एक buying opportunity की तरह देखना चाहिए देखिए कमाई काड़ा पिछले दो साल से हमने PSU banks काफी बड़ा और वेट रखा है और वो position हम अभी भी continue कर रहे है अलाकि specific to HDFC bank एक बात जरूर बता दू कि अभी बिलो टू टाइम हो गया I think 1.8 ताइमस कुछ चल रहा है अभी है जबकि पिछले 15-20 साल का अगर हिस्टी निकाल के देखेंगे तो ऐसे valuations अभी रहे है so stock में काफी value है risk reward बहुत attractive है but tactically हमारे model portfolio में अभी भी हम PSU banks पर बड़ा ओर्विट बना के रख है साथ में NBFC पर private banks अभी भी हमारा underweight प्राइविट बैंक्स अभी हमारा अंडर्वेट प्राइविट बैंक्स के साथ अपनी लाइफ को करें प्लान प्रूर्ण की growth अच्छी रहेगी और इनका R.O.E. R.O.C. प्रोफाल भी आच्छा है प्राइविट बैंक्स के अच्छी केटेग्री है जिसमें large cap, mid cap, small cap में हरे एक जगे अच्छी में मिशी है और कौन से funds आपके लिए हैं फाइदिमन समझे हमारे साथ वह बताईए क्या होता है एक तो ये कॉल जो हुआ मुझे लगता है उसका टाइमिंग सही था क्योंकि जिस तरह से स्टॉक में गिरावाट आई थी मैनेजमेंट और CEO जो गिशन ने सही समय पर काफी क्लारिफिकेशन दिये लेकिन फिर भी हमें लगता है कि ये स्टॉक को यहां से बढ़ने में कुछ और वक्त लगे गा जितनी भी बाते जो जगिशन ने की है मुझे लगता है कि आने वाले दो या तीन क्वाटर तक इन्वेस्टर्स और मार्केट विल अब्सर्व कि ये जो आप बोल रहे हो हो रहा है कि नहीं हो रहा है इसकी वज़े से मुझे लगता है कि यहां से शायद बड़ा पैसा ना बने HDFC बैंक में इस समय ना एक बहुत आपके पास एक बहुत अच्छी ट्रेड है SBI मैं एक बाप बता हूँ आपको अब यहां से आप मार्केट जहां मर्जी जाए यहां से आप एक SIP रोज SBI में करें अगले तीन महिने तक अगले तीन महिने तक आप रोज एक share लेना है दश share लेना है जो आपकी श्रद्धा हो जो आपकी capacity हो उसके हिसाब से आप और dip में ज़्यादा buy करें यह करें SBI पर अगले तीन महिने तक और उसके बाद भूल जाएं इसको अगले तीन साल के लिए और तीन साल के बाद अपना portfolio देखी है उसके बाद मैं आपको बता रहा हूँ मैं जो price patterns observe कर रहा हूँ और जो मैं economy को इस समय देख रहा हूँ और जो SBI के numbers रहे हैं और जो white paper भी आया था government के तरफ से मैं उन सब को देख रहा हूँ अब देखें ये चीज़े क्या होती है कि कहने को यहां बड़ी लगती है लेकिन कोई हरानी की बात है नहीं हम करीब तीन महीने पहले बात करते हैं तीन अच्छे महीने पहले SBI की कि SBI का stock जब बारा महीने तक चला नहीं था और बारा महीने में earnings उसकी 60% बढ़ गई थी 60% तो अपने आप stock आपका cheap हो गया था उसकी वज़े से अब उसमें से 30% के करीब move आ चुका है तीन महीने में पिछले तीन महीने में वो 30% का move आ चुका है मेरी खाल से अभी भी यहां काफी catch up होना है और आप finally लोगों को realize हो रहा है कि नई PSU है तो क्या हुआ बड़ा bank है तू बिग तो इग्नोर है और इसके लिए ये मेरी कहाल से आज समय बिग स्टॉक में भी था हमारे और मैं इसको consistently in fact आगे आने वाले कई हफतों में ये आपको मेरी बिग स्टॉक्स ये स्पोटलाइट के लिएस में देखेगा हर सुबह कीजिए शांदार शुरुआ जिस तरीके से demand और volume बढ़ रहा गैस के import के distribution के इंदस में उनको इसका काफी फायदा हो सकता बाजार खुलने से पहले जानिए बीस तुरिंदा स्टॉक्स बैंक और आइटी उन सब पर खास ध्यान रखना चाहिए जो हर रोज आपको बनाएंगे माला माल पावर स्टॉक्स अच्छा पावर प्रदेशन दिखाई रहे तीनों स्टॉक्स को अच्छी गबरों के चलते गरीब रखा है देखिए सीधा सौदा सिर्फ CNBC आवास पर वैल्यूएशन कोई सस्ते नहीं रहे परफॉर्मन्स काफी स्टॉंग आ रहे है स्माल कैप और मिटकैम में तो बेतरी स्टॉंग आ गया लाज कैप में भी अब देख रहे हैं फ्यूचर एश्वर्स और मार्केट्स अपने ओल्टाइम हाई के नजदीक ही काम काच कर रहा है 22.281 का मौझूद अस्तर 22.304 का ओल्टाइम हाई तो ओल्टाइम हाई के आसपसी इंडिसी तभी ट्रेट करता हो दिखाई पड़ेगा श्वांगी मैं अब सस्तर आप्शन की बारी कौन सा स्टाउक आपने चुना जी सस्ता आप्शन के लिए मैंने चुना है H.A.L. स्टाउक जो है अपने कंसॉलिडेटिव रेंज से निकलने की पूरी तयारी कर रहा है अच्छे वॉल्यूम्स यहां पर देखने को मिल रहे है जो बिल्ड हो रहे है इस पूरे सीरीज में हमने देखा है कि अच्छी लॉंग बिल्ट अप हुई है और रोलोवर्स जो है वो भी 95% के उपर है तो काफी अच्छा प्राइस सेटप बन रहा है कोई भी चोटे डिक्लाइन्स में हम देख रहे है कि बुल्ड का आक्शन नजर आते हुए दिख रहा है तो यहां पर मेरी राय रही कि हम खरदारी करे 31-20 के कॉल आप्शन में इसको 145 के आसपास ले 130 के एक स्टॉप लॉस और 177 के एक टारगेट के लिए 177 के टारगेट रही है 31-20 की कॉल जो की 151 के जोन्स में भी कामकाच कर रही है इस पर आप खरदारी कर सकते हैं 177 के टारगेट के लिए और H.E.L एक और नाम जो की शायद अभी भी तेजी कैरी कर सकता है ऐसा शिवांगी मैं का मानना है 177 के टारगेट के लिए आप H.E.L में करदारी करे चल सकते हैं शिवांगी मैं बहुत बहुत शुक्रिया समय का अभाव था वरनना आप से और बात करते हैं लेकिन बहुत बहुत शुक्रिया हम आज साथ मौजूद हैने के लिए और बाजार पर सभी शियरों पर अपनी रायरेजनीती हमाई साथ शियर करने के लिए एक ब्रेक का वक्त है और ब्रेक के उस फ़ार आशीशी आपके साथ मौजूद रहेंगे सास पहू अरसन सिक्स लेकर हमश्कार जैसे जैसे चड़ेगा चुनावी बुखार बाजार में भी चाहेगा इसका खुमार क्योंकि मार्केट और इलेक्शन दोनों में है गहरा कनेक्शन इस मौके पर चूकिएगा नहीं करना है सही स्टॉक सेलेक्शन चुनावी रण में कमाई का प्रण मेरे साथ हर रोज सिर्फ सील्विसी आवास पर पूरा HDFC के साथ मर्जर हो गया और उसके बाद तो इस 17-18 बिलियन डॉलर I forget the exact numbers 18 बिलियन डॉलर मार्केट कैप हायर है अगर आप देखिए प्राइप पीएस्यू बैंक की मल्टिपल हायर है अब इतना भी तो नहीं हो से भाइना कुछ से मिली अर चीज की कोई लिमेट होनी चाहिए management has to be on the front foot they can't say आप हमें बताऊ जी आपको name चाहिए कि आपको growth चाहिए they have to guide the way these other companies guide अभी technically SBI हमारी number one holding हो गई है और HDFC bank number two हो गई है और हम सब को होते है HDFCs are top holding but because of price movement SBI number one हो गई market के आखरी डिड़ घंटे का सारा action फेट के मिनट सागर डबिश आगे तो एक market को बहुत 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 ट्रिगर मिलेगा एक अच्छा सपोर्ट मिलेगा फारते बाजारों में आज थोड़ी सी उठापटग दिखाई दे रहा है लेकिन अज़रे होंगी कि क्या trade आपने पकड़ना है जावेमाने experts के साथ पिछले दो साल से हमने PSU banks काफी बड़ा overweight रखा है और वो position हम अभी भी continue कर रहे है अलाकि specific to HDFC bank एक बात जरूर बता दू कि इनके valuation अभी below two time हो गया I think 1.8 times कुछ चल रहा है अभी है जबकि पिछले 15-20 साल का अप अगर history निकाल के देखेंगे तो ऐसे valuations अग नहीं रहे है So stock में काफी value है, risk reward बहुत attractive है But tactically हमारे model portfolio में अभी भी हम PSU banks पर बड़ा overbit बना के रख है साथ में NBFC पर Private banks अभी हमारा underweight सब्सक्राइब के साथ अपनी लाइफ को करें प्लाइब के साथ अपनी लाइफ को करें प्लाइब की ग्रोथ अच्छी रहेगी और इंता R.O.E. R.O.C. प्रफाल भी अग्सा है Taxi कैप एक ऐसी कैटेगरी है जिसमें large cap, mid cap, small cap में हर एक जगे opportunity में इसी है और कौन से फंड्स आपके लिए हैं फायदिमंद समझे हमारे साथ अब बताईए क्या होता है ये एले से समय दर्शकों को ये तीन साल तक lock-in होता है और fund manager ऐसी companies बें डाल सकते हैं जो long term wealth creation हो सकते है लीखी फायदिमंद funds इन वक्त पर एक तो ये call जो हुआ मुझे लगता है उसका timing सही था क्योंकि जिस तरह से stock में गिरावाट आई थी management और CEO जग्डिशन ने सही समय पर काफी clarifications दिये लेकिन फिर भी हमें लगता है कि ये stock को यहां से बढ़ने में कुछ और वक्त लगे गा जितनी भी बाते जो जग्डिशन ने की है मुझे लगता है कि आने वाले दो या तीन quarter तक investors और market will observe कि ये जो आप बोल रहे हो हो रहा है कि नहीं हो रहा है इसकी मुझे से मुझे लगता है कि यहां से शायद बड़ा बड़ा पैसा ना बने है HDFC बैंक में इस समयना एक बहुत आपके पास एक बहुत अच्छी ट्रेड है SBI मैं एक बाप बता हूँ आपको आप यहां से आप market जहां मर्जी जाए यहां से आप एक SIP रोज SBI में करें अगले तीन महिने तक अगले तीन महिने तक आप रोज मतलब एक share लेना है मैं आपको बता रहा हूँ मैं जो price patterns observe कर रहा हूँ ना और जो मैं economy को इस से में देख रहा हूँ और जो एक SBI के numbers रहे हैं और जो white paper भी आया था government के तरफ से मैं उन सब को देख रहा हूँ ना मुझे exactly वही time याद आ रहा जो 2003 से 2007 का phase था जिसमें SBI ने massive out performance दिखाई थी लेकिन कोई हरानी की बात है नहीं हम करीब तीन महीने पहले बात करते हैं 3-6 महीने पहले SBI की कि SBI का stock जब 12 महीने तक चला नहीं था और 12 महीने में earnings उसकी 60% बढ़ गई थी 60% तो अपने stock आपका cheap हो गया था उसकी वज़े से अब उसमें से 30% के करीब move आ चुका है 3 महीने में पिछले 3 महीने में 30% का move आ चुका है मेरी खाल से अभी भी यहां काफी catch up होना है और अब finally लोगों को realize हो रहा है कि नहीं PSU है तो क्या हुआ बड़ा bank है too big to ignore है और इस हर सुबह कीजिए शांदार शुरुआ जिस तरीके से demand और volume बढ़ रहा गैस के import के distribution के इंदस में उनको इसका काफी फायदा हो सकता है बाजार खुलने से पहले जानिये 20 चुरिंदा stocks बैंक और IT इन सब पर खास ध्यान रखना चाहिए जो हर रोज आपको बनाएंगे माला Power Stocks अच्छा Power Production दिखाई रहे तीनों स्टॉक्स को अच्छी गबरों के चलते ग्रीब रखा है देखिए सीधा साउदा सिर्फ CNBC आवास पर Valuation कोई सस्ते नहीं रहे Performance काफी strong आया है Small Cap और Mid Cap में तो बेतरी strong आ गया Last Cap में भी performance strong है तो यहां से Market को एक Consolidation का दर्कार है थोड़ा Time और Price Correction का दर्कार है जो कि अगले Lake of Valley के लिए वो उपर चासे दूसरा है जो sectors अच्छे करेंगे जहां पर Valuation थोड़े एकसेस हो गए जैसे हो सकता है Defense है हो सकता है थोड़े Railway Stocks है वो सब में long term prospects अच्छे है जब जैसे आप बच्चों के साथ बैठना शुरू करते चाहे वो प्री स्कूल में ही क्यों ना हो आज कि बहुत सारे ऐसे गेम्स अविलेबल है वुडिन ब्लॉक्स अविलेबल है बोर्ड गेम्स अविलेबल है जिनके थूँ आप बच्चों में finance related बाते दिमाग भी डाल सकते है जैसे की simple simple जो jargons है financial wordings है जैसे की earnings, savings, investments इस तरह के words को पहले introduce किया जाए उसके बद बच्चा जैसे जैसे बड़ा होता है वैसे धीरे धीरे उसको नमस्कार गुड आफ्टनून सास, बहू और सेंसेक्स के आज के Friday special में आप सब का स्वागत है और हर बार की तरह शुक्रवार के दिन हम लोग फिर से CNBC आवाज के news room से हाजिर है सारा live action आपकी screens पे beautifully capture होता हुआ खेर, idea लेकिन फिर भी वही है स्टूडियो में नहीं है, news room में बेटे हैं लेकिन आइडिया है आप लोग की queries solve करना और किसी देश के जाने माने expert की मदद लेना आज के लिए मानस जैसवाल.com के मानस जैसवाल जाब आपको आपकी screens पे नज़र आएंगे लकना उसे मानस जी good afternoon thank you so much जुडने के लिए हम सब के दुख दर्द, शेर बजार related query solve कराने के लिए उसके लिए तयार होने के लिए आपका thank you so much पहले जाना screens पे लेकर आईए तरह तरह के तरीके reach out करने के चाहिए ये Friday special हो या फिर otherwise आज वो SenseX के बाकी weekday episodes हो reach out करने के तरीके आपकी screens पे है वो Instagram का वो Thread का और वो X यानि कि Twitter का ID screens पर आएगा साथ साथ रख दीजे screens पे हमारे WhatsApp नंबर को तो आप जैसा convenient हो please reach out करिए हमारी teams आप से contact करेंगी और scheduling करेंगी आपका interaction इस program अब लाइए वही आप बाजार Nifty को screens पे Friday का दिन March series का आगाज और क्या positive note पे हमने March की शुरुआत करी है डेढ़ परसेंट जिहां डेढ़ परसेंट मजबूर Nifty समय कामकाच करता हूँ आप से कुछी मिन्टों पहले हमने अब तक के record उस्तमस्तर भी जड़ डाले अब तक के highs क्या थे 22297 के आपकी screens पे Nifty आपको नज़र आएगा इस समय 22304 तो हमने नए record उस्तमस्तर जड़े है आज की trading session पे और बढ़िया चोतरफा moves है एक बार Nifty की प्लीस contribution plate screens पे रखेगा देखिए कैसे तमाम interesting pockets contribute कर रही है कोई ICICI bank कोई HDFC bank कोई reliance इस तरह के heavy weights बजार की मदद कर रहे है वैसे समीकरन बढ़िया थे समीकरन बढ़िया थे इसलिए आज से की global संकेत हमाई लिए बढ़िया थे कल US में NASDAQ 1% मजबूत था जोड़ दीज़ उसमें आज सुबह के futures लाल से हरे में तबदील हो गएते मजबूती के साथ वो भी hand over दे रहे थे प्लस हमारे शाम के जो आर्थिक आंकड़े आए हमारा ताबर तोड जीडिपी का आंकड़ा उससे I am sure सबका confidence बहुत बढ़ा होगा प्लस expiry के दिन का hand over भी हमाई लिए बुरा नहीं था पॉस्टिफ्स तो थे बदार ने स्क्रीन ने डूली reward करा शुराद gap के साथ हुई उसके बाद further consolidate करा ट्रेंडिंग डे बना और इस समय हाइस पर ट्रेड हो रहा है आप जरा वाच आउट करने की जरुआद उपर की वरचन पहली थी 2200 की क्योंकि सबसे तगड़ा call writers का zone वो था वहाँ पे गए वहीं पे वो जो बीच में consolidation का phase था वहीं फेस था क्योंकि 2200 के उपर ट्रेड कर रहे थे लेकिन convincingly उस level को breach नहीं करा एक बार थोड़ी दे लंबा टिके उसके बाद वो call writers पस्त पड़े और वो fresh तूल जो मिला उसके बाद से अब हम आ गए पिछले record उश्तम स्तर और नया औरचन वाला zone पर मानस से समझ लेते हैं अप्रोच कर रखें बढ़िया ट्रेंडिंग दे इंजॉय कर रहे हैं स्क्रीन को मानस आपको भी नए उच्टम स्तरों की ठेरो शुब कामना है अब मूर्ड मॉल देखके स्क्रीन देखके क्या मन बन रहा है निफ्टी को लेकर तो आपको भी बहुत सरी शुब कामना है नया हाई बरने के लिए यह जिस तरह की वी शेप रिकवरी हमने कल दुपहर से लेकर और अभी तक दिव में देखी है और जिस तरह निफ्टी ने अपने पिछले हाई इसको ब्रीच किया है उसको देखके तो लग रहा है कि अब जो एक बहुत ही पॉइंट सपोर्ट बन गया है वो बाईजार एक सो का है तो बाईजार एक सो की ओपर जब तक निफ्टी ट्रेट करते हैं हर गिरावट पे खरदारी क्लोजिंग बेसिस पे बाईज तेन सो के उपर का क्लोज डेलिवर कर दिया तो फिर अगले एग् बढ़िया पिछले कुछ दिलों में वो बजार ने लोज को टेस्ट करा वीकर हैंड फ्लश आउट करें और फिर दमखम के साथ गस्टों के साथ भारती बजार मूव करता हूँ अपने नौर्थ वर्ट एलेक्ट्री पार खैर वैसे इस रिकॉर्ड हाईज में हमारा भी कॉ हमने आज कर आपने नोटिस करा गा और लाइफ हाई वरी टी शिर्ट पहनना बंद कर दिये तो कोई नजर लगाने वाला स्कोपी नी रहिए तो आप लोग कोस्ते से नजर लगए नजर लगए नजर लगए चोड़ दिया है तो बढ़िया कॉंट्रिया हमारा भी है इस रो लेकिन जा रहा हूं मैं पुरे और मनाली बाला जी स्क्रीन्स पे मनाली माम हाई गुड़ आफ्टनून मनाली माम कितने समय से स्टॉक मार्किट से जोड़े हो मनाली माम क्या करते हो पुरे में आप मैं हाउजवाइप हूँ मैं 2021 के सिट्मबर से जुड़ी हूई हूई हूँ लगवग धाई साल हुआ है और कैसा चल रहा है हाउड़ इडिफाय स्टॉक मनाली जी खोद अपनी स्टॉड़ स्टॉड़ी या कोई ब्रोकर या घर पर कोई गाइड कर रहा है कैसा हो रहा है है हने से सफर तो अच्छा रहा मतलब 2022 के जो टाइम था वो थोड़ा गड़बर था विकास उस ताइम तो निफ्टी 15,200 तक भी लो गया था इसलिए 22 का सफर तो अच्छा नहीं था बर 23 बहुत बढ़िया रहा और अभी 24 भी शुरुआ थोड़ा उपर निच हुआ था याद आ रहा है मुझे अपनी मुलाकात हुई हुई है ऐसा लग रहा है हाँ सर आप जब बात कर रहे हैं तो याद आया मुझे वेलकम बैक मनाली जी मैं पहला सवाल आज के लिए मानस के लिए कौन सा सर मेरे पास इनपो एज के शेयर से अड़ रेट अब 5,262 के भाव पे 105 शेयर से तो सर इनकी जो टारगेट्स मुझे मिले थे वो 5,500 तक दिया गया थे और ये 5,400 तक दो तिन दिन गया था पर उसके अगले दिन ही ये 5,200 तक चला जाता है और आज भी इसका लोग 200 के नीचे भी कया था तो ये बार-बार इसी जोन पे घुम रहा है ये तो उपर नहीं जा रहा है तो क्या ये वापस से 5,500 तक जा सकता है ये ही मेरा सवाल है और ये टागेट्स किस ने दिये थे 5,500 के पहले? सर मैंने ये मेरा पहला जो बाइन था वो 5,380 की लेवल से था और मैंने वो एवरेज करते गया इसके वज़े से ये एवरेज आया 5,262 ना ना थीक है आवरेज ठीक है 5,500 के जो आप कह रहे हो किसी ने टागेट्स दिये थे वो किस ने दिये थे टागेट्स? सर इसी चैनल में मिले थे दो तीन एक सपर्स की रागेट्स बिल्कुल ठीए फिफ्टी निट बीच में जाते जाते थमा और उसके बाद अब लाजली कंसॉलिडेट कर रहा है बहुती छोटे दाएरे में मानस पच्पन सो जाए गा क्या तो देखें दो या तीन दिन पहले के बात है जब स्टॉक ने पर 22 में गैबरेज पर सपोर्ट लगके एक रैली दिखाई थी तब बिल्कुल ऐसा लग रहा थे कि जो पिछला हाई मिने काल से वो 50 फिफ्टी फिफाइब 45 का है उसको टेस्करने की कोशिश शायद होगी ले लेकिन अब आपको टार्गे 2500 के नहीं सिट करने है अगर ये 5400 5420 के ओपर सांटेन करेगा तो पिफ्टी फइंसर नहीं करने होंगे तो फिफ्टी फाइविन सेविनन ने का मनाली म्हाइं हम लोग medal लगा कर वोल्ड करेंगे इंफो हो सिंग रॉली से रश्मी रेखा जी स्क्रीन पे रश्मी मैम हाई गुड आफटरनून मुझे बताएगा है कि आपकी बहुत सारी क्वेरीज है सबसे पहली और सबसे ज़्यादा इंपोर्टन जो है उससे शुरुवात करते हैं रश्मी मैम कौन सा स्टॉक मैं प्रतिभा इंडस्ट्रीज के सेड़ ली थी ओके तो कुछ ताल मैंने देखना थोड़ दिया अभी फिट से वास्ट कर रही हूं तो पतने उसमें कुछ प्रॉब्लेम दिख रही है तो अब मैं क्या करूँ पॉट्पलियों इसको बाहर निकाल दूँ प्रतिभा इंडस्ट्रीज मेरे एक रुपे के नीचे लास्टेट था ना अच्छा ने कुछ न्यूस्पेंड है अज का निये यह ट्रेड ही नहीं हो रहा है सस्पेंड है यह स्टॉक मैं इसमें तो निगल भी नहीं सकते है अपन अब इस समय तो सस्पेंड ड्यू टू पेनल रिजन्स है प्रोसीजरल रीज तो अभी ट्रेड नहीं हो रहा है आप को रीजन जो भी हो अगर वो उसके बार कम नहीं अगर वो पैसा इसा बखाया है वो देगी एक्चेंजिस को तो शायद ट्रेड होना शुरू हो तब तक तो अपन को साथ एड़ है रिलाइंस पावर के साथ अरी बापरी कब के लिए वह यह आई प्यों के लिए लिए गया नाय नहीं है चौदा के पहले का लिया चौदा से पहले का लिए कुछ आइडिया किस भाव पे लिए थे अपन ने किता मुनाफ़ नुकसान हो रहा है नुकसान ही हो रहा है वो उससे मेरे नुकसान तो ही रहा होगा येस 2014 पे ये सो क्या असपास होगा मेरे खाल से ना सत्तर असी सो जो भी रहें जो पाइस लग रहा है मानज भी कर बहुत पिटा पिटने के बाद कंसलेड़ेट कर रहा और अब वॉल्यूम के साथ थोड़ों बहुत लो लेवल से सुद रहा है कोई दमखम कोई उमीद लैंस पावर में मैम की बहुत पुरानी खरीद और बहुत नुकसान हो रहा है जी तो देखिए अभी अगर हम चार्ज की बात करें तो चार्ज को बीक लगते हैं शॉर्ट टर्म चार्ज पे अगर आप से सटप देखेंगे तो वो निगेटिव तो यहां से निकलने की कोशिश करिए क्योंकि जो मीटियम तो लांटर ट्रेंड हो भी बहुत पॉजिटिव नहीं लगता ऐसा नहीं लग रहा है कि वह बहुत बड़ी रही आ जाएगी तो बेरता रहेगा कि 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 स्टॉप लॉस लगा के आप कभी भी कोई बांस बैक मिले बिल्कुल टीक है मैं आता हूं बाकी स्टॉक्स के लिए आता हूं भई मुझे लगा किसे ऐसा नहीं है कि से बाकी भी होंगे इनके पास अचा मुंबई से फरीहा जी स्क्रीन पर फरीया मैं भी फोन लाइन पर जोड़ पाई है फरीया मैं गुड आफ्टरनून आपका पह करना है इसका तो अभी इस समझ में या रहा है बहेती रीसाइलिंग में पार डेक्टर साब के है वी डेक्टर साब एनके पर होगा यह है कि अपने पास हमारे पास तो स्टॉक का कोड भी नहीं है मानस आपको मिला क्या एक सो पिच्छासी पर है शैद और नहीं आशी जी मै अभी इसके चार्स नहीं देख पा रहा हूँ सारी माम बहेती रीसाइलिंग इनस्ट्री है नहीं हमारे पास नहीं चार्ज भी देख पा रहे हैं तो फिर ऐसे बात्चीत करके फायदा नहीं अगला सवाल सारी इसके लिए और मेरे पास 500 शेर अधर इसका क्या करना है मिल अ पर ही लिए थे और उसके बाद से करेक्शन शुरू हो गया ऐसा क्या हाँ यह से एकदम से सारे समीकराण बिगड़ गया बीच में अपडेट साइसके कुछ इसके बाद से स्टॉक पिटना शुरू मानस क्या करा जाए भई 25-26 खरीद गिरते गिरते अभी दम से 19 पर गया है बहुत पुराना स्टॉक नहीं है यह और इलिक्विट काउंटर है तो थोड़ा सा कॉशन रहे के ट्रेट करिए अगर आपके पास पूदीचन है तो भी तुरह कॉशन रहना चाहिए पर नमेंटली चेक्कने तो बेतर रहेगा अब टेक्निकली में के विलीए चीज आप आपको बदा सकता हूं कि एक सपोर्ट है स्टॉक पे 170 रुपए के असपास अगर वह ब्रीच हो जाए तब आपको ब्लुकुल निकलना चाहिए क्योंकि अगर 170 रुपए की नीचे स्टॉक जाएगा तो यहां पर गिरावट भर सकती है उसके आपको शायद 110 तके भाव भी ब्रीच हो चुके हैं शाद यहां पर गिरावट बढ़ेगी तो स्टॉला रुपए तक के भाव भी आपको देखने को मिल जाएंगे तो थोड़ा कॉशन करें यहां पर भी लेकिन अगर आप इंवेस्ट करके बैठे हैं और आपको लगता है कि श्यार्ट मेंने आप कर सकत बातचीत को आगे बढ़ाएंगे आप सबको आप पीस जोड़ेंगे मनाली मैम रश्मी मैम फरीय मानस सारी क्वेरी इस ब्यूर्फरी सॉल्फ करने के लिए आपका दनेवाद बताओ जाते-जाते आपने वह देखी नहीं देखी वह कौन सी बात हुई थी पनोज लगी बस ठीक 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 पर देख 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 ली पूरी थाली थाली थांक्यू सो माँच जुड़ने के लिए क्विकली शोड़ सब्रेक ब्रेक के उस पार एकविक मार्केट चेक मोगया स्टील प्रेजान्स मजबूत स्टोक्स अथा देख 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 जैसे जैसे चड़ेगा चुनावी बुखार बाजार में भी छाएगा इसका खुमार योकि मार्केट और इलेक्शन दोनों में है गहरा कनेक्शन इस मौके पर चूकिएगा नहीं करना है सही स्टॉक सेलेक्शन. चुनावी रण में कमाई का प्रंट मेरे साथ हर रोज सिर्फ सीन्विसी आवास पर. पुरा HDFC के साथ मर्जर हो गया और उसके बाद तो इस 17-18 बिलियन डॉलर, I forget the exact numbers, 18-18 बिलियन डॉलर मार्केट काप हायर है, अगर आप देखें, PSU बैंक की मल्टिपल हायर है, अब इतना भी तो नहीं हो सिर्फ रहना कुछ से मिल, हर चीज की कोई लिमिट हो नहीं चाहिए, management has to be on the front foot, they can't say, आप हमें बता हो जी, आपको name चाहिए, क्या आपको growth चाहिए, they have to guide the way these other companies guide, अभी technically, SBI हमारी number one holding हो गई है, और HDFC bank number two हो गई है, और हम सब को होते है, HDFCs are top holding, but because of price movement, SBI number one हो गई है. के मिनट से अगर डबिश आगे, तो एक market को बहुत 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 ट्रिगर मिलेगा, एक अच्छा support मिलेगा. Closing bail बजने से पहले कीजिए, जबरदस्त कमाई. भारते बाजारों में आज थोड़ी सी उठापटग दिखाई दे रहा है, लेकिन अज़रे होंगी कि क्या trade आपने पकड़ना है. Decisive वक्त है कि आप अपने profits to cash में convert कर रहे हैं. जाने बाने experts के साथ. मुझे रगता है ये tip को एक buying opportunity की तरह देखना चाहिए. देखिए कमाई काड़ा. प्रिस्क रिवार्ड बहुत अट्रेक्टिव हैं. बट टैक्टिकली हमारे model portfolio में अभी भी हम PSU banks पे बड़ा ओर्विट बना के रखे हैं. साथ में NBFC पे. Private banks अभी हमारा underweight है. अभी हमारे बटाइब के साथ अपनी लाइफ को करें प्लाइब अच्छी रहेगी और इंका REOC profile भी आधा है. बटाइब के अशी कैटेगरी है जिसमें large cap, mid cap, small cap में हर इक जागे opportunity में इसी है. और कौन से funds आपके लिए हैं फाइदमन समझेए हमारे साथ. एक तो ये कॉल जो हुआ, मुझे लगता है उसका टाइमिंग सही था, क्योंकि जिस तरह से स्टॉक में गिरावाट आही थी, मैनेजमेंट और सीयो जग्दीशन ने सही समय पर काफी क्लारिफिकेशन दिये, लेकिन फिर भी हमें लगता है कि ये स्टॉक को यहां से बढ़ने में कुछ और वक्त लगेगा, जितनी भी बाते जो जग्दीशन ने की है, मुझे लगता है कि आने वाले दो या तीन क्वाट बड़ा पैसा ना बने एजडिएफी बैंक में इस समय ना एक बहुत आपके पास एक बहुत अच्छी ट्रेड है, SBI मैं एक बाब बता हूँ आपको, आप यहां से आप, मार्केट जहां मर्जी जाए, यहां से आप एक SIP रोज SB I में करें, अगले तीन महिने तक, अगले तीन महिने तक आप रोज, मतलब एक share लेना है, दस share लेना है, सो share लेना है, जो आपकी श्रद्धा हो, जो आपकी capacity हो, उसके हिसाब से आप और डिप में ज़्यादा भाई करें ओविसली यह करें SBI पर अगले तीन महिने तर और उसके बाद भूल जाएं इसको अगले तीन साल के लिए और तीन साल के बाद अपना पॉर्टफोलियो देखिए उसके बाद मैं आपको बता रहा हूँ मैं जो प्राइस पैटर्न्स अब्जर्व कर रहा हूँ और जो मैं एकॉनमी को इस समय देख रहा हूँ और जो एक SBI के नंबर्स रहे हैं और जो वो वाइट पेपर भी आया था गवर्मेंट के तरफ से मैं उन सब को जो देख रहा हूँ ना मुझे एक्जाक्ली वही टाइम याद आ रहा जो 2003 से 2007 का फेस था जिसमें SBI ने मैसिव आउट परफॉर्मेंस दिखाई थी मुझे हैरानी नहीं होगी अगर अगले तीन साल में SBI का स्टाउक 2000 तक पहुँच जाए तो अब देखें ये चीज़े क्या होती है ना कि कहने को यहाँ बड़ी लगती है लेकिन कोई हैरानी की बात है नहीं हम करीब तीन महीने पहले भात कर दे तीन एच्छे महीने पहले SBI कि SBI का स्टाउक जब बारा महीने तक चला नहीं था और बारा महीने में अरिनिंस उसकी साथ पसंट बढ़ गए थी मलाद 600 तो अपने अप स्टाउक आपका चीप हो गया था उसकी वज़े से अब उसमें से 30% के करीब मुवाद चलिए ब्रेक के बाद आपका स्वागत है अच्छा लाजली राजकाप्स का दिन है निफ्टी डेरो परसंट उपर उसके सामने मिडकाप सोड़े से सब्ड्यूट मजबूती से लेकिन 3-4 फीजदी बड़त के साथ ट्रेड कर रहे है खैर मिडकाप सी पूरी तस्वीर ब्रेक के उस पार मिडकाप मंत्र में देखिए नमस्कार जैसे जैसे चड़ेगा चुनावी बुखार बाजार में विच्छाएगा इसका खुमार क्योंकि मार्केट और इलेक्शन दोनों में है गहरा कनेक्शन इस मौके पर चुकिएगा नहीं करना है सही स्टॉक सेलेक्शन चुनावी रण में कमाई का प्रंट मेरे साथ हर रोज सिर्फ सीन्विसी आवास पर पुरा HDFC के साथ मर्जर हो गया और उसके बाद 17-18 बिलियन डॉलर मार्केट काप हायर है अगर आप देखिए प्राइप पी एस्यू बैंक्स की मल्टिपल हायर है अब इतना भी तो नहीं हो सिर्फाना कुछ से मिल अर चीज की कोई लिमेड होनी चाहिए management has to be on the front foot they can't say आप हमें बता हो जी आपको name चाहिए कि आपको growth चाहिए they have to guide the way these other companies guide अभी technically SBI हमारी number one holding हो गई है और HDFC bank number two हो गई है तो हम समको होते है HDFC's are top holding but because of price movement SBI number one होगी market के आखरी डिएड़ घंटे का सारा action फेट के मिनट सागा डबिश आगे तू एक market को बहुत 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 ज़िगर मिलेगा एक अच्छा support मिलेगा closing bail बजने से पहले कीजिए जबरदस्त कमाई फारते बाजारों में आज थोड़ी सी उठापटा दिखाई दे रहा है लेकिन अज़रे होंगी कि क्या trade आपने पकड़ना है decisive वक्त है कि आप अपने profits to cash में convert कर रहे है जानेमाने experts के साथ मुझे रगता है ये dip को एक buying opportunity की तरह देखना चाहिए देखिए कमाई गाड़ा पिछले दो साल से हमने PSU banks काफी बड़ा over wait रखा है और वो position हम अभी भी continue कर रहे है अलाकि specific to HDFC bank एक बात जरूर बता दू कि इनके valuation अभी below two time हो गया I think 1.8 times कुछ चल रहा है अभी है जबकि पिछले 15-20 साल का आप अगर history निकाल के देखेंगे तो ऐसे valuations तब नहीं रहे है So stock में काफी value है risk reward बहुत attractive है but tactically हमारे model portfolio में अभी भी हम PSU banks पे बड़ा over wait बना के रखे है साथ में NBFC पे Private banks अभी भी हमारा underweight है एक तो यह कॉल जो हुआ मुझे लगता है उसका टाइमिंग सही था क्योंकि जिस तरह से stock में गिरावट आई थी management और CEO जगदिशन ने सही समय पर काफी clarifications दिये लेकिन फिर भी हमें लगता है कि यह stock को यहां से बढ़ने में कुछ और वक्त लगे या जितनी भी बाते जो जगदिशन ने की है मुझे लगता है कि आने वाले 2 या 3 quarter तक investors और market will observe कि यह जो आप बोल रहे हो हो रहा है कि नहीं हो रहा है इसकी मुझे से मुझे लगता है कि यहां से शायद बड़ा बड़ा पैसा ना बने HDFC bank में इस समयना एक बहुत आपके पास एक बहुत अच्छी ट्रेड है SBI मैं एक बादा हूँ आपको आप यहां से आप market जहां मर्जी जाए यहां से आप एक SIP रोज SBI में करें अगले तीन महीने तक अगले तीन महीने तक आप रोज मारला है एक शेर लेना है, दस शेर लेना है, सो शेर लेना है जो आपकी श्रद्धा हो जो आपकी capacity हो उसके हिसाब से आप और डिप में जादा बाई करें यह करें SBI पर अगले तीन महीने तक और उसके बाद भूल जाएं इसको अगले तीन साल के लिए और तीन साल के बाद अपना पोर्टफोलियो देखी है उसके बाद मैं आपको बता रहा हूँ मैं जो price patterns observe कर रहा हूँ और जो मैं economy को इस समय देख रहा हूँ और जो SBI के numbers रहे हैं और जो white paper भी आया था government के तरफ से मैं उन सब को देख रहा हूँ अब देखें ये चीज़े क्या होती है कि कहने को यहां बड़ी लगती है लेकिन कोई हरानी की बात है नहीं हम करीब तीन महीने पहले बात करते थे तीन एच्छे महीने पहले SBI की कि SBI का stock जब बारा महीने तक चला नहीं था और बारा महीने में earnings उसकी 60% बढ़ गई थी 60% तो अपने आप stock आपका cheap हो गया था उसकी वज़े से अब उसमें से 30% के करीब move आ चुका है तीन महीने में पिछले तीन महीने वो 30% का move आ चुका है मेरे खाल से अभी भी यहां काफी catch up होना है और आप finally लोगों को realize हो रहा है कि नई PSU है तो क्या हुआ बड़ा बैंक है तू बिग टू इग्नोर है और इसके लिए ये मेरे कहल से आज से आज से बिग स्टॉक में भी था हमारे और मैं इसको consistently in fact आगे आने वाले कई हफतों में ये आपको मेरी बिग स्टॉक्स ये स्पोटलाइट के लिएस में देखेगा हर सुबह कीजिए शांदार शुरुआ जिस तरीके से demand और volume बढ़ रहा गैस के इंपोर्ट के distribution के इंदस में उनको इसका काफी फायदा हो सकता बाजार खुलने से पहले जानिए जो हर रोज आपको बनाएंगे माला माल पावर स्टॉक्स अच्छा पावर प्रदेशन दिखाई रहे तीनों स्टॉक्स को अच्छी गबरों के चलते ग्रीब रखा है देखिए सीधा सौधा सिर्फ CNBC आवास पार वैल्यूएशन कोई सस्ते नहीं रहे तो यहां से मार्केट पर कंसॉलिडेशन का दर्कार है थोड़ा ताइम और प्राइस करेक्शन का दर्कार है जो कि अगले लेक अफ राली के लिए वो उपर चास है दूसरा है जो सेक्टर्स अच्छे करेंगे जहां पर वैल्यूएशन थोड़े एकसेस हो गए जैसे वो सकता है डिफेंस है वो सकता है थोड़े रिल्वेश टॉक्स है वो सब में लॉंग टर्म प्रॉस्पेक्ट अच्छे हैं जब जैसे आप बच्चों के साथ बैठना शुरू करते चाहे वो प्री स्कूल में क्यों ना हो आज कि बहुत सारे ऐसे गेम्स अविलेबल है वोड़िन ब्लॉक्स अविलेबल है बोर्ड गेम्स अविलेबल है जिनके थूँ आप बच्चों में फिनान्स रिलेटेड बाते दिमाग भी डाल सकते हैं जैसे कि जार्गन से फिनांशल वर्डिंग्स हैं पॉकिट मनी देना सबसे बहतरीन तरीका है बच्चों के अंदर फैनाशल अवेरनेस जगाने का उससे उन्हें ये महसूस है ये मेरा पैसा है और उसे उसे खर्च करने में बहुत कॉशियस रहना है और उसके साथ गयर जिम्मेदारी नहीं बरतनी है तो बच्चों को हम पॉकिट मनी देके उन्हें spend, save और invest तो बाद में होगा पर हम उसे budget करना सिखा सकते कि एक महीने में इतने पैसे मिलेंगे इससे आपको क्या-क्या अपने खुद के लिए खर्चे उठाने है तो उस हिसाब से हो saving भी करेंगे कटोती भी करेंगे तो budgeting करना सीखेंगे अगर आप उन्हें pocket money देना शुरू करेंगे और उस pocket money का उन्होंने किस तरह खर्च किया उसका आप हिसाब लेंगे और फिर उस पो उसमें आगे और training देंगे उसके बाद आप बच्चे जो हैं वो दिपाली बेरी टिपिकली वही सीखते हैं जो देखते हैं अपने आसपास एक आवाज जो कभी दबती नहीं यह वो चैनल नहीं है जहां पर शोर मचा के आप दिवेट करें आप देख रहे हैं मिटकेप मंत्रा मैं हूं दिपाली राना शुरुआत करेंगे इस वक्त की हेडलाइन्स के साथ दंदार जीडीपी नंबर्स के दम पर बाजार की उची छलांग सेंसेक्स निफ्टी ने शिखर पर सेंसेक्स में करीब 1100 पॉइंट्स की रैली निफ्टी भी 22,300 की तरफ बैंक निफ्टी भी 47,000 के पर मेटल स्टॉक्स में सबसादर रॉनक सेल करीब 7% उपट अड़ स्टील, GSW, स्टील, जिंदल स्टील भी 5% तक उचले ओल एन, गैस, ओटो, साथ ही एनरजी स्टॉक्स में भी दिख रहा है अक्शन HSBC के बुलिश रिपॉर्ट के बाद HPCL, BPCL, IUC करीब 33% उपर HSBC बोला आगे ग्रोथ के बड़े मौके तीनों की हो सकती है री रेटिंग, BPCL के लक्षे को बढ़ा कर किया 860 कोहन्स लाइफ साइंसेस को सुवेन फार्मा अपने में करेगी मर्ज, शेयर 12% उपर कोहन्स के 295 शेयर्स के बदले सुवेन फार्मा के मिलेंगे 11 स्टॉक्स प्राइवेट इस्पतालों में उची फीस पर सुप्रिम कोट की तल्ख टिपड़ी के बाद लगातार दूसरे दिन हेल्ट केर स्टॉक्स में गिरावट मेक्सल 8% उटाकिम 5% नीचे मिदान था फोटेस भी 4% लुड़के और फरवरी में महिंद्रा और महिंद्रा ने पिछले साल के मुकाबले 40% जादा बेची एसकोल बिक्री भी 24% बड़ी हाला कि ट्राक्टर बिक्री में दिखी दबाव इधर बजाज ओटो का चप्रदरशन साल दर साल पर 24% की ग्रोथ रही आप देख रहे हैं मिटकेप मंत्रा मार्केट का मूड मोहल पॉजिटिव ने रिकॉर्ड हाईस हमने निफ्टी सेंसेक्स पर आचे कारोबार में बनते हुए देखे सेंसेक्स लगभग 1100 उपर है निफ्टी में इस समय आपको तेजी देखने को मल रही है निफ्टी 22,300 की पार निकला उनी से इस तरू के आसपस फिलाल कारोबार कर रहा है अगर आप पॉकेट्स देखेंगे तो बैंक स्टॉक्स की तरफ से यानि निफ्टी बैंक इनर्जी बास्केट ये कुछ सेलेक्ट पॉकेट्स हैं सेलेक्ट इंडेक्स हैं सेक्टर स्पेसेफिक जो कॉंट्रिब्यूट कर रहे हैं आज की स्तेजी में निफ्टी बैंक डेस आई पर 2% की साथ कर रहा है लेकिन मेटल अब साड़े 3% उपर आ चुका है निफ्टी में कर रहा है कर रहे हैं तो यह रहां कंधि का हाल अधि अपने ही डंपे चल crippling थी जिसके बाद बादार में थैजी देखने को मिली है लेकिन अ वहां पर देखने को मिल रहा है तो दोनों में ही फ्लैक्ट से पॉस्टिव बाच के साथ ट्रेडिंग होते वे दिखाई दे रही है बाचीत हुई की उसकी अफटावट से बाजार की बड़ी बाते आपके सामने लेकर आते हैं तो मार्केट में हो क्या रहा है वो पूरा आक्षन आपके सामने एक एक करके रखते हैं तो बाजार में तेजी नए शिखर पर निफ्टी कारूबार करते हैं पहली बार 22-300 के पार निफ्टी निकला है सेंसे ने रिकॉर्ड है इसको चुछ हुआ है बैंक निफ्टी की तरफ से पूरा पाटेसिपेशन बैंक निफ्टी दो पर सेंट उपर है मिटकेब्स भी 400 पॉइंट उपर कर रहे हैं ट्रेट पॉकेट दिखाएं तो मेटल सार तीन पर सबसादा बढ चैनल बाव में कर रहे हैं ट्रेड तो यह रहे कुछ की हाईलाइट आज के कारोबार की अब बात करते हैं स्ट्राटेजी इसकी निल्मा की निरव शिदा मासत मौजूद है निलमन वसकार बताइए निरव पहले तो इंडेक्स पर रहा है निफ्टी बैंक निफ्टी पर क् आज पर ट्रेड कर रहे हैं तो यहां से देखिए अगला रिजिस्टेंस है 22,500 ता है फूचर में जो की अभी 80-90 पॉइंट से दूर है तो इस पॉंट ऑफ तैम यही इस्ट्राटिजी है कि निफ्टी दिप्स पर बाए करें आराउंड 22,350 के पास में दिपाता है फूचर में तो वहां पर बाए करें बिचा स्टॉप लगज और टार्गे 22,500 कर रहेगा मगर अभी के लिए जो ट्रेड है वो बैंक निफ्टी में करेंट लवल से अब जरूर ट्रेड कर सकते हैं क्योंकि इसमें ब्रेकाउट आया 50-day moving average का और यहां से मुझे लगता है कि 47,800 48,000 बैंक निफ्टी जा सकते हैं तो करेंट लेवल से अब बैंक निफ्टी का फ्यूचर खरीच सकते हैं नीचे में जो सपोर्ट है 47,000 का है तो आपका स्टॉपर्स बनेगा अब बैंक निफ्टी किया है क्या देखे अब अगर देखें तो जैसे कि आपने काहा कि मेटल सेक्टर एक ऐसा सेक्टर है जो बहुत बढ़िया चल रहा है अलाउं विद दानकिंग सेक्टर तो दोनों ही जो कांटर है यह सेक्टर में से हैं पहला है मेटल्स में हिंडाल को देखें यह स्टॉक 600 से नीचे गिरा काफी तेजी से नीचे गिरा मगर बहुत बढ़िया सपोर्ट लिया है यह स्टॉक ने अरॉंड एट 500-495 लेवल और वहां से गुमा है करन्ट लवल से हिंडाल को में बाइंग करी जा सकती है रोलोज में भी काफी शॉर्ट करते हुए दिखे हैं और आज के दिन में भी दिख रहे हैं और यहां से मुझे लग रहा है कि अच्छा सपोर्ट आ गया है यह स्टॉक में एक रिवर्सल दिख रहा है यह स्टॉक वहां तर जरूर जा सकता है जो 250 के पास में है तो करनाट का बाइंग यहां से आप बाइंग कर सकते हैं नीचे में 227 का स्टॉप लोस रहेगा ओपर में 250 का टागेट रहेगा ओके चले तो यह रही ट्रेडिंग स्ट्राटेजी आपके लिए अकॉर्डिंग लिए आप ट्रेड ले सकते हैं इंडाल को एक ट्रेड है 550 के लक्षे के लिए खरदारे की सला दी जारी है 509 का एक स्टॉप लोस आप मैंटेन कर सकते हैं कनाटा का बैंक में भी तेजी की सल नसर डालेंगे मेटल्स पर जहां पर एक आउट पर्फरमेंस आज एक कारोबार में सेल 7% उपर जेस्पेल 5% उपर जेस्टील में 45% का पूँव इंदुस्तान जिंग भी डेड़ परसेंट की तेजी के साथ कर रहा है कारोबार एनरजी में ओईल इंडिया 5% का उच्छाल आई उसी में 5% की तेजी चिने पेट्रो 5% उपर है कैस्ट्रोल में भी डाई पॉने 3% की तेजी देखने को मिल रही है यह रहे कुछ नंबर्स वहीं पावा स्टॉक्स देखेंगे तो सीजी पार 6% उपर है अदानी ग्रीन में 44% की तेजी है साथ ही नहच्पीसी 3% उपर में वो शेर्स दो तेजी में है और टेंस्ट्रीज में रिकोर्ट और 18% उपर जीटीकेटी इंडिया 3% उपर 9% उपर है जमना ओटो मुंजाल शोवा में भी 7.5% का उच्छाल केमिकल्स में बोडल केमिकल जुबरे इंडस्ट्री स्थिरू मलाई केमिकल यहाँ पर 6-6% त आज तेजी है फिर मंदी देखने को मिल रही हाला है बढ़ने वाले स्टॉक्स की संख्या जादा है और आगे पढ़ेंगे कुछ खबर आप लेकर आते हैं दरसल महंगे दाम के शेरों में आंशिक निवेश करने की सोच रहे डीटेल इंवेस्टर्स को भी लंबा इंतजार करना पड़ेगा सुत्रों के मुताबिक देश में फ्रैक्शनल ओनर्शिप को रेगुलेट करने को लेकर सेवी के प्रस्ताव पर सरकार भी तयार नहीं है और डीटेल्स के साथ आलोग प्रिये दर्शी है आलोग बताईए एक्जैक्ली क्या डीटेल्स है बिल्कुल देखि सेवी ने एक फ्रैक्शनल ओनर्शिप का कॉंसेप्ट लेके आई और उसके बाद इस प्रोपोजल को भारत सरकार को भेजा कर्प्रेटर फेस्ट मंतरावे को भेजा लेकिन जो हमें सी एन बीसी के आवाज क्यों सूत्र बता रहे हैं वो बता रहे हैं कि इस पूरे कोश्ट बहुत ज़्यादा इनवाल हो है और साथी साथ इसे लेकर बहुत ज़्यादा भी मार्केट में डिमांड नहीं है अगर आगर मैं एक्जामपल दूँ कि अगर कोई निवेशक MRF का शेर खरीदना चाहता है जो करीब 1,10,000 रुपे का आसपास का है और उसमें उसकी तःस की इसाज़त है युएस जयसे देशों में आप मेटा आलफाबेट और गूगल जैसे शेरों में एपल जैसे शेरों में आप खरीदारी कर सकते हैं इंडियान खरीदे भी वहां पे उसी को तो देखते हुए इंडिया में इस पर लाने की बात सीथ चल रही थी लेकिन अभी इस पर एक तरह से सरकार का नोगो है और जो फ्रैक्शनल ओनर्शिप को देखते हुए इसमें कमपनियों को भी बेनफीट हो सकता था कि उनको कॉपनेंट गवर्नेंस को लेकर काफी फाइदा मिलता और दूसरी रिटेल पार्टिसिपेशन भी वड़ता सरकार से भी कई यह प्रोपोजल था लेकिन अभी फिलाल सरकार इस पर आगे बढ़ती हुए नहीं दिख रही है शुक्रिया आपका लोग की डीटेल्स बताने के लिए तो यह है एक इंपॉर्टेंट इंफॉमेशन आगे बढ़ेंगे और आप बात करेंगे वोड़ा फोन आइडे की अगे बढ़ सकती है कहां से आ सकती है फंडिंग अगे हमारे सोसे में बता रहे हैं कि अल्रीडी वोड़ा फोन आइडिया ने जो अपनोंके लेंडर से और उनके जो इंडियन लेंडर से उनको बोला है कि उनके पास में एक बिलियन विचिस जो मेरे खाल से आठ अजार कर सकते हैं वो काफी जादा हो जाती है तो यह उन्होंने अपने लेंडर को बताया है इसके साथ में जो में समझ में आ रहा है कि इनके जो प्रमोटर्स हैं यह भी साथ में कॉंट्रिब्यूट करेंगे अधिया बिल्ला ग्रूप अविसली वो कॉंट्रिब्यूट करेंगे करेंगे तो यह उन्होंने अपने लेंडर को बटाया है इससे काफी पॉजिटिव डिवलाप्मेंट है अगर कंपनी के प्रस्पेक्टिप से आप देखें तो कौन है यह एंकर इंवेस्टर्स हमें अभी तक इसका इनकी इसका नहीं हमें पता चला है इनकी आइडेंटी नही टाइड़ अप है और जैसे ही सारे अप्रूवल्स आ जाएंगे प्रसेस जैसे शुरू होगा यह इस कंपनी में इन्वेस्ट करेंगे शुक्रे देबरीशी डीटिल्स बताने के लिए तो फंडिंग आ सकते हैं सो करो डॉलर के आसपास के और इंपोर्टन खबर वोड़ा फोन आइडिया के लिए और इंवेस्टर्स के लिए जो इस कंपनी में इन्वेस्टेड हैं रुकने एंक ब्रेक के लिए ब्रेक के उस कुछ और खबर आपके लिए लेकर आएंगे साथ है नमबर वन का अपडेट आप दित्री मिट के पंत्रा जैसे जैसे चड़ेगा चुनावी बुखार बाजार में भी चाहेगा इसका खुमार क्योंकि मार्केट और इलेक्शन दोनों में है गहरा कनेक्शन इस मौके पर चूकिएगा नहीं करना है सही स्टॉक सेलेक्शन चुनावी रण में कमाई का प्रण मेरे साथ हर रोज सिर्फ सीन्विसी आवास पर पूरा H.D.FC के साथ मर्जर हो गया और उसके बाद तो 17-18 बिलियन डॉलर आइफ इसके नमबर सब 18 बिलियन डॉलर मार्केट काप हायर है अगर आप देखें प्राइप पी एस्यू बैंक्स की मुल्टिपल हायर है अब इतना भी तो नहीं हो सिर्फ रहना कुछ से मिली अर्चीज की कोई लिमिट होनी चाहिए मैनेजमेंट हैज तो दी ओन दे फ्रांट फूट अब हमें बता हो जी आपको नेम चाहिए क्या आपको ग्रोथ चाहिए आपको ग्रोथ चाहिए अभी टेक्निकली SBI हमारी नमबर वान होल्डिंग हो गई है और HDFC बैंक नमबर टू हो गई है और हम सब को होते हैं प्राइस मुव्मेंट SBI नमबर वान होगी मार्केट के आखरी डेर घंटे का सारा एक्शन फैट के मिनट सागर डबिश आगे तू एक मार्केट को बहुत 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 ट्रिगर मिलेगा एक अच्छा सपोर्ट मिलेगा क्लोजिंग बेल बजने से पहले कीजिए जबरदस्त कमाई भारते बाजारों में आज थोड़ी सी उठापटब दिखाई दे रहा है लेकिन नज़रे होंगी कि क्या ट्रेड आपने पकड़ना है डिसाइसिव वक्त है कि आप अपने प्रॉफिट सो केश में कनवर्ट कर रहे हैं जाने बाने एक्सपर्ट के साथ मुझे रगता है ये डिप को एक बाइंग अपॉर्चुनिटी की तरह देखना चाहिए देखिए कमाई गाड़ा पिछले दो साल से हमने PSU बैंक काफी बड़ा ओर्वेट रखा है पर वो पोजिशन हम अभी भी कंटिन्यू कर रहे हैं अलाकि स्पेसिफिक टू HDFC बैंक एक बात जरूर बता दू कि इनके वैलुएशन अभी बिलो टू टाइम हो गया है I think 1.8 ताइमस कुछ चल रहा है अभी है जबकि पिछले 15-20 साल का आप अगर हिस्टरी निकाल के देखेंगे तो ऐसे वैलुएशन अभी रहे हैं सो स्टॉक में काफी वैल्यू है परस्क रिवाड बहुत अट्रेक्टिव है बट टैक्टिकली हमारे मॉडल पॉट्फोलियो में अभी भी हम PSU बैंक्स पर बड़ा ओर्विट बनाके रखे है साथ में NBFC पर प्राइविट बैंक्स अभी भी हमारा अंडर्वेट है मुट्यूल फंड्स के साथ अपनी लाइफ को करें प्राइब लाइफ को करें प्राइब अच्छी रहेगी और इंता आरोई आरोई आरोटी प्रफाल भी अच्छा है और कौन से फंड्स आपके लिए हैं फाइदे मन्द समझे हमारे साथ एक तो यह कॉल जो हुआ मुझे लगता है उसका टाइमिंग सही था क्योंकि जिस तरह से स्टॉक में गिरावाट आई थी मैनेजमेंट और सीओ जग्दिशन ने सही समय पर काफी क्लारिफिकेशन दिये लेकिन फिर भी हमें लगता है कि यह स्टॉक को यहां से बढ़ने में कुछ और वक्त लगे या जितनी भी बाते जो जग्दिशन ने की है मुझे लगता है कि आने वाले दो या त्रीन कि यह जो आप बोल रहे हो हो रहा है कि नहीं हो रहा है कि इसकी वज़े से मुझे लगता है कि यहां से शायद बड़ा बड़ा पैसा ना बने है एज़्डिएफसी बैंक में इस समयना एक बहुत आपके पास एक बहुत अच्छी ट्रेड है SBI मैं एक बादा हूँ आपको आप यहां से आप मार्केट जहां मर्जी जाए यहां से आप एक SIP रोज SBI में करें अगले तीन महीने तक अगले तीन महीने तक आप रोज जो आपकी श्रद्धा हो जो आपकी केपैसिटी हो उसके हिसाब से आप और डिप में जादा बाई करें ओविसली यह करें SBI पर अगले तीन महीने तक और उसके बाद भूल जाएं इसको अगले तीन साल के लिए और तीन साल के बाद आपना पोर्टफोलियो देखिए उसक जो वाइट पेपर भी आया था गवर्मेंट के तरफ से मैं उन सब को देख रहा हूँ ना मुझे एक्जाक्ली वही टाइम याद आ रहा जो 2003 से 2007 का फेस था जिसमें SBI ने मैसिव आउट परफॉर्मेंस दिखाई थी मुझे हैरानी नहीं होगी अगर अगले तीन साल में SBI जब 12 महिने तक चला नहीं था और 12 महिने में अर्निंग उसकी 60% बढ़ गई थी 60% तो अपने आप स्टॉक आपका चीप हो गया था उसकी वज़े से अब उसमें से 30% के करीब मुव आ चुका है तीन महिने में पिछले तीन महिने वह 30% का मुव आ चुका है मेरी कहाल से अगे आने वाले कई हफ्तों में ये आपको मेरी बिग स्टॉक्स ये स्पोटलाइट के लिस में देखेगा हर सुबह कीजिए शांदार शुरुआ जिस तरीके से दिमांड और वॉल्यूम बढ़ रहा गैस के इंपोर्ट के डिस्तिमिशन के इंदस में उनको इसका काफी फायदा हो सकता है बाजार खुलने से पहले जानिये 20 चुनिंदा स्टॉक्स बैंक और आईटी इन सब पर खास ध्यान रखना चाहिए जो हर रोज आपको बनाएंगे माला माल पावर स्टॉक्स अच्छा पावर प्रदेशन दिखाई रहा है तीनों स्टॉक्स को अच्छे गबरों के चलते गरीब रखा है देखिए सीधा साउदा सिर्फ सीन्बीसी आबास पर वैलुएशन कोई सस्ते नहीं रहे परफॉर्मस कापी स्टॉंग आया है स्माल कैप और मिट कैप में तो बेटरी स्टॉंग आगया लाज कैप में भी परफॉर्मस स्टॉंग है तो यहां से मार्केट को एक कंसॉलिडेशन का दर्कार है थोड़ा टाइम और प्राइस करेक्शन का दर्कार है जोकि अगले लेक आफ राली के लिए वो उपर चासे दूसरा है जो सेक्टर्स अच्छे करेंगे जहां पर वैलुएशन थोड़े एक्सेस हो गए जैसे हो सकता है डिफेंस है हो सकता है थोड़े डिफेंस टॉक्स है वो सब में लॉंग आप देख रहे हैं मिटकेप मंतरा और कुछ और अपडेट्स और खबर आप ले लेकर आते हैं और अगर आपके मन में यह सवाल आ रहा है कि अनंत और अधिका की प्रीवेडिंग के लिए पूरी दुनिया को छोड़कर आखिर जाम नगर को ही क्यों चुना गया तो इसका जवाब दिया है खुद अरंत अंबानी की मा और एलाइंस फाउंडेशन की चेयर परसन इता अंबानी ने झाल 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 झालब है तो अंबानी की मा झाल झाल जामनगर पहुच रही है जामनगर पहुच रही है पहुच रही है जामनगर पहुच रही है जामनगर पहुच रही है बाजार में भी चाहेगा इसका खुमार क्योंकि मार्केट और इलेक्शन दोनों में है गहरा कनेक्शन इस मौके पर चूकिएगा नहीं करना है सही स्टॉक सेलेक्शन चुनावी रण में कमाई का प्रंट मेरे साथ हर रोज सिर्फ सीन्विसी आवास पर पूरा ही एफसी के साथ मर्जर हो गया और उसके बाद तो 17-18 बिलियन डॉलर मार्केट काप हायर है अगर आप देखिए प्राइप पी एस्यू बैंक्स की मल्टिपल हायर है अब इतना भी तो नहीं हो सिर्फ रहना कुछ से मिलिए अर्चीज की कोई लिमिट होनी चाहिए management has to be on the front foot, they can't say आप हमें बता हो जी आपको name चाहिए क्या आपको growth चाहिए they have to guide the way these other companies guide अभी technically SBI हमारी number one holding हो गई है और HDFC bank number two हो गई है और हम सब को होते है HDFCs are top holding but because of price movement SBI number one हो गई market के आखरी देड़ घंटे का सारा action closing bail बजने से पहले कीजिए जबरदस्त कमाई फारते बाजारों में आज थोड़ी सी उठापटा दिखाई दे रहा है लेकिन नज़रे होंगी कि क्या trade आपने पकड़ना है decisive वक्त है कि आप अपने profits to cash में convert कर रहे है जाने माने experts के साथ मुझे रगता है ये डिप को एक buying opportunity की तरह देखना चाहिए देखिए कमाई गाड़ा पिछले दो साल से हमने PSU banks काफी बड़ा overweight रखा है और वो position हम अभी भी continue कर रहे है अलाकि specific to HDFC bank एक बात जरूर बता दू कि के valuation अभी below two time हो गया I think 1.8 times कुछ चल रहा है अभी है जबकि पिछले 15-20 साल का आप अगर history निकाल के देखेंगे तो ऐसे valuations अभी रहे है so stock में काफी value है risk reward बहुत attractive है but tactically हमारे model portfolio में अभी भी हम PSU banks पर बड़ा overweight बना के रखे है साथ में NBFC पर प्राइविट बैंक्स और भी हमारा underweight एक तो यह call जो हुआ मुझे लगता है उसका timing सही था क्योंकि जिस तरह से stock में गिरावाट आई थी management और CEO जगडिशन ने सही समय पर काफी clarifications दिये लेकिन फिर भी हमें लगता है कि यह stock को यहां से बढ़ने में कुछ और वक लगे गया जितनी भी बाते जो जगडिशन ने की है मुझे लगता है कि आने वाले दो या त्रीन quarter तक investors और market will observe कि यह जो आप बोल रहे हो हो रहा है कि नहीं हो रहा है इसकी वज़े से मुझे लगता है कि यहां से शायद बड़ा पैसा ना बने HDFC बैंक में इस समयना एक बहुत आपके पास एक बहुत अच्छी ट्रेड है SBI मैं एक बादा हूँ आपको आप यहां से आप market जहां मर्जी जाए यहां से आप एक SIP रोज SBI में करें अगले तीन महिने तक अगले तीन महिने तक आप रोज मरलाब एक share लेना है दर share लेना है सो share लेना है जो आपकी श्रद्धा हो जो आपकी capacity हो उसके हिसाब से आप और डिप में ज़ादा बाई करें आप यह करें SBI पर अगले तीन महिने तक और उसके बाद भूल जाएं इसको, अगले तीन साल के लिए, और तीन साल के बाद अपना पोर्टफोलियो देखी है उसके बाद, मैं आपको बता रहा हूँ, मैं जो प्राइस पैटर्स अबजर्व कर रहा हूँ और जो मैं एकॉनमी को इस समय देख रहा हूँ, जो एक SBI के Massive Outperformance दिखाए थी, मुझे हैरानी नहीं होगी अगर अगले तीन साल में SBI का स्टॉक दो हजार तक पहुंच जाए तो, अब देखें, ये चीज़े क्या होती है ना, कि कहने को यहां बड़ी लगती है, लेकिन कोई हैरानी की बात है नहीं, हम करीब तीन महीने पहले बात कर से, अब उसमें से 30% के करीब मुव आ चुका है, तीन महीने में, पिछले तीन महीने में वो 30% का मुव आ चुका है, मेरी ख्याल से अभी भी यहां काफी catch up होना है, और अब फाइनली लोगों को realize हो रहा है, कि नहीं, PSU है तो क्या हुआ, बड़ा bank है, too big to ignore है, और इसके ल जिस तरीके से demand और volume बढ़ रहा, जैस के import के distribution के इंदस में, उनको इसका काफी फायदा हो सकता है, बाजार खुलने से पहले जानिये, 20 चुनिंदा stocks, बैंक और IT इन सब पर खास ध्यान रखना चाहिए, जो हर रोज आपको बनाएंगे माला माल, पावर स्टॉक्स अच्छ कोई सस्ते नहीं रहे, performance का भी strong आया है, small cap or mid cap में तो बहतर ही strong आगया, large cap में भी performance strong है, तो यहां से market को एक consolidation का जड़कार है, थोड़ा time or price correction का जड़कार है, जो कि अगले lake of valley के लिए वो उपर चाहस है, दूसरा है, जो sectors अच्छे करेंगे, जहां पर वैलुएशन greenway stocks है, वो सब में long term prospects अच्छे हैं, जब जैसे आप बच्चों के साथ बैठना शुरू करते चाहे, वो pre-school में क्यों नहीं हो, आज बहुत सारे ऐसे games अविलेबल है, wooden blocks अविलेबल है, board games अविलेबल है, जिनके थूँ आप बच्चों में finance related बाते दिमाग में डाल सकते है जैसे की, you know, simple simple jargons है, financial wordings है, जैसे की earning, saving, investments इस तरह के words को पहले introduce किया जाए, उसके बच्चा जैसे जैसे बड़ा होता है, वैसे धीरे धीरे उसको, जैसे आपने भी बताया, pocket money देना सबसे बहतरीन तरीका है बच्चों के अंदर financial awareness जगाने का, उससे उन्हें ये महसूस नमस्कार, स्वागत है आपका KYC में, आज know your company नहीं, आज know your country के बारे में बात होगी, इंडिया इंक के बारे में बात होगी, देश की balance sheet कैसी है, उसको आज पढ़ने की कोशिस करेंगे, तो नाम वही है, लेकिन आज big picture इंडिया इंक की होगी, बाचीत करेंगे, स्टेट चीफ economic advisor सौमेकानती घोषडी के साथ, लेकिन सबसे पहले सवक की हेंडाइन्स, दमदार GDP नमबर के दम पर बाजार की उची छलांग, सेंसेक्स, निफ्टी नए शिकर पर, सेंसेक्स में करीब 1100 पॉइंट की रह ली, निफ्टी भी 2300 की उचे उपर, बैंक निफ्टी में भी 47000 का आकड़ा पार किया, मिटल शेयर्स में सबसे ज़्यादा रहुनक, सेल करीब 7% उपर, टाटा स्टील, जेस डेवलू स्टील, जिंदल स्टील भी 5-5% तक उचले, आईलेंड, गैस, और टॉर, एनरजी, शेयर्स में भी दिख रहा है, एक्शन, HSBC की बुलिश रिपोर्ट के बाद, HPCL, BPCL, IOC में करीब 3-4% की उच्छाल, HSBC बोला, आगे ग्रोथ के बड़े मौके, तीनों की हो सकती है, री रेटिंग, BPCL के लक्ष बढ़ा कर किया, 860, कोहन्स लाइफ साइंसेस को सुवन फार्मा अपने में करेगी विले, शेयर 12% उपर, कोहन्स के 295 शेयर्स के बदले, सुवन फार्मा की मिलेंगी 11 शेयर, प्राइवेट हास्पिटल्स में उची फीस पर सुप्रीम कोट की तल्क टिपडी के बाद लगातार दूसरे दिन हेल्थ केर शेयर्स में गिरावट, मैक्स हेल्थ 8% उटा, किम्स 5% नीचे, मेदान ताफोटिस भी 4-4% तक रुड़के, फर्वरी में महिंद्रा और महिंद्रा ने पिछले साल के मुकाबले 40% ज्यादा SUV बेची, कुल बिक्री भी 24% बढ़ी, हाला कि ट्रैक्टर बिक्री में दिखा दबाओ, इधर बजाज आटो का अच्छा प्रदर्शन, साल दर साल 24% बढ़ी कुल बिक्री, राइलेंट फील्ड की बिक्री भी रही अन्मान के मताबिक, एक क्विक चेक बार्केट के लेते हैं, फिर चलते हैं, इंडिया इंक के बारे में बातशीत करेंगे, इस वक्त ताज़ा हाल ये है, 327 पॉइंट की बच्छाल के साथ, निफ्टी 22,310, लाइफ हाई पर, सेंसेक्स करीब 1100 पॉइंट उपर है, 73,570 और बैंक निफ्टी 47,000 के पार 900 पॉइंट की मजबूती की साथ, कि जो लार्ज कैप स्टॉक्स हैं, उसमें बड़ी तेजी बनती हुँ, देखने की मिल रहे हैं, एडवांस डिकलाइन आपके सामने, 1600 से ज़्यादा शेयर मजबूत हैं, केवल 600 शेयर के आसपास कमदूरी, कंट्रिबूशन सबसे ज़्यादा कहां से है, बड़े दिगश शेयर से मनें कहा कि आप रिलाइन्स देखे, ICCA बैंक देखे, क्या जबरदस मजबूती है, HDFC बैंक भी आज फौरे चेंच तेजी है, इंडसिन बैंक भी मजबूती है, दबाओं कहां है, आईटी शेयर में, आज थोड़ा सा, LTIM, ICC, LTEG, इंफोसिस मे हलका हलका दबाओ, लेकिन आउट परफॉर्म कर रहे हैं, बड़े दिगश राज मिट कैप के मुकाबले, तो ये इंडिया इंक की तस्वीर है, मार्केट के नजरिये से आप देख रहे हैं, मार्केट उसका एक रिफलेक्शन है, इतनी बड़ी तेजी क्यों, ऐसा क्या हु अले तक मूड और सेंटिमेंट ठीक नहीं था, लोग तरह-तरह की बाते कर रहे थे, अलग-अलग चिंताएं कर रहे थे, कि बहुत वेलेशन बढ़ गये हैं, जस्टिफाई नहीं होंगे, लेकिन एकॉनमी का जो नंबर आया है, उसने सब को सर्प्राइस किया है, थार्ड क प्राइस कर रही है पूरे मार्केट को, 4.3 पिछले साल इसी कॉर्टर में थी, यानि थर्ड कॉर्टर में, इस बार आई है 8.4 परसेंट, पहले कॉर्टर की, दूसरे कॉर्टर की भी रिवाइस करके 8 परसेंट से उपर रखी गई है, और पूरे साल का, यानि जो हम FY24 क्लो दो परसेंट ज्यादा है, यह बहुत बड़ा जंप है, इसको समझना है हमें, कि इतने बड़ी ग्रोथ कहां से आई, क्या रीजन्स थे, और कुछ लोग जो GVA को ले करके, यानि ग्रास वैलियो अडिट को ले करके, जो क्वेशन कर रहे हैं, उसका क्या मतलब है, इन सब को समझेंगे, जैसा कि हमने का हमारे साथ स्वामिकानती सरें, स्वामिकानती सर बहुत-बहुत स्वागत थे आपका सीनवीच सी आवाज पर, और बहुत शांदार नंबर के लिए हम सब को आपको बढ़ाई, तो पहले दो सर बिलकुल में ये बेसिक समझाईए, कि ये इतना शांदा नंबर किसी न उम्मीद नहीं की थी, इस आर्बियाई ने उम्मीद नहीं की थी, कैसे आया सब, देखिए ये जो नांबर है, ये नांबर काफी अच्छा इंकरेजिंग है, एक्चुली मार्केट में जो दो पार्ट होता है, आपने बोला कि जीवीए और जीडीप पार्ट, जीवीए के साथ आप अगर टैक्सेस जोडते हैं और सबसेजिस निकल देते हैं, तो आपको जीडीपी मिलता है, तो जीवीए ग्रोथ रेट में मार्केट में जो कॉंसेंस था, हारांब 6.5 परसेंट उससी टाइप का नांबर है, लेकिन जीडीपी में आपको आ अगर टैक्स कालेक्शन, ने डारिक टैक्स, अगर 32 परसेंट में ग्रो कर रहा है, उसका मतलब कि पीपिल आर्निंग मानी, पीपिल का पैसा आ रहा है, टैक्स पे कर रहा है, क्योंकि जीडीपी आपको पाता है, अगर कंजम्शन नहीं करेंगे, तो टैक्स अप नहीं दे पाएंगे, तो मुझे लगता है कि उसी हाट तक यह जो नामबर्स है, यह नामबर्स एक्चुर्ज एस टेकिन दा मार्केट बाइसाट परसेंट की उपर ग्रोथ रेट होना बहुत मुश्किल था, जो आच्छी बात है कि आगले FI 22 में ग्रोथ रेट नाइट